नमस्कार, आपका Abhay Study में स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे रेलवे सामान्य विज्ञान का संपूर्ण master video, ठीक है। इसमें क्या है कि 60 आपको सेट दिए गए हैं, जो कि जो 60 सेट हैं सभी विषयों से संबंधित हैं। जो science speedy का है इसमें बुक सभी विषयों से संबंधित है। उसमें आपको कौन-कौन विषय शामिल हैं, तो मुख्य रूप से आप देख सकते हैं कि भौतिक विज्ञान है, रसायन विज्ञान है, जीव विज्ञान है, उसके बाद अंतरिक्ष, अंतरिक्ष विज्ञान है, उसके बाद विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी है, उसके बाद पर्यावरण संबंधित है, कंप्यूटर भी है, मानव शरीर है, चिकित्सा उपकरण है। सभी विषयों को इसमें समग्र रूप से शामिल कर 60 सेट बनाया गया है और 71 प्रश्न अलग से दिए गए हैं। यदि आप इसे देखकर परीक्षा में चले जाते हैं तो निश्चित रूप से आप बहुत ही मजबूत स्थिति में होंगे, इसमें कोई दो राय की बात नहीं है। और इस बुक के बारे में हम आपको ज़्यादा क्या बताएं, सभी लोग इससे परिचित हैं। यदि आप कोई बी एस सी का भी तैयारी करते होंगे तो निश्चित रूप से यह टेबल पर सबसे पहले आप इसको प्राथमिकता देखते होंगे पीटी के लिए। तो आइए हम इसकी शुरुआत करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करके कमेंट करके बताइएगा कि आपको यह कैसा लगा। तो इसमें देखिए, पहले इसमें 71 प्रश्न दिए गए हैं, उसके बाद 60 से अलग सेट दिए गए हैं। तो इसको हम लोग सोल्व करेंगे बहुत ही कम समय में और एक ही वीडियो में इसको हम लोग सोल्व कर लेंगे। तो आइए हम इसे देखते हैं। तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? तो यह सभी लोग जानते हैं कि डोबरेनर ने किए थे, ऑप्शन हो जाएगा डी। और कुल कितना तत्व है प्राकृतिक में? तो 119 तत्व है, और जिसमें से प्राकृतिक तत्व कितने हैं? तो प्राकृतिक तत्व आपको अंठानवे हो जाएंगे और कृत्रिम तत्व हो जाएंगे आपको 20। इसे आप ध्यान रखिएगा, कुल तत्व 119 और आपको प्राकृतिक तत्व अंठानवे और कृत्रिम तत्व 20 हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो सभी जानते हैं कि इसके नियम के प्रतिपादक कौन थे, तो डोबरेनर ही थे। अब नेक्स्ट देखते हैं, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित अष्टक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो अष्टक नियम के प्रतिपादक न्यूलैंड्स ने किए थे, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था? तो आवर्त सारणी का निर्माण किए थे आपको मेडलीफ, मेडलीफ हो जाएगा। और आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादक मोस्ले थे, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक आवर्त नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो आधुनिक आवर्त नियम का देखिए यहाँ दिया हुआ है मोस्ले, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, मेडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो इसमें ध्यान रखेंगे परमाणु द्रव्यमान है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो आधुनिक जो आवर्त सारणी है उसमें परमाणु संख्या है। अब नेक्स्ट देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की कुल संख्या कितना है? तो वर्गों की जो कुल संख्या है आपको अठारह है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की कुल संख्या कितना है? तो आवर्त कितना है? तो आवर्त त, त से क्या हो जाएगा? सात हो जाएगा, सात, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया है, तो तत्वों को व्यवस्थित किया गया आपको बढ़ते हुए परमाणु संख्या में, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, किस वर्ग के तत्वों को सिक्का धातु कहा जाता है? तो किस वर्ग के कहा जाता है? तो आपको हो जाएगा ग्यारह, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, शून्य समूह में रखे गए तत्वों को किस नाम से जाना जाता है? तो सभी लोग जानते हैं कि शून्य समूह में रखे गए तत्वों को आपको जाना जाता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको निष्क्रिय तत्व के रूप में, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। सबसे भारी धातु है, तो सबसे भारी धातु सभी जानते हैं कि ओस्मियम है सबसे भारी धातु। अगर इसमें जो दिया है उसमें, इसके बाद हो जाएगा आपको जानते हैं सबसे भारी धातु पारा हो जाएगा, उसके बाद सोना हो जाएगा, उसके बाद चांदी। अब नेक्स्ट देखिए, सबसे हल्की धातु कौन है? तो जो सबसे हल्की धातु है लिथियम है, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। निम्न में कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? तो ये तो सभी जानते हैं कि फ्लोरीन ही होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी के समूह वन में मौजूद एकमात्र अधातु कौन सा है? तो एकमात्र जो अधातु है हाइड्रोजन, ऑप्शन हो जाएगा ए। इसे आवारा तत्व भी कहा जाता है और भविष्य का ईंधन भी हाइड्रोजन को कहा जाता है और ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन ही पाया जाता है। आवर्त सारणी में अधातुओं को किस ओर स्थान दिया गया है? तो यह स्थान दिया गया आपको दाहिनी ओर, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, वे तत्व जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं और ऋणात्मक आयन बनाते हैं क्या होते हैं? तो आपको होते हैं, ध्यान रखेंगे, अधातु, ऑप्शन हो जाएगा बी। इसमें इकहत्तर प्रश्न दिए गए हैं केवल आपको केमिस्ट्री से, उसके बाद सभी विषय से दिए गए हैं, यह सेट रूपी नहीं दिए गए हैं। नया जो आया है आपको एडिशन उसमें अलग से दे दिया गया है, पहले वाले बुक में नहीं था। तो किस वर्ग के तत्वों का गलनांक उच्चतम होता है? तो किस वर्ग के तत्वों का होता है? तो चार ए के तत्वों का होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, आवर्त में बाएं दाएं से जाने पर इलेक्ट्रॉन प्रीति में क्या परिवर्तन होता है? तो यह परिवर्तन होता है कि बढ़ती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, किस वर्ग के तत्वों को इलेक्ट्रॉन बंधुता उच्च होती है? तो किस वर्ग के तत्वों को होती है? तो सभी जानते हैं कि सात ए के तत्वों को होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, आवर्त सारणी को कितने ब्लॉक में बांटा गया है? तो आवर्त सारणी को चार ब्लॉक में बांटा गया है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, किस ब्लॉक का तत्व साधारणतः रंगीन यौगिक का निर्माण करता है? तो यह रंगीन यौगिक का निर्माण करता है यस ब्लॉक, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, जब कोई उदासीन परमाणु एक इलेक्ट्रॉन, अब इसके बाद इधर देखते हैं, एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, जब ग्रहण करता है तो उसके फलस्वरूप उत्पन्न ऊर्जा कहलाती है, तो उत्पन्न ऊर्जा कहलाती है इलेक्ट्रॉन बंधुता, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, किस वर्ग के तत्वों को मुद्रा धातु कहते हैं? तो किस वर्ग के तत्वों को कहते हैं? तो बी, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, मेंडलीफ का संबंध किस देश से है? तो जो मेंडलीफ थे उनका संबंध किस देश से है? तो मेंडलीफ का संबंध आपको रूस से है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी के किस समूह में केवल सात तत्व होते हैं? तो सात तत्व होते हैं वह आपको एक में होते हैं। नेक्स्ट देखिए, किस वर्ग के तत्वों को अयस्क बनाने वाले तत्व कहते हैं? तो अयस्क बनाने वाले तत्व कहते हैं आपको चार ए, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, किस वर्ग के तत्वों की संयोजकता टू होती है? तो किस वर्ग के तत्वों की संयोजकता टू होती है? तो ऑप्शन हो जाएगा आपको दो ए, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो सबसे जो हल्का तत्व है सभी जानते हैं हाइड्रोजन ही होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले धातु तत्व कौन है? तो सबसे जो धातु तत्व पाए जाते हैं एल्युमिनियम, यह अयस्क काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, लेकिन लोहा सबसे ज़्यादा निष्कर्षण किया जाता है, लोहा का ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है, देखिए पृथ्वी पर कर रहा है, पर का मतलब भूपर्पटी, तो वो ऑक्सीजन हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य होता है, तो प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य निष्क्रिय होता है, निष्क्रिय गैस। प्रत्येक आवर्त का पहला सदस्य होता है, तो इसमें पहला सदस्य होता है एक क्षार धातु, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, आवर्त सारणी के दूसरे तीसरे आवर्त में कितने तत्व होते हैं? तो इसमें आपको ध्यान रखेंगे आठ तत्व होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, देखिए इसमें आपको बता देते हैं कि इकहत्तर जो प्रश्न हैं वो अलग से केवल केमिस्ट्री से दिए हैं। उसके बाद यदि आपको ऐसा लगता है कि कठिन है तो स्किप करके आप सेट बाय सेट एक से साठ तक देख सकते हैं, इसमें सामान्य बात है। अब नेक्स्ट देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी के पांचवें आवर्त में कितने तत्व होते हैं? तो इसमें होते हैं आपको अठारह, ऑप्शन हो जाएगा सी। आधुनिक आवर्त सारणी के सत्रहवें वर्ग को क्या कहा जाता है? तो सत्रहवें वर्ग को कहा जाता है हाइलोजन, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा होता है? तो जो सबसे भारी प्राकृतिक तत्व होता है सभी जानते हैं कि यूरेनियम ही होता है। धातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है, तो धातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है वो पारा होता है, सभी जानते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अधातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है तो अधातु तो ब्रोमीन हो जाएगा। आवर्त सारणी के छठे आवर्त में कुल कितने तत्व होते हैं? तो छठे आवर्त में होते हैं आपको बस बत्तीस तत्व, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, आवर्त सारणी के किस समूह को शून्य समूह कहा जाता है? तो शून्य समूह कहा जाता है आपको अठारह को, ऑप्शन हो जाएगा ए, ऑप्शन हो जाएगा डी आपको। सोडियम धातु को रखा जाता है, तो सोडियम धातु को रखा जाता है किरोसिन के तेल में, क्योंकि इस तरह से रखने पर वह हवा से प्रतिक्रिया करके जल जाएगा। चाकू के काटे जा सकने वाली धातु कौन सी है? तो चाकू से आपको काटे जाने वाली धातु कौन सी है? तो आप ध्यान रख सकते हैं कि सभी जानते हैं लिथियम, सोडियम, पोटेशियम सभी को काटा जा सकता है चाकू से। नेक्स्ट देखिए, किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? तो किस अधातु में? तो आयोडीन जो होता है, आप देखे होंगे कि लाइट वाइट में या आपको लगाया जाता है, चमक चमकता रहता है रेडियम के तौर पर। आवर्त सारणी में किस तत्व की उच्चतम इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है? तो इलेक्ट्रॉन जो बंधुता होती है क्लोरीन की होती है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, आवर्त सारणी के तीसरे चौथे समूह का सामान्य गुणधर्म क्या है? तो सामान्य जो गुणधर्म है आपको क्षारीय और अम्लीय होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, न्यूलैंड्स के समय ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी थी? तो न्यूलैंड्स के समय में आपको ज्ञात तत्वों की संख्या ध्यान रखेंगे, इसमें तो यह नहीं होगा, न्यूलैंड्स के समय में इधर दिया होगा ऑप्शन। ऑप्शन देखिए इसमें हो जाएगा छप्पन। उस समय जो ज्ञात तत्वों की संख्या थी कितनी थी? छप्पन थी, ऑप्शन हो जाएगा सी। आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों को क्या कहा जाता है? तो क्षैतिज कतारों को आपको आवर्त ही कहा जाता है। क्षैतिज तो त से क्या हो जाएगा? क्षैतिज त, त से इसमें कहा आवर्त, ध्यान रख सकते हैं ट्रिक के रूप में। आवर्त सारणी में ऊर्ध्वाधर कतारों को कहा जाता है, तो ऊर्ध्वाधर कतारों को वर्ग कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। ऊर्ध्वाधर तो वर्ग से वर्ग क्या हो जाएगा? वर्ग हो जाएगा। मेडलीव के समय ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी थी? तो मेडलीव के समय जो ज्ञात तत्वों की संख्या थी कितनी थी? तो तिरसठ थी, ध्यान रखेंगे तिरसठ, ऑप्शन हो जाएगा सी। अक्रिय गैस हीलियम किस ब्लॉक का सदस्य है? तो जो हीलियम है आपको एस ब्लॉक का सदस्य है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैस किस ब्लॉक के सदस्य होते हैं? तो यह होते हैं आपको पी ब्लॉक के, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु के आकार में क्या परिवर्तन होता है? तो परमाणु के आकार में क्या होगा? तो ऑप्शन हो जाएगा बी, घटता है। नेक्स्ट देखते हैं, आवर्त सारणी के किसी वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु के आकार में क्या परिवर्तन होता है? तो परमाणु के आकार का बढ़ता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, अक्रिय गैसों की संख्या कितनी होती है? तो अक्रिय गैसों की संख्या आपको छः होगा। कितना होगा? छः, ऑप्शन हो जाएगा डी। अक्रिय गैसों की संयोजकता कितनी होती है? तो अक्रिय गैसों की सभी जानते हैं कि संयोजकता कितनी होती है, शून्य होती है। नेक्स्ट देखिए, किस अक्रिय गैस का उपयोग विद्युत बल्ब में किया जाता है? तो यह किया जाता है आर्गन का, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, किसी तत्व के परमाणु के अंतिम कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कहलाती है, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या कहलाती है संयोजी इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी में जो टेढ़ी मेढ़ी रेखा किसे अलग करती है? तो टेढ़ी मेढ़ी रेखा अलग करती है धातुओं को अधातुओं से अलग करती है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखते हैं, किसी एक वर्ग के सभी तत्वों में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, तो संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना होगा? तो समान ही होगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। गैसीय अवस्था में पाया जाने वाला हैलोजन कौन सा है? तो हैलोजन आपको हो जाएगा क्लोरीन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, ठोस अवस्था में पाया जाने वाला हैलोजन कौन सा है? तो ठोस अवस्था में पाया जाने वाला हैलोजन आयोडीन है, ऑप्शन हो जाएगा सी। कौन सा अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाया जाता है? तो वह पाया नहीं जाता है, आपको ध्यान रखेंगे रेडॉन जो है नहीं पाया जाता है, लेकिन जब भूकंप आने की संभावना होती है, सूचना होती है, तब उसमें उपस्थित हो जाता है, न जाने कहाँ से, इस बात को ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? तो अक्रिय गैस आपको हो जाएगा आर्गन। आर्गन की खोज किसने की थी? तो आर्गन की जो खोज की थी रैमजे ने की थी, रमजे एवं रैले ने की थी, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, सर्वाधिक यौगिक बनाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? तो सर्वाधिक जो बनाने वाला अक्रिय गैस है, ध्यान रखेंगे जेनॉन ही है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, किस अक्रिय गैस का उपयोग रेडियोथेरेपी में कैंसर के इलाज में होता है? तो कैंसर के इलाज में होता है आपको रेडॉन का, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। आर्गन का द्रव्यमान कितना होता है? तो आर्गन का जो द्रव्यमान होता है आपको चालीस होता है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, हीलियम के बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो जो हीलियम के बाह्यतम कक्षा में दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट देखिए, हीलियम को छोड़कर सभी अक्रिय गैस की बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो उसमें होते हैं आपको आठ, ऑप्शन हो जाएगा डी। इस तरह से जो इकहत्तर देखिए प्रश्न थे, इसमें ध्यान रखेंगे इकहत्तर जो प्रश्न थे आपको रसायन विज्ञान से वो समाप्त हो गए। अब सेट वाइज सेट प्रत्येक चैप्टर से आएंगे तो उसे हम लोग पढ़ेंगे, तो आइए देखते हैं इसे।
तो अब देखिए इसमें टेस्ट पेपर वन है, जो कि इसकी संख्या कितना है, इसमें साठ है और एक में लगभग चालीस क्वेश्चन दिया हुआ है। एक में अगर चालीस क्वेश्चन दिया हुआ है आपको ध्यान रखेंगे तो इसमें साठ सेट है तो इसमें कितना हो जाएगा आपको चौबीस सौ प्रश्न हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद इकहत्तर प्रश्न हुए, यानी कुल मिला के कितने इसमें प्रश्न हो जाएंगे पच्चीस सौ, यानी सभी विषयों से हैं यह, जो आपको विज्ञान प्रौद्योगिकी हो गया, पर्यावरण परिस्थितिकी हो गया, वायुमंडल हो गया, सभी से मिला के पच्चीस सौ प्रश्न है। इसे आप यदि मेहनत करके तैयार कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आप बहुत ही मजबूत स्थिति में होंगे, यह मेरा दावा है। तो आइए हम इसे शुरुआत करते हैं। इसमें पहला प्रश्न देखिए, तो इसमें देखते हैं पहला प्रश्न आपको, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? तो देखिए रेडियो एक्टिविटी की खोज जो की थी हेनरी बेकुरल ने की थी, यह पूछा भी गया था बिहार एसआई में। एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? तो ये किए थे आपको जोसेफ लिस्टर, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, 1948 में गठित परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो यह जो आयोग के अध्यक्ष थे कौन थे? तो आप ध्यान रखेंगे होमी जहांगीर भाभा। और परमाणु ऊर्जा आयोग जो है अवशिष्ट शक्तियां में आता है केंद्र सरकार के पास, यह किसी विभाग को नहीं दिया जाता है। ई बराबर एम सी स्क्वायर का प्रतिपादन किसने किया था? तो यह किए थे आपको अल्बर्ट आइंस्टाइन ने, ऑप्शन हो जाएगा ए। सापेक्षिकता का सिद्धांत किसने दिया था? तो यह दिए थे आपको आइंस्टाइन नहीं अल्बर्ट, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो कहाँ स्थित है? तो इसरो जो स्थित है इसका मुख्यालय बंगलौर में है और इसकी स्थापना जो होती है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को होती है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। के सिवान जो अभी हैं इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट देखिए, चंद्रशेखर वेंकट रमन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो इनको नोबेल पुरस्कार 1930 में मिला था। किस लिए? तो रमन प्रभाव की खोज के लिए। और 28 फरवरी को क्या मनाया जाता है? विज्ञान दिवस मनाया जाता है, ध्यान रखेंगे। परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? तो परमाणु के जो नाभिक की खोज की थी आपको रदरफोर्ड ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा ए, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य के द्रव्यमान के एक बटा चार गुने द्रव्यमान को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? चंद्रशेखर सीमा। और इन्हें ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ तिरासी में नोबेल पुरस्कार मिला था भौतिकी के लिए और चंद्रशेखर सीमा के खोज करने के लिए इसी के लिए मिला था। नेक्स्ट देखते हैं, केस्कोग्राफ नामक यंत्र की खोज किसने की थी? यह खोज की थी आपको जगदीश चंद्र बोस ने और यह वृक्षों की वृद्धि मापता है, वृक्षों की वृद्धि को मापता है। The history of Hindu science किसकी अनुपम कृति है? तो सभी लोग जानते हैं यह मेघनाथ साहा की कृति है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी, मेघनाथ साहा। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने ही की थी, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, किसने बताया पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती हुई सूर्य की परिक्रमा करती है? तो आपको बताने वाले वैज्ञानिक थे, इसमें देखते हैं ऑप्शन दिया हुआ। तो यह सबसे पहले भारतीय विद्वान जो गुप्त साम्राज्य में रहते थे आर्यभट्ट ने ही बताया था कि पृथ्वी अपने केंद्र पर घूमती है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? और देखिए आर्यभट्ट जो थे, आपको ध्यान रखिएगा, पृथ्वी की विषुवत विषुवत रेखा को माप दिए थे चालीस हजार किलोमीटर, ठीक है। लेकिन आज वैज्ञानिक ने कंप्यूटर और टेलीस्कोप के माध्यम से मापा तो चालीस हजार पचहत्तर किलोमीटर आज वर्तमान में आया। आज दो हज़ार साल पहले ही माप दिए थे चालीस। देखिए पचहत्तर किलोमीटर का जो फासला है, और यह गणित के हिसाब से और साइंस के हिसाब से उस समय पहले ही माप दिए थे, तब सोचिए कितना का कम अंतर है और पहले यह कैसे माप दिए थे चालीस हज़ार किलोमीटर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की जो खोज सभी जानते हैं जेम्स चैडविक ने की थी, ध्यान रखेंगे। परमाणु के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो सभी जानते हैं कि जॉन डाल्टन ने किए थे, ऑप्शन हो जाएगा बी, जॉन डाल्टन ने परमाणु के प्रतिपादन किए थे। द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज किसकी रचना है? तो यह रचना है आपको चार्ल्स डार्विन की। इसमें जीव जंतुओं के बारे में और उनकी जेनेटिक्स के बारे में बताए हैं। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपको अट्ठाईस फरवरी, ध्यान रखेंगे, रमन के जन्मदिन के अवसर पर। हाइड्रोजन को तत्व के रूप में खोज किसने की थी? यह खोज की थी हेनरी कैवेंडिश ने, ऑप्शन हो जाएगा सी। रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? तो रक्त परिवहन की खोज आपको विलियम हार्वे ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, एक्सरे की खोज किसने की थी? तो एक्सरे की खोज जो है डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा बी। गति के जड़त्व नियम को किसने प्रतिपादित किया था? तो यह किए थे आपको गैलीलियो, और न्यूटन के प्रथम नियम से ही यह प्राप्त होता है जड़त्व का नियम, तो गैलीलियो ने दिए थे। नेक्स्ट देखते हैं, गति के नियम किसने दिया था? तो जो गति के नियम थे सभी जानते हैं न्यूटन दिए थे, ऑप्शन हो जाएगा ये। भारत का बर्ड्समैन किसे कहा जाता है? तो भारत का जो बर्ड्समैन है आपको डॉक्टर सलीम अली को कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। अनुवांशिक कोड की खोज किसने की थी? तो अनुवांशिक जो कोड की खोज करने वाले थे हरगोविंद खुराना थे, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। टेलीस्कोप का निर्माण किसने किया था? तो टेलीस्कोप का निर्माण आपको हो जाएगा गैलीलियो होगा, देखते हैं ऑप्शन। तो टेलीस्कोप का जो निर्माण होगा आपको ध्यान देते हैं, तो टेलीस्कोप का निर्माण गैलीलियो ही होगा, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। लाइसोसोम की खोज किसने की थी? तो लाइसोसोम की खोज आपको सी डी डुबे ने की थी।
प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसने दिया था? तो जो प्राकृतिक चयन का सिद्धांत देने वाले वैज्ञानिक थे चार्ल्स डार्विन ही थे, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। लाइकेन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो लाइकेन की जो खोज करने वाले वैज्ञानिक थे तुलासने थे, ध्यान रखेंगे तुलासने, ऑप्शन हो जाएगा डी। सर्वप्रथम जीवाणु का पता किसने लगाया था? तो सर्वप्रथम जो जीवाणु के पता लगाने वाले थे ल्यूवेनहॉक थे, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो पेनिसिलिन की खोज करने वाले थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो सभी जानते हैं कि कोशिका का जो प्रयोगकर्ता थे रॉबर्ट हुक, कब किए थे? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ध्यान रखेंगे डेट को भी। नेक्स्ट देखते हैं, इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो जो इंसुलिन की खोज करने वाले थे बैटिंग एवं बेस्ट ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा बी। गामा किरण की खोज किसने की थी? तो जो गामा किरण की खोज करने वाले थे ध्यान रखेंगे पॉल विलार्ड, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो रेबीज के टीके की खोज करने वाले थे लुई पाश्चर, ऑप्शन हो जाएगा बी। प्राकृतिक वर्ण नेचुरल सिलेक्शन का नियम किसने के द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो नेचुरल सिलेक्शन का नियम जो देने वाले वैज्ञानिक थे, आप ध्यान रखेंगे चार्ल्स डार्विन ही थे, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? तो ऑक्सीजन की खोज सभी जानते हैं कि सीले एवं प्रिस्टले ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा डी। और गुरुत्वाकर्षण के नियम के आविष्कारक कौन थे? तो गुरुत्वाकर्षण के नियम के आविष्कारक सभी जानते हैं कि न्यूटन ही थे, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। अब देखिए सेट नंबर देखते हैं दो, जिसमें चालीस प्रश्न दिए गए हैं, इसको क्लियर करते हैं। तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपको तिरुवनंतपुरम, सभी जानते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो कवकों का अध्ययन सभी जानते हैं माइकोलॉजी कहलाता है या कवक विज्ञान भी कह सकते हैं। सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो न्यूमिस्मेटिक्स कहलाता है। सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको हैदराबाद, ऑप्शन हो जाएगा ए। और डीएनए सेंटर जो केंद्र है फिंगर प्रिंटिंग, वो भी हैदराबाद में है, इसे ध्यान रखेंगे। देखिए यहाँ दे दिया, centre for DNA finger printing and diagnostic अवस्थित है, तो यह स्थित है आपको हैदराबाद में। आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है आपको लीनियस को, ऑप्शन हो जाएगा डी लीनियस। नेक्स्ट देखते हैं, कोशिका का अध्ययन कहलाता है, तो कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो यह किए थे आपको स्लाइडेन एवं स्वान ने, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो शैवालों का अध्ययन सफाई नहीं करना है तो फाई से क्या हो जाएगा? फाइकोलॉजी, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेशनल केमिकल लेबोरेटरीज कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको पुणे, मुंबई में, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, मलेरिया रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? तो मलेरिया जो रिसर्च सेंटर है ध्यान रखेंगे, यह स्थित है आपको दिल्ली में, ऑप्शन हो जाएगा बी। अंगूरों का उत्पादन संबंधित है तो अंगूरों का उत्पादन संबंधित है बीटी कल्चर से, पीसी कल्चर मधुमक्खी पालन से, सेरीकल्चर रेशम से, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेत्र रोग का चिकित्सक कहलाता है तो यह कहलाता है आपको ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको इज्जत नगर होगा, देखते हैं, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी इज्जत नगर, ऑप्शन सी हो जाएगा। किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? तो सभी जानते हैं कि आर्निथोलॉजी में पक्षी विज्ञान का अध्ययन होता है। प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको गांधीनगर, ऑप्शन हो जाएगा डी गांधीनगर। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको करनाल में, ऑप्शन हो जाएगा ए। वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? तो वायरस का अध्ययन जो है वायरोलॉजी कहलाता है, ध्यान रखेंगे। और विषाणु की जो खोज की थी किसने की थी? तो इवानोव्स्की ने की थी, ध्यान रखेंगे। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क कहाँ अवस्थित है? तो बार्क जो स्थित है ट्राम्बे, और बार्क की स्थापना कब होती है? तो उन्नीस सौ चौवन में होती है। नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर स्थित है तो कहाँ स्थित है यह? तो ये आपको गुड़गांव में स्थित है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन कहलाता है तो यह कहलाता है आपको पैथोलॉजी, ऑप्शन हो जाएगा ए। कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है आपको एंटोमोलॉजी, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो यह किए थे आपको लैमार्क एवं ट्रेविरेनस ने, ऑप्शन हो जाएगा बी। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो चिकित्सा शास्त्र का जनक सभी जानते हैं किसे कहा जाता है, तो हिप्पोक्रेट्स को, ऑप्शन हो जाएगा बी। ट्यूबरकुलोसिस रिसर्च सेंटर कहाँ अवस्थित है? तो यह अवस्थित है आपको चेन्नई में, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको इंदौर में, ऑप्शन हो जाएगा ए। मधुमक्खी पालन संबंधित है तो मधुमक्खी पालन आप सभी जानते हैं संबंधित है किससे? तो एपी कल्चर से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, भूकंपों का अध्ययन कहलाता है, तो भूकंपों का अध्ययन आपको कहलाता है सिस्मोलॉजी, ध्यान रखेंगे। और रिक्टर स्केल पर मापा जाता है कि भूकंप कितना आया। आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है लीनियस को, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो जंतु विज्ञान का जनक सभी जानते हैं अरस्तु को, और जीव विज्ञान का जनक भी अरस्तु को ही कहा जाता है। ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? तो यह संबंधित है हृदय से, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो जो होमोसेपियंस है मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है, बाघ का पैंथेरा टिग्रिस हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, और मेढक का राइना टेग्रिना हो जाएगा। स्वप्नों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो स्वप्नों का अध्ययन आपको हो जाएगा अनीरोलॉजी हो जाएगा स्वप्नों का अध्ययन, ध्यान रखिएगा। केंद्रीय, देखिए केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान कहाँ अवस्थित है? तो यह स्थित है आपको लखनऊ में। यह कई बार प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं। फलों का अध्ययन कहलाता है, तो फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पोमोलॉजी। और फल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो यह आपको सबौर भागलपुर में स्थित है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, मानव विकास का अध्ययन कहलाता है, तो मानव विकास का जो अध्ययन है एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? तो ऑस्टियोलॉजी में आपको अध्ययन किया जाता है अस्थि का, यानी हड्डी का अध्ययन किया जाता है, तो यह हड्डी का अध्ययन है, ऑप्शन हो जाएगा डी। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? जो केंद्रीय स्थित है वो ध्यान रखेंगे लखनऊ में है, यह भी देखिए दो बार दे दिया इसमें। नेक्स्ट देखते हैं, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो यह अवस्थित है आपको कटक उड़ीसा में है। कहाँ है? उड़ीसा में, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, कीटों का अध्ययन कहलाता है, तो जो कीटों का अध्ययन है ऑप्शन हो जाएगा सी, एंटेमोलॉजी कहलाता है। अब नेक्स्ट सेट देखते हैं, अब इसमें देखिए सेट नंबर आ गया तीन, इसे देखते हैं। नेक्स्ट देखिए इसमें पहला प्रश्न, तो हाइड्रोजन बम का किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो हाइड्रोजन बम है जो आपको नाभिकीय संलयन पर आधारित है, ऑप्शन हो जाएगा बी। और इसका सबसे पहला बार प्रक्षेपण कब किया गया था हाइड्रोजन बम का? तो उन्नीस सौ बावन में किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित है? तो परमाणु बम जो है नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया पर आधारित है, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। रडार के आविष्कारक कौन है? तो रडार के आविष्कारक जो हैं अल्बर्ट टेलर हैं, ऑप्शन हो जाएगा सी। न्यूट्रॉनों की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉनों की खोज किए थे आपको पॉली ने, सभी जानते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। आवर्त के नियम की खोज किसने की थी? तो आवर्त के जो नियम की खोज की थी मेडलिफ ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा डी। प्रथम नाभिकीय रिएक्टर किसके निर्देशन में बनाया गया था? तो यह बनाया गया था आपको एनरिको फर्मी, जो कि 1942 में बनाए थे और यह अमेरिका में बना था, ध्यान रखिएगा अमेरिका में बना था। नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? तो हाइड्रोजन बम जो है वो देखिए यहाँ दे दिया, उन्नीस सौ बावन में बनाया गया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे प्रश्न निश्चित रूप से बनते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, पोट्रान किस प्रकार का कण है? तो जो पोट्रान है आपको धन आवेश युक्त कण है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो इलेक्ट्रॉन जो है ऋण आवेश युक्त है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण है? तो न्यूट्रॉन जो है आपको आवेशहीन कण होता है, इसमें कोई आवेश नहीं होता है। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो परमाणु बम का ऑटो हान ने आविष्कार किया था, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। प्रथम परमाणु बम कब बनाया गया था? तो यह बनाया गया था आपको 1945 में, ऑप्शन हो जाएगा ए। और यह अमेरिका बनाया था, कहाँ बनाया था? अमेरिका, ध्यान रखेंगे। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज जो है जे जे थॉम्सन ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा सी। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो प्रोटॉन की जो खोज की थी गोल्ड स्टीन ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा बी। पोलियो के टीका का खोज किसने किया था? तो पोलियो के टीका की खोज जॉन ई सल्क ने किए थे, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? तो डायनामाइट के जो आविष्कारक थे आपको अल्फ्रेड नोबेल थे, इन्हीं के नाम पर नोबेल पुरस्कार की शुरुआत की गई है। यह ध्यान रखिएगा, अठारह सौ सतासी में डायनामाइट की खोज किए थे और इन्हीं के नाम पर 1901 में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत होती है पांच क्षेत्रों के लिए। और अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार की जो शुरुआत होती है उन्नीस सौ सड़सठ में, और पहली बार इसे दिया गया कब? दिया गया उन्नीस सौ उनहत्तर में, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, पोजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो पोजिट्रॉन की खोज की थी एंडरसन ने, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में किसकी बेधन क्षमता अधिक है? तो जो बेधन क्षमता है गामा किरण की सबसे अधिक है, इन चारों में से गामा किरण की सबसे अधिक है। नेक्स्ट देखिए, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीफोन का आविष्कारक अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, सोलर सिस्टम किसने खोजा था? तो सोलर सिस्टम को कोपरनिकस ने खोजा था, ऑप्शन हो जाएगा ए। नाभिकीय, ध्यान देंगे, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या होता है? तो नाभिकीय विखंडन में जो ट्रिगर होता है न्यूट्रॉन होता है। इस तरह से देखिए, जो नाभिकीय विखंडन होता है, एक न्यूट्रॉन जब यहाँ से होता है तो यहाँ से तीन न्यूट्रॉन निकलते हैं और यह हमेशा तीन तीन निकलते रहते हैं, तो इस तरह से संख्या इसकी काफ़ी बढ़ जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, क्वांटम सिद्धांत किसने दिया था? तो क्वांटम जो सिद्धांत था मैक्स प्लांक ने दिए थे, ऑप्शन हो जाएगा सी। रेडियोधर्मिता के आविष्कार किसने किया था? तो रेडियोधर्मिता के आविष्कार जो है हेनरी बेकरेल ने किए थे, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? तो यह आधारित है आपको डॉपलर प्रभाव पर, ऑप्शन हो जाएगा बी। इनमें से कौन सूक्ष्म तत्व है? तो इनमें से जो सूक्ष्म तत्व है सभी जानते हैं कि इसमें सूक्ष्म तत्व हो जाएगा आपको हाइड्रोजन, ऑप्शन हो जाएगा बी। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? तो जो जाना जाता है आप सभी जानते हैं अप्सरा, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, इसमें देखिए एक प्रश्न छूट गया है लगता है। इलेक्ट्रॉन का आवेश निर्धारण किसने किया था? तो इलेक्ट्रॉन का जो आवेश निर्धारण किए थे, आपको ध्यान देंगे, इलेक्ट्रॉन का जो आवेश निर्धारण किए थे यह मिलिकन ने किए थे। किसने किए थे? मिलिकन ने, ऑप्शन हो जाएगा डी। परमाणु में अवस्थित सबसे हल्का कण कौन सा होता है? तो यह इसमें हल्का कण होता है आपको इलेक्ट्रॉन। नेक्स्ट देखते हैं, लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायक है, तो क्या सहायक है? तो कार्बन चौदह पद्धति। पोजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? तो पोजिट्रॉन जो है आपको इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है, तो पृथ्वी का जो आयु का आकलन किया जाता है यूरेनियम डेटिंग विधि से, और पृथ्वी की आयु कितना है? तो 460 करोड़ वर्ष है और 4.6 आपको कह सकते हैं अरब भी। अब नेक्स्ट देखिए, गामा किरण की खोज किसने की थी? तो गामा किरण की खोज पॉल विलार्ड ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। अब नेक्स्ट देखिए, जीवाश्म की आयु का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो यह किया जाता है आपको रेडियो कार्बन डेटिंग से, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, पोलोनियम की खोज किसने की थी? तो पोलोनियम की जो खोज है मैडम क्यूरी ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा सी। अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो यह प्राप्त है आपको ध्यान रखें रैमजे को, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, डायनामाइट बनाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो डायनामाइट बनाने में नाइट्रोग्लिसरीन का प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? तो हाइड्रोजन बम विकसित करने वाले थे आपको सैमुअल कोहेन, सैमुअल कोहेन, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, परमाणु बम का विकास किसने किया? तो परमाणु बम का विकास किया जे रॉबर्ट ओपेनहीमर ने, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, देखिए चौथा सेट है, तो उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो यह होता है आपको काल्पनिक होता है तथा सीधा होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखते हैं, गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है? तो वह होती है आपको आधी, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का व्यवहार किया जाता है? तो यह व्यवहार किया जाता है अवतल दर्पण का, क्योंकि आपको जो फिगर होता है वह बड़ा दिखाई देता है, कटने की संभावना कम होती है। द्रव का अपेक्षित घनत्व मापा जाता है, तो यह मापा जाता है आपको हाइड्रोमीटर से, ऑप्शन हो जाएगा बी। दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है? तो यह मापी जाती है आपको लैक्टोमीटर से, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, तो क्या लगा रहता है? तो यह उत्तल दर्पण हो जाएगा, ऑप्शन ए। फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक होता है, तो यह अभिदृश्यक जो होता है आपको उत्तल लेंस होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, पानी में हवा का बुलबुला किस तरह कार्य करता है? तो यह कार्य करता है आपको अवतल लेंस की भांति, ऑप्शन हो जाएगा डी। वायुमंडल की आर्द्रता मापी जाती है, तो वायुमंडल की जो आर्द्रता है आपको हाइग्रोमीटर से मापी जाती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, भूकंप मापी यंत्र, तो भूकंप मापी यंत्र क्या है? सिस्मोग्राफ है, ऑप्शन हो जाएगा ए। ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है, तो ध्वनि की तीव्रता जो है डेसिबल में मापी जाती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है, तो यह प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक होता है और उल्टा होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, जब कोई वस्तु दो समांतर समतल दर्पण के बीच रखी जाती है तो बने प्रतिबिंब की संख्या होगी, तो कितनी होगी? तो यह अनंत होगी। जब इस तरह से होगा समांतर में तो यह अनंत होगी, क्योंकि एक, एक दूसरे से टकराकर ही प्रतिबिंब बनेंगे। नेक्स्ट देखिए, हृदय की गति सुनने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें प्रयोग किया जाता है आपको स्टेथोस्कोप को डॉक्टरों द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, वायुमंडलीय दाब की माप की जाती है, या माप की जाती है आपको बैरोमीटर से, ध्यान रखेंगे। और एक वायुमंडलीय दाब बराबर कितना होता है? तो एक हज़ार तेरह होता है। नेक्स्ट देखिए, सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को रखा जाता है, तो यह रखा जाता है आपको लेंस और प्रकाश केंद्र के बीच, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने में किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? तो यह उत्प्रेरक कौन सा है? तो निकिल है, ऑप्शन हो जाएगा सी। अमोनिया गैस बनाने की हैबर विधि में किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? तो यह उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है लौह चूर्ण का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे काल्पनिक सीधा तथा वस्तु से बड़ा बनता है। जब वस्तु होगी तो वस्तु कहाँ होगी? यानी कि फोकस और ध्रुव के बीच, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, रक्त का दाब किस यंत्र से मापा जाता है? तो यह मापा जाता है आपको स्फिग्मोमैनोमीटर से, सभी जानते हैं। ट्रांसफार्मर का क्रोड बना होता है, तो यह बना होता है आपको नरम लोहे से, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह सिद्धांत कौन सा है? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम पर, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट देखते हैं, ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है, तो ट्रांसफार्मर जो प्रयुक्त होता है ध्यान रखेंगे एसी वोल्टेज को उपचयन या अपचयन करने में। तात्पर्य होता है कि एसी वोल्टेज को कम या ज़्यादा करने में ही केवल ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, व्हीट स्टोन ब्रिज का व्यवहार किसे मापने में किया जाता है? यह मापने में किया जाता है, आपको ध्यान रखेंगे प्रतिरोध को मापने में किया जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी प्रतिरोध। पानी के अंदर ध्वनि सुनने का सुनने का यंत्र कहलाता है, तो यह सभी जानते हैं हाइड्रोफोन। पानी में, पानी से जो भी संबंधित होगा हाइड्रो ही होगा, दलदली, पानी, जलवाष्प से हाइड्रो होगा, आप इस बात को ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, लाउड स्पीकर में ऊर्जा परिवर्तित होती है, तो लाउड स्पीकर जो होता है विद्युत से यांत्रिक एवं यांत्रिक से ध्वनि ऊर्जा बनाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस यंत्र में यांत्रिक ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है? तो यह परिवर्तित होती है डायनेमो में, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो ये युक्ति कौन सा है? तो ध्यान रखेंगे यह युक्ति विद्युत मोटर है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है, तो यह होता है आपको बैटरी में, ऑप्शन हो जाएगा सी। रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, तो रेक्टिफायर का जो प्रयोग किया जाता है आपको ध्यान रखेंगे एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है, तो ट्रांसफार्मर का जो प्रयोग किया जाता है केवल एसी में ही प्रयोग किया जाता है। टेलीफोन लाइन में प्रवाहित ऊर्जा होती है, तो टेलीफोन लाइन में कौन सी ऊर्जा प्रवाहित होती है? तो विद्युत ऊर्जा प्रवाहित होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, शुष्क सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है? तो शुष्क सेल जो होती है रासायनिक ऊर्जा, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा यंत्र उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में या निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलता है? तो यह बदलता है ट्रांसफार्मर ही केवल बदल सकता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं आपको, अब देखिए पांचवा सेट देखेंगे इसमें। नेक्स्ट देखते हैं पांचवा सेट, तो भारत का पहला परमाणु रिएक्टर का नाम क्या है? तो इसमें नाम हो जाएगा आपको अप्सरा, ऑप्शन हो जाएगा ए। डीडीटी की खोज किसने की थी? तो डीडीटी की जो खोज करने वाले थे डॉक्टर पॉल मुलर थे, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके जो समिति के अध्यक्ष थे विक्रम साराभाई थे, ऑप्शन हो जाएगा ए। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो पेनिसिलिन की सभी जानते हैं कि खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इन इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो इसरो की जो स्थापना हुई थी आप ध्यान रखेंगे 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी और इसका मुख्यालय बंगलौर है और के सिवान इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। भारत का पहला परमाणु रिएक्टर अप्सरा कहाँ स्थित है? तो जो अप्सरा स्थित है ध्यान देंगे यह ट्राम्बे मुंबई में है, ऑप्शन हो जाएगा ए। होम्योपैथी चिकित्सा के जनक कौन थे? तो होम्योपैथी चिकित्सा के जनक आपको हो जाएंगे हैनीमैन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, कल्पना चावला का जन्म कहाँ हुई थी? तो जो कल्पना चावला का जन्म हुई थी करनाल हरियाणा में। कहाँ है? तो हरियाणा में, ध्यान रखेंगे। एंटीसेप्टिक सर्जरी का आविष्कार किसने किया था? तो यह किया था आपको जोसेफ लिस्टर ने, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, भारत का प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ प्रारंभ किया गया था? तो यह किया गया था आपको तारापुर महाराष्ट्र में, ध्यान रखेंगे। भारत के पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र की तुलना रूस के किस प्रक्षेपास्त्र से की जाती है? तो यह की जाती है आपको स्कड प्रक्षेपास्त्र से, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको स्कड सी। अब नेक्स्ट देखिए, भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? तो भारत की जो प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री थी कल्पना चावला थी, ऑप्शन हो जाएगा डी। जेनेटिक खोज की, जेनेटिक कोड की खोज किसने की थी? तो जेनेटिक कोड की खोज जो की थी आपको हरगोविंद खुराना ने की थी। किसने की थी? हरगोविंद खुराना ने, ध्यान रखेंगे। उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? तो उत्परिवर्तन का सिद्धांत जो है ह्यूगो डी व्रीज दिए थे, तो ऑप्शन दिया होगा, देखते हैं। उत्परिवर्तन की सिद्धांत का खोज ह्यूगो डी ब्रिज ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा डी। रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? तो रक्त परिवहन की खोज विलियम हार्वे ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा ए। श्री हरिकोटा प्रक्षेपण केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह केंद्र स्थित है आपको आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोट कहाँ किया था? तो भारत ने जो पहला अपना परमाणु विस्फोट किया था पोखरण में किया था। यह 18 मई, ध्यान रखेंगे 18 मई 1974 को किया था इंदिरा गांधी के समय में, और इस कोड का नाम था स्माइलिंग बुद्धा, ध्यान रखेंगे स्माइलिंग बुद्धा। और ध्यान रखेंगे तेरह मई, फिर तेरह मई उन्नीस सौ अंठानवे को, तेरह मई उन्नीस सौ अंठानवे को फिर किए थे आपको कहाँ? पोखरण शक्ति नाम से, शक्ति नाम से किया गया था तेरह मई उन्नीस सौ अंठानवे को, ध्यान रखेंगे। शक्ति नाम से पहला शक्ति, दूसरा का शक्ति और पहला का स्माइलिंग बुद्धा नाम था, कोड नेम था वह। नेक्स्ट देखिए, भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोट कब किया था? तो यह किया था आपको देखिए अठारह मई चौहत्तर को। नेक्स्ट देखते हैं, परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा की अध्यक्षता में किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में निर्मित पहला बहुउद्देशीय उपग्रह कौन सा है? तो पहला बहुउद्देशीय उपग्रह आपको इनसैट टू ए है, ऑप्शन हो जाएगा डी। रडार का अर्थ क्या होता है? तो रडार का जो अर्थ होता है radio detection and ranging, radio detection and ranging. यह आपको फुल फॉर्म निश्चित रूप से याद होना चाहिए क्योंकि कई एग्जाम में घुमा फिरा के पूछे जाते रहे हैं। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क की स्थापना कब हुई थी? तो जो बार्क की स्थापना हुई थी कब? तो ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ चौवन में हुई थी। और डीआरडीओ, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। इसरो की तो उनहत्तर में हुई थी, ध्यान रखेंगे आपको। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको गोवा में, ध्यान रखेंगे। मलेरिया के कीटाणु की खोज किसने की थी? तो मलेरिया के कीटाणु की खोज रोनाल्ड रॉस ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, डीएनए की खोज किसने की थी? तो डीएनए की जो खोज करता थे आपको वाटसन एवं क्रिक थे। इंसुलिन की खोज किसने की थी? तो बेटिंग एवं बेस्ट ने की थी, जो सभी जानते हैं इंसुलिन की खोज। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, यहाँ देखिए दिया हुआ है कि इंसुलिन की खोज बेटिंग एवं बेस्ट ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा ये। जमीन से आकाश में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र आकाश का सफल प्रक्षेपण कब किया गया था? तो यह किया गया था आपको 1990 में, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, महिला अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला का निधन कब हुआ था? तो यह निधन हुआ था आपको 2003 में, ऑप्शन हो जाएगा बी। राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो यह स्थापना हुई थी आपको 13 अक्टूबर 1990 को, ध्यान देंगे यह हुई थी आपको 13 अक्टूबर 1990 को। विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था? तो विकासवाद का सिद्धांत सभी जानते हैं कि चार्ल्स डार्विन ने दिए थे, तो इस तरह से चार्ल्स डार्विन, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, हैजा के टीका की खोज किसने की थी? तो जो हैजा के टीका की खोज करने वाले थे रॉबर्ट कोच, ऑप्शन हो जाएगा ए। जीवाणु की खोज किसने की थी? तो जीवाणु की जो खोज की थी ल्यूमेन हॉक ने, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, भारतीय नाभिकीय ऊर्जा निगम की स्थापना कब हुई थी? तो यह स्थापना हुई थी आपको कब? तो उन्नीस सौ सतासी में, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। हृदय प्रत्यारोपण की खोज किसने की थी? तो हृदय जो प्रत्यारोपण की खोज की गई थी आपको ध्यान रखेंगे क्रिश्चियन बर्नार्ड द्वारा की गई थी, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी, क्रिश्चियन बर्नार्ड, वो भी कहाँ? दक्षिण अफ्रीका में, ध्यान रखेंगे दक्षिण अफ्रीका में। अब नेक्स्ट देखते हैं, भारत ने दूसरा दूसरा परमाणु विस्फोट कब किया था? तो दूसरा जो परमाणु विस्फोट किया था आपको ग्यारह और तेरह मई, ये दो दो किया गया था, एक ग्यारह मई को किया गया था, एक तेरह मई को किया गया था उन्नीस सौ अंठानवे में, और इसका जो कोड नेम था शक्ति था, ध्यान रखेंगे इसका कोड नेम शक्ति था। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी का शासन काल था, प्रधानमंत्री थे। और नेक्स्ट देखते हैं, मानव निर्मित प्रथम उपग्रह था, तो जो मानव निर्मित प्रथम उपग्रह स्पुतनिक वन था, ध्यान रखेंगे, और यह रूस द्वारा छोड़ा गया था। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो रेबीज के टीके की खोज लुई पाश्चर ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखते हैं, अब सेट नंबर देखिए छः देखेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए इसमें धोवन सोडा, वॉशिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम होता है आपको सोडियम कार्बोनेट, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखते हैं, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन जो सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड है, ऑप्शन हो जाएगा बी। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो जो रतौंधी होता है विटामिन ए की कमी से होता है, और विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो रेटिनॉल है, ध्यान रखेंगे रेटिनॉल है। अब नेक्स्ट देखते हैं, लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो लाफिंग गैस को जो रासायनिक नाम है नाइट्रस ऑक्साइड, इसे हंसाने वाली गैस भी कहते हैं। प्लास्टिक ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो प्लास्टिक ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होता है सभी जानते हैं कि इसका होता है आपको two C A S O four H two O, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो विटामिन सी का सबसे अच्छा जो स्रोत है आंवला होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो बेरी बेरी जो होता है विटामिन बी वन की कमी से कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। वसा में घुलनशील विटामिन है, तो वसा में जो घुलनशील विटामिन है आपको विटामिन डी, ए, के, ध्यान रखिएगा वसा में, और बी और सी केवल होते हैं आपको जल में, और ए डी ई भी है तो वसा में घुलनशील है। नेक्स्ट देखते हैं, जल में घुलनशील विटामिन है, तो जल में जो घुलनशील विटामिन है बी और सी है, दोनों हो जाएगा। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। अब ध्यान रखिएगा रेटिनॉल, इसको याद रखिएगा। और इसका एक और वैज्ञानिक नाम होता है, रासायनिक नाम एक्सेरोफाइटाल होता है, ध्यान रखिएगा एक्सेरोफाइटाल होता है, कई बुकों में बड़े-बड़े दिए गए हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी का रासायनिक नाम आपको थायमिन है। और विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। नेक्स्ट देखिए, बेकिंग सोडा, खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका जो रासायनिक नाम है आपको सोडियम बाइकार्बोनेट है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, बिना बुझा चूना का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो बिना बुझा चूना का रासायनिक सूत्र होता है सी ए ओ, ऑप्शन हो जाएगा डी। शुष्क बर्फ कहा जाता है, तो शुष्क बर्फ जो है आपको ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है, डी टू ओ को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, अश्रु गैस का रासायनिक नाम है, तो अश्रु गैस का जो रासायनिक नाम है ध्यान दीजिएगा क्लोरो एसिटोफिनोन है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, स्कर्वी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो यह होता है आपको विटामिन सी की कमी के कारण, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? तो विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत है सूर्य का प्रकाश, और उसमें उसके बाद समुद्री खरपतवार में भी विटामिन डी मिलता है और नमक में भी मिलता है। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी सेवन का जो रासायनिक नाम है आप सभी जानते हैं कि बायोटिन होता है, और इसे विटामिन एच भी कहा जाता है, विटामिन एच भी कहा जाता है बी सेवन को। नेक्स्ट देखिए, जिप्सम का रासायनिक सूत्र है, तो जिप्सम का जो रासायनिक सूत्र होता है आपको C S O four two H two O होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नपुंसकता या बांध्यता किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो यह होता है आपको विटामिन ई की कमी के कारण, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। और विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ई का रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल। नेक्स्ट देखिए, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है? तो विरंजक जो चूर्ण का रासायनिक नाम होता है ब्लीचिंग पाउडर होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो साधारण नमक का जो रासायनिक नाम है सोडियम क्लोराइड होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो सभी जानते हैं विटामिन के का फिलोक्विनोन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मार्स गैस किसे कहा जाता है? तो मार्स गैस मीथेन को कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, भारी जल, तो भारी जल का रासायनिक नाम क्या है? तो भारी जल का रासायनिक नाम आपको ड्यूटेरियम ऑक्साइड हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो भारी जल का रासायनिक सूत्र आपको डी टू ओ होता है। मछलियों के यकृत तेल में कौन सी विटामिन की बहुलता होती है? तो उसमें बहुलता होती है आपको विटामिन डी की, ऑप्शन हो जाएगा डी। कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? तो यह नष्ट हो जाता है आपको विटामिन सी। नेक्स्ट देखते हैं, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है, तो विटामिन डी की कमी से जो होने वाला रोग है आपको रिकेट्स होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। विटामिन शब्द किसने दिया था? तो विटामिन सी आपको सभी जानते हैं कि फंक ने दिए थे, कब? तो उन्नीस सौ आपको बारह में। नेक्स्ट देखते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, जिप्सम का रासायनिक नाम क्या होता है? तो जिप्सम का जो रासायनिक नाम होता है आपको कैल्शियम सल्फेट होता है, आपको ध्यान रखेंगे C S O four half H two O. अब नेक्स्ट देखते हैं, कोबाल्ट किस में पाया जाता है? तो कोबाल्ट जो होता है आपको विटामिन बी बारह में पाया जाता है और इसका आपको रासायनिक नाम साइनोकोबाल्मिन है, ध्यान रखेंगे साइनोकोबाल्मिन। रक्त को थक्का बनने में सहायक है, तो जो रक्त को थक्का बनने में विटामिन के सहायक होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी।
विटामिन ए तथा विटामिन बी के आविष्कारक हैं, तो विटामिन बी तथा ए के आविष्कारक हैं, सभी जानते हैं, मैकुलन है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी, मैकुलन। विटामिन सी के आविष्कार किया था, तो विटामिन सी का आविष्कार किए थे आपको होलकट ने, और विटामिन डी का तो हॉपकिंस किए थे, कौन किए थे? हॉपकिंस। नेक्स्ट देखिए, अम्लराज मिश्रण होता है, तो अम्लराज जो मिश्रण होता है ध्यान रखिएगा, तो H N O three plus H C L का मिश्रण होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब देखिए सेट नंबर सात हम लोग देखेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो अंतरिक्ष विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो अंतरिक्ष विभाग की स्थापना हुई थी आपको उन्नीस सौ बहत्तर में। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला थी, तो अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला वेलेंटीना तेरेस्कोवा थी। कब? तो ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ तिरसठ में। कब थी? उन्नीस सौ तिरसठ में। और पुरुष जो गए थे उन्नीस सौ इकसठ में गए थे यूरी गागरिन। अब नेक्स्ट देखते हैं, सोडियम का प्रतीक क्या होता है? तो जो सोडियम का प्रतीक होता है सभी जानते हैं, एन ए होता है। सोना, चांदी, कॉपर और लोहा में सबसे अधिक तन्य कौन है? तो सबसे जो अधिक तन्य है आपको सोना ही है, उसका औरम भी कहा जाता है सोना को। नेक्स्ट देखते हैं, अठारह कैरेट में कितना प्रतिशत शुद्ध सोना पाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा चौबीस कैरेट होता है आपको शुद्ध, तो उसका अठारह प्रतिशत निकालिएगा, तो आप देख लीजिएगा निकाल के, उसका आएगा आपको आंसर पचहत्तर प्रतिशत। डायनामाइट में मुख्य रूप से होता है, तो डायनामाइट में होता है आपको नाइट्रोग्लिसरीन, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, सिंदूर भखरा किसमें कहते हैं, यानी किसे कहते हैं? तो सिंदूर और भिखरा कहते हैं एच जी एस को, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। एफ ही रासायनिक प्रतीक है, इसका प्रतीक किसका है? तो लोहे का है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो प्रथम जो भारतीय महिला थी कल्पना चावला थी। कब गई थी? तो यह आपको कल्पना चावला गई थी, ध्यान रखेंगे दो हज़ार तीन में। नेक्स्ट देखते हैं, चंद्रतल पर मनुष्य का उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान कौन था? तो जो प्रथम अंतरिक्ष यान था अपोलो ग्यारह था, इसी से आपको नील आर्मस्ट्रांग गए थे। और इसके चालक कौन थे अपोलो ग्यारह के? तो माइकल कॉलिंस थे, माइकल कॉलिंस थे और एल्ड्रिन बज थे। देखिए तीन व्यक्ति गए थे, नील आर्मस्ट्रांग, एल्ड्रिन बज और माइकल कॉलिंस। माइकल कॉलिंस की दो हज़ार बीस में मृत्यु हो गई, जो कि करंट के दृष्टिकोण से प्रश्न बनता है। नेक्स्ट देखते हैं, विदेशी भूमि से छोड़ा गया भारत का पहला वैज्ञानिक उपग्रह कौन है? तो वैज्ञानिक उपग्रह आर्यभट्ट है, ऑप्शन हो जाएगा ए, पचहत्तर में छोड़ा गया था, सभी जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, ऑटोमोबाइल बैटरी में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? तो इसमें प्रयोग किया जाता है आपको H two S O four sulphuric अम्ल प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, आयल ऑफ विट्रियोल किसे कहते हैं? तो आयल ऑफ विट्रियोल जो है H two S O four को कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। चांदी का रासायनिक प्रतीक क्या है? तो चांदी का जो रासायनिक प्रतीक होता है चांदी का अर्जेंटम होता है, ए जी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, सेट नंबर सात चल रहा है। तो सल्फर के अणु का सही सूत्र क्या है? तो सल्फर के अणु का सूत्र जो होता है एस एट होता है, ऑप्शन हो जाएगा B. H two S C two H S O H का सूत्र होता है, यानी किसका सूत्र होता है? तो यह सूत्र होता है इथाइल एल्कोहल का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन बाजार में किस नाम से पाया जाता है? तो यह पाया जाता है आपको फ्रियॉन बारह के नाम से, ऑप्शन हो जाएगा ए। क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम होता है पारा या पारद भी बोलते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में सबसे भारी धातु है, तो जो सबसे भारी धातु है इसमें से तो यूरेनियम है। पीतल, तांबा, जर्मन सिल्वर में कौन सबसे सब में पाया जाता है? तो जो सब में पाया जाने वाला धातु है आपको तांबा सब में पाया जाता है। देखिए पीतल किसका मिश्रण होता है? तो पिताजी का जर्मन सिल्वर, तो जर्मन सिल्वर होता है, जर्मन सिल्वर भी मिश्रण होता है इसमें तांबा का। नेक्स्ट देखते हैं, जस्ता चढ़ाने की प्रक्रिया में लौह चादर किसमें लेपित किया जाता है? तो यह लेपित किया जाता है आपको जस्ता में, ऑप्शन हो जाएगा जस्तीकरण भी इसे कहते हैं। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको त्रिवेंद्रम में, ऑप्शन हो जाएगा ये। नेक्स्ट देखिए, मंगल ग्रह पर उतरने वाला पहला अंतरिक्ष यान कौन था? तो अंतरिक्ष यान आपको पाथ फाइंडर था, ऑप्शन हो जाएगा डी, ध्यान रखिएगा मंगल ग्रह पर पहला यान उतरा था। शुद्ध कार्बन का सबसे कठोर रूप कौन सा है? तो शुद्ध कार्बन का सबसे जो कठोर रूप होता है हीरा होता है, और इसका अपवर्तनांक कितना होता है? दो दशमलव चार दो होता है, और अपेक्षित घनत्व दो दशमलव दो होता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में सबसे कठोरतम पदार्थ है, तो जो निम्न में सबसे कठोरतम पदार्थ होता है हीरा ही होता है। सोडियम का परमाणु संख्या कितना होता है? तो सोडियम का परमाणु संख्या ग्यारह होता है। नेक्स्ट देखिए, अमलगम में रहता है, तो अमलगम में क्या रहता है? तो एच जी रहता है, यानी कि पारा। नेक्स्ट देखते हैं, अधिकतम तन्यता वाला धातु है, तो जो अधिकतम तन्यता वाला धातु है तो कौन है? तो इसमें सोना होता है। ध्यान रखिएगा, एक ग्राम सोना में दो किलोमीटर तक मतलब तार खींचा जा सकता है, एक ग्राम में केवल, ध्यान रखेंगे एक ग्राम में। निम्नलिखित में से किस धातु का तार आसानी से खींचा जा सकता है? तो तांबा भी है, ध्यान रखेंगे कि तांबा से जो आसानी से तार खींचा जा सकता है, क्योंकि इसमें सोना तो नहीं दिया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन तार खींचने योग्य सबसे नमनीय धातु है? तो तार खींचने योग्य तो सबसे नमनीय धातु ही सोना है। जल में सबसे कम घुलनशील गैस है, तो इसमें घुलनशील गैस हो जाएगा एन टू, सबसे कम C O two N H three S C L घुल जाता है, लेकिन एन टू कम घुलता है। सी ए सी ओ थ्री में कार्बन का प्रतिशत है, तो इसमें कार्बन का प्रतिशत है बारह, ऑप्शन हो जाएगा डी। हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता क्या है? ऑक्सीकरण करता है फ्लोरीन, ऑप्शन हो जाएगा सी।
अम्ल वर्षा मुक्तिया किस गैस के कारण होती है? किस गैस के कारण होती है? तो एस एस ओ टू के कारण होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। मीथेन का रासायनिक सूत्र है तो मीथेन का जो रासायनिक सूत्र है सी एच फोर होता है। नेक्स्ट देखिए, सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो यह प्रयुक्त की जाती है आपको सी ओ टू। तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? तो यह किया था आपको ध्यान रखेंगे डोबरेनर ने, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी डोबरेनर। रासायनिक यौगिकों का सबसे छोटा संभावित यूनिट क्या होता है? तो होता है आपको अणु, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, एक परमाणु द्रव्यमान को व्यक्त किया जाता है तो यह किया जाता है आपको ए एम यू में, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व के सभी गुण विद्यमान हो क्या कहलाते हैं? तो परमाणु कहलाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, अब इसमें समाप्त हो गया। नेक्स्ट सेट देखते हैं, प्रैक्टिस सेट आठ है जो कि हम लोग कंटिन्यू साठ सेटों को पूरा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए प्रैक्टिस सेट इसमें आठ है। तो मानव शरीर में जल की मात्रा होती है तो कितनी होती है? तो सभी जानते हैं यह अस्सी परसेंट होता है। मनुष्य का सामान्य तापक्रम लगभग होता है तो ये कितना होता है? तो अंठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फारेनहाइट होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको। मानव शरीर में आहार यानी भोजन मुक्तिया पचता है तो मुक्तिया कहाँ पचता है? तो यह बचता है छोटी आंत में, ऑप्शन हो जाएगा बी। और सभी आंतों की लंबाई कितना है? तो यह बत्तीस फीट होता है। छोटी आंत की जो लंबाई होता है सत्ताईस फीट के लगभग में होता है। मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? तो मनुष्य जो लोहा पालक यानी पालक और सब्जियों से प्राप्त कर सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व होता है आपको कार्बन। किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? तो सबसे पहले सबसे पहले जो कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है मुख से ही प्रारंभ होता है। नेक्स्ट देखिए, भोजन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में प्रारंभ होता है? तो सबसे पहले मुंह में ही प्रारंभ होता है। शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन है? तो शरीर में सबसे जो बड़ी हड्डी है फीमर, जांघ की हड्डी होती है। मानव शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? तो सबसे बड़ा आंतरिक अंग आपको यकृत हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? तो जो मानव का मस्तिष्क होता है तेरह सौ पचास ग्राम होता है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है तो मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा प्रमस्तिष्क है, ऑप्शन हो जाएगा सी। शरीर में सबसे बड़ी कोशिका है तो शरीर में जो सबसे बड़ी कोशिका है तंत्रिका तंत्र है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य की सबसे छोटी ग्रंथि है तो मनुष्य की जो सबसे छोटी ग्रंथि पिट्यूटरी है, ऑप्शन हो जाएगा सी। शरीर में मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? तो शरीर में जो मास्टर ग्रंथि है ध्यान रखेंगे पिट्यूटरी कहा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप मानव शरीर में उपरोस्थि को कहाँ पाएंगे? तो यह पाएंगे आपको जांघ में, ऑप्शन हो जाएगा ए। हम एक मिनट में कितने बार सांस ले सकते हैं? तो हम ले सकते हैं आपको पन-, सोलह से अठारह बार, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है, तो जो टीबिया नामक हड्डी है टांग में पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है, तो पित्त उत्पन्न करने वाले अंग कौन है? तो यकृत है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, ऑप्थाल्मिक संबंधित है, तो किससे संबंधित है? तो आँख से संबंधित है, चिकित्सक होते हैं। मानव शरीर में कौन सा पदार्थ तत्कालिक ऊर्जा का मुख्य स्रोत है? तो यह सभी जानते हैं कि कार्बोहाइड्रेट तत्कालिक ऊर्जा प्रदान करता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो जो मानव रक्त का पीएच मान होता है सात पॉइंट चार होता है, जो कि यह क्षारीय होता है, और सात से नीचे रहेगा तो वो अम्लीय होगा, सात उदासीन होगा। मनुष्य के हृदय की सामान्य स्पंदन गति प्रति मिनट होती है, तो कितना होती है? तो बहत्तर होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, सर्वदाता रुधिर वर्ग है, तो जो सर्वदाता रुधिर वर्ग है आपको सभी जानते हैं कि यह कौन हो जाएगा? तो ओ हो जाएगा, यानी कि सबको देता है। सर्वग्राही यानी सभी से ले सकता है, कौन ले सकता है? तो ए बी रक्त समूह वाले व्यक्ति जो है किसी भी व्यक्ति से रक्त ले सकते हैं। एक ए बी ग्रुप वाला व्यक्ति खून दे सकता है, तो किसको दे सकता है? तो केवल ए बी को, ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट देखते हैं, ओ रक्त समूह वाले आदमी का रक्त किसे दिया जा सकता है? तो इसे दिया जा सकता है आपको सभी रक्त समूह को, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में रक्तचाप निम्नलिखित में द्वारा नियंत्रित होता है, तो यह नियंत्रित होता है आपको एड्रिनल ग्लैंड द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है, तो यह होने वाला रोग है डायबिटीज, ऑप्शन हो जाएगा बी। मानव शरीर में क्रोमोसोम गुणसूत्रों की संख्या होती है, तो गुणसूत्रों की संख्या होती है आपको छियालीस, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, तेईस जोड़ा भी कह सकते हैं। मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? तो मानव मूत्र का पीएच मान जो होता है छः होता है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है, तो सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस कान की हड्डी होती है। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर का सामान्य तापक्रम होता है, तो सामान्य तापक्रम सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। इंसुलिन स्रावित होता है, तो इंसुलिन जो स्रावित होता है पेंक्रियाज अग्नाशय से होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, लाल रक्त कण का निर्माण होता है, तो जो लाल रक्त कण का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। एक ओ एक्स मनुष्य में रक्त की औसत मात्रा होती है, तो जो रक्त की औसत मात्रा होती है पाँच से छः लीटर होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। लाल रक्त कण का आकार होता है, तो इसका आकार होता है आपको गोलाकार, ऑप्शन हो जाएगा ए। मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है, तो इसका सामान्य रक्तचाप होता है एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होता है। नेक्स्ट देखते हैं, रक्त को जमाने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? तो कौन सा प्रोटीन आता है? तो फाइब्रिनोजेन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो शरीर में जो हीमोग्लोबिन का कार्य होता है ऑक्सीजन का परिवहन होता है। और नेक्स्ट देखते हैं, हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है, तो हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है आयरन, ऑप्शन हो जाएगा लोहा भी कह सकते हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट सेट देखते हैं, देखिए नेक्स्ट सेट इसमें आठ है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट देखते हैं, देखिए इसमें तो ओजोन परत किस मंडल में पाई जाती है? तो यह पाई जाती है सभी जानते हैं समताप मंडल में, ऑप्शन हो जाएगा बी। और पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी से रक्षा करती है। पृथ्वी के सबसे करीब स्थित मंडल है, तो पृथ्वी के सबसे करीब स्थित मंडल है आपको क्षोभ मंडल। सूर्य की समीपतम ग्रह है, तो सूर्य के समीपतम जो ग्रह हैं बुध हैं, ध्यान रखिएगा। और प्लेटो से, प्लेटो को ग्रह से मान्यता हटा दिया गया है कब? 2006 में। अभी वर्तमान में आठ ग्रह हैं। नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य से सर्वाधिक दूर स्थित ग्रह है, तो यह सर्वाधिक दूर है आपको वरुण, ऑप्शन हो जाएगा सी। सौर मंडल में कौन सा अत्यधिक तीव्र यानी चमकीला ग्रह है? सबसे चमकीला ग्रह सभी जानते हैं कि शुक्र है और इसे भगिनी ग्रह भी पृथ्वी का कहा जाता है। रात्रि के समय आकाश में कौन सा ग्रह लाल दिखता है? तो यह लाल दिखने वाला ग्रह है आपको मंगल। अब नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले तत्व कौन से हैं? तो पृथ्वी पर कह रहा है तो पर का मतलब हो जाएगा ऑक्सीजन, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह है, तो सबसे अधिक उपग्रहों वाला ग्रह आपको ध्यान रखेंगे शनि हो गया है और इसके बयासी उपग्रह पुनः हो गए हैं। हमारा सौरमंडल कौन सी आकाशगंगा में स्थित है? तो हमारा जो सौरमंडल है मंदाकिनी, जो आकाशगंगा कहा जाता है, मिल्की वे भी कह सकते हैं, मिल्की वे और दुग्ध मेखला भी कह सकते हैं, उसमें स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, भोर का या सांझ का तारा किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है आपको शुक्र का, इसे शाम का भी तारा कहा जाता है। आकाश में सबसे चमकदार तारा कौन सा है? तो आकाश में जो सबसे चमकदार है साइरस तारा है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, बृहस्पति का अध्ययन करने वाला उपग्रह कौन सा है? तो ये करने वाला उपग्रह वायजर वन है, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? जो टाइटन है आपको शनि का उपग्रह है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, बिना उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? तो बिना उपग्रहों वाला ग्रह सभी जानते हैं कि बुध और शुक्र बिना उपग्रह के ग्रह हैं, तो यह दोनों ही हो जाएगा, ऑप्शन दिया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए दिया है सी, दोनों हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है, तो पृथ्वी का जो एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। और अंतरिक्ष में तारे मंडलों की कुल संख्या है, तो अंतरिक्ष में तारा मंडलों की संख्या नवासी है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, सूर्य के सबसे निकट का तारा कौन है? तो सूर्य के सबसे का निकट का तारा जो है आपको प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ये। ध्यान रखिएगा यह कितना प्रकाश वर्ष दूर है, चार दशमलव दो प्रकाश वर्ष दूर है पृथ्वी से। नेक्स्ट देखते हैं, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है, तो वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है जीरो पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत है, तो वायुमंडल की जो सबसे ऊपरी परत है बहिर्मंडल है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट, चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी पर आने में लगा समय यानी कितना समय लगता है, तो यह लगता है आपको एक दशमलव तीन सेकेंड, ऑप्शन हो जाएगा। और सूर्य के प्रकाश को कितना लगता है, तो आठ मिनट बीस सेकेंड लगता है। आठ मिनट कितना लगता है, बीस सेकेंड। नेक्स्ट देखिए, चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा में लगा समय, चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा में कितना समय लगता है, तो सत्ताईस पॉइंट तीन दिन लगता है। यदि घंटा में इसको बदलिएगा तो आठ घंटा हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। तीन दिन है और इसको घंटा में बदलिएगा तो आठ घंटा हो जाएगा। मौसमी घटनाएं किस मंडल में घटती है, तो मौसमी जो घटनाएं है क्षोभ मंडल में ही घटित होती है, वर्षा, आंधी, तूफान, बादल। वायु है तो वायु क्या है, तो वायु जो है आपको गैसों का मिश्रण है, क्योंकि वायु में तो नाइट्रोजन भी मिला हुआ है। नेक्स्ट देखिए, ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है, तो सभी जानते हैं यह हाइड्रोजन हो जाएगा, और सूर्य में भी सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन ही पाया जाता है। पराबैंगनी किरणों से रक्षा करती है, तो पराबैंगनी किरणों से रक्षा ओजोन गैस जो है पराबैंगनी किरणों से रक्षा करती है, सोख कर पृथ्वी की रक्षा करती है। नीला ग्रह कहा जाता है, तो जो नीला ग्रह है आपको पृथ्वी को ही कहा जाता है, जल की उपस्थिति के कारण। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी की बहिन या जुड़वा ग्रह की संज्ञा किसे दी जाती है, तो यह संज्ञा दी गई है किसे, तो यह शुक्र ग्रह को दी गई है, इसे भगिनी ग्रह भी कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट इसमें प्रश्न दिए गए हैं, यदि आप लगाते हैं तो निश्चित रूप से आप प्लस में होंगे। तारे का रंग सूचक होता है, तो जो तारे का रंग सूचक होता है आप ध्यान रखेंगे तो इसमें हो जाएगा आपको इनमें से कोई नहीं। तारे का जो रंग सूचक होता है इनमें से किसी का नहीं होता है। सौर परिवार का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है, तो सौर परिवार का सबसे ठंडा ग्रह नेपच्यून है, यानी जो सबसे दूर होगा वही ठंडा होगा, तो वरुण, ध्यान रखेंगे। किस ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है, तो यह आपको अरुण और शुक्र को दोनों पर क्या होता है, पश्चिम में उगता है। वलयुक्त ग्रह है, तो वलयुक्त कौन सा ग्रह है, तो शनि जो है वलयुक्त ग्रह है। नेक्स्ट देखिए, ध्रुव तारा किस दिशा को इंगित करता है? तो ध्रुव तारा होता है आपको उत्तर दिशा में इंगित करता है। तारों एवं सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है तो इसकी ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलयन, यानी हाइड्रोजन जो होता है हीलियम में बदलते रहता है, इससे निरंतर सूर्य ऊर्जा देते रहता है। नेपच्यून की खोज किसने की थी? तो नेपच्यून की खोज आपको गैले ने की थी। और मनुष्य में पहली बार, मनुष्य ने पहली बार किस वर्ष चांद पर कदम रखा था? तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह कदम किस वर्ष रखा था तो सभी जानते हैं कब, उन्नीस सौ उनहत्तर में। तीन यात्री गए थे, नील आर्मस्ट्रांग, एल्ड्रिन बज और माइकल कोलिंस। अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग दिखाई देता है तो यह दिखाई देता है आपको काला, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? तो सूर्य की सतह का तापमान 6000 डिग्री केल्विन होता है और उस 15 मिलियन सेंटीग्रेड जो होता है, आप ध्यान रखेंगे, यह होता है उसके केंद्र का तापमान। नेक्स्ट देखिए, सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन है? तो सौर मंडल का जो सबसे छोटा उपग्रह डिमोस का है, यह मंगल का उपग्रह है। फोबोस और डिमोस दो उपग्रह होते हैं मंगल के, ध्यान रखेंगे। क्षुद्र ग्रह स्थित होता है तो मंगल और बृहस्पति के बीच में होता है। तो देखिए कहाँ ऑप्शन दिया हुआ है, मंगल और बृहस्पति के बीच में ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन है। तो पृथ्वी का जो अपने अक्ष पर घूर्णन है यह पश्चिम से पूरब की ओर पृथ्वी चक्कर लगाती है, ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं अगला सेट। तो अगला सेट है आपको दसवां सेट, इसे हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें देखिए तो बड़ा जी की इकाई यूनिट है, तो बड़ा जी की इकाई यूनिट क्या होता है? तो एन ए मीटर प्रति के जी स्क्वायर होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। आवेग माप है, तो आवेग किसका माप है? तो यह भार का माप है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, अदिश राशि कौन है? तो अदिश राशि आपको ऊर्जा जो है अदिश राशि है। संवेग, त्वरण, बल आघूर्ण क्या है? यह सदिश राशि है। निम्नलिखित में से कौन सा सदिश राशि है? देखिए कौन सदिश राशि है? तो जो संवेग है यह सदिश राशि है। तापमान, ऊर्जा, दाब जो है अदिश राशि है। नेक्स्ट देखते हैं, अदिश एक प्रमात्रा है जिसमें परिणाम होता है लेकिन क्या नहीं होता? तो आप ध्यान रखेंगे दिशा नहीं होता है अदिश राशि में। नेक्स्ट देखते हैं, पृष्ठीय तनाव की बीमा है, तो पृष्ठीय तनाव की जो बीमा होती है M L T minus two होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। बल का सीजीएस मात्रक क्या होता है? तो बल का जो सीजीएस मात्रक होता है डाइन होता है और एक न्यूटन बराबर दस पर घात पाँच डाइन होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? तो एक माइक्रोन जो है आपको ध्यान रखेंगे zero point zero zero one millimetre के बराबर होता है और ये आपको एक बटा में एक हज़ार भी कह सकते हैं, इसी को यदि माइनस में कीजिएगा तो इतना आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक किलोग्राम राशि का वजन होता है तो एक किलोग्राम राशि का वजन होता है nine point eight newton, option हो जाएगा सी। एक जूल बराबर होता है तो एक जूल बराबर होता है दस पर घात सात अर्क के, तो ऑप्शन हो जाएगा सी, सभी जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, एक अश्वशक्ति किसका एकक है? तो ए, एक अश्वशक्ति जो होता है शक्ति का एकक है, ऑप्शन हो जाएगा सी। प्रकाश वर्ष किसका इकाई है? तो प्रकाश वर्ष जो है आपको ध्यान रखेंगे दूरी का इकाई है। और एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है? तो नौ दशमलव चार छः गुणे दस पर घात पंद्रह किलो पंद्रह मीटर होता है, ठीक है। और यही दस पर घात यदि बारह कर दीजिएगा तो यह हो जाएगा आपको किलोमीटर। ध्यान रखेंगे दस पर घात पंद्रह मीटर होगा और किलोमीटर में दस पर घात बारह मीटर किलोमीटर होगा, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, एक बार बराबर होता है तो एक बार बराबर होता है दस पर घात पाँच पास्कल के, ऑप्शन हो जाएगा सी। एंगस्ट्रम को अभिव्यक्त करने की इकाई क्या है? तो एंगस्ट्रम को तरंगदैर्ध्य से संबंधित है। नेक्स्ट देखते हैं, एक अश्वशक्ति किसके बराबर होता है? तो एक अश्वशक्ति होता है सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। एसआई इकाई में लेंस की शक्ति का इकाई क्या होता है? तो डायोप्टर होता है। देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको डायोप्टर, बता दिए थे डायोप्टर होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी कोणीय वेग को सही इकाई है? तो कोणीय वेग की सही इकाई क्या है इसमें? तो रेडियन प्रति सेकेंड होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, कोणीय वेग की बीमा क्या होती है? तो कोणीय वेग की बीमा होती है M L T minus one, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। त्वरण की इकाई क्या है? तो जो त्वरण की इकाई है आपको मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर है, इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, एक पार्सेक में कुल कितने प्रकाश वर्ष होते हैं? तो एक पार्सेक में ध्यान रखेंगे कि तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष होते हैं। परम दाब, देखिए यह प्रश्न पूछा गया है, परम दाब है तो परम दाब क्या है? तो गेज दाब प्लस एक बार को परम दाब कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, एक फैमटो बराबर होता है तो एक फैमटो जो बराबर होता है दस पर घात माइनस पंद्रह मीटर के बराबर होता है। ताप का एसआई मात्रक है तो जो ताप का एसआई मात्रक है केल्विन होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, ध्वनि की तीव्रता किस मात्रक में नापी जाती है? तो यह मापी जाती है डेसिबल में, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, ज्योति तीव्रता का मात्रक है तो जो ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है कैंडेला होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। ध्वनि की पिच यानी तीक्ष्णता का निर्धारण होता है तो यह निर्धारण होता है आवृत्ति से, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसकी वेधन क्षमता अधिक है? तो यह अधिक है आपको गामा किरण की, ध्यान रखेंगे, कई बार प्रश्न पूछे गए हैं। नेक्स्ट देखिए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है किसका? ऊर्जा का, ऑप्शन हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट देखते हैं, विद्युत धारा की इकाई क्या है? तो जो विद्युत धारा की इकाई है क्या होता है? तो यह होता है एम्पियर, ऑप्शन हो जाएगा ए। हेनरी इकाई है तो हेनरी किसका इकाई है? तो प्रेरकत्व का इकाई होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, विद्युत आवेश का मात्रक क्या है? तो विद्युत आवेश का जो मात्रक है कूलाम होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। रसायन उद्योग में कौन सा मूल रसायन माना जाता है? तो सभी जानते हैं कि H two S O four ही होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो सभी जानते हैं, तो फिलोक्विनोन होता है, रक्त का थक्का इसी से बनता है। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो कास्टिक सोडा का तो एन ए ओ एच होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, जल का रासायनिक सूत्र है, तो जल का जो रासायनिक सूत्र रहता है एच टू ओ होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्न यंत्र से विद्युत धारा का मापन करते हैं, तो विद्युत धारा की जो मापन होता है एमीटर से होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, डायनेमो परिवर्तित करता है, तो डायनेमो जो परिवर्तित करता है आपको ध्यान रखेंगे, यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, ट्रांसफार्मर प्रयोग में लाते हैं, यानी क्यों ट्रांसफार्मर का प्रयोग किया जाता है? तो ये केवल एसी परिपथ में प्रयोग किया जाता है, वोल्ट को घटाने या बढ़ाने के लिए, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? इस उपकरण को कहते हैं एक्टियोमीटर, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन मैग्नीफाइंग ग्लास की भांति प्रयुक्त होता है? तो यह प्रयुक्त होता है आपको अभिसारी लेंस, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट, प्रकाश का वेग को सर्वप्रथम किसने मापा था? यह मापा था किसने? रोमर ने। और प्रकाश का वेग कितना होता है? तो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होता है, या आप कह सकते हैं तीन गुणे दस पर घात आपको आठ किलोमीटर प्रति सेकंड, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं आठवां, ग्यारहवां सेट जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो एवोगाड्रो संख्या का मान होता है तो कितना होता है? तो इसमें होता है छः दशमलव दो तीन गुणे दस पर घात तेईस, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। इसे एक मोल भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा मोल का भी मान इतना ही होता है। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है, तो दूरी जो मापने की सबसे बड़ी इकाई है पारसेक है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, तो एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः गुणे दस पर घात पंद्रह मीटर। यदि वहीं दस पर घात बारह कर दीजिएगा तो यह हो जाएगा किलोमीटर। एक लीटर कितना गैलन के बराबर होता है? तो एक लीटर जो होता है आपको जीरो दशमलव दो छः चार गुणे दो, जीरो दशमलव दो छः चार दो इतना होता है गैलन के बराबर, ध्यान रखेंगे। और एक गैलन में एक सौ अगर लीटर में होगा तो एक सौ उनसठ लीटर होगा, कितना होगा? एक सौ उनसठ लीटर। नेक्स्ट देखते हैं, एक फर्मी में कितना मीटर होता है? तो एक फर्मी में जो होता है आपको दस पर घात माइनस पंद्रह मीटर होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। लॉगरिथम के आविष्कारक हैं, तो जो लॉगरिथम के आविष्कारक थे वो जॉन नेपियर थे, ऑप्शन हो जाएगा सी, सभी जानते होंगे।
अब नेक्स्ट देखते हैं, क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, तो जो क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक हैं मैक्स प्लांक हैं। वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाले यंत्र हैं, तो वायुमंडल की जो आर्द्रता मापी जाती है हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। नेक्स्ट देखिए, एक एंगस्ट्रम मात्रक बराबर होता है, तो यह बराबर होता है आपको दस पर घात माइनस दस मीटर के, ऑप्शन हो जाएगा ए। पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग निर्भर करता है, तो यह कक्षीय वेग जो है निर्भर करता है, आप ध्यान देंगे तो कक्षा की त्रिज्या पर, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, घड़ी की चाबी में, देखते हैं नेक्स्ट, घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा होती है, तो कौन सी ऊर्जा होती है घड़ी की चाबी में, तो इसमें होती है, सभी जानते हैं कि स्थितिज ऊर्जा होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, यदि किसी पिंड के संवेग 50 परसेंट बढ़ा दिए जाए तो गतिज ऊर्जा का मान होगा, तो गतिज ऊर्जा का मान जो है 125 प्रतिशत बढ़ जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न हो सकती है, तो यह उत्पन्न होगी किससे अनुदैर्ध्य तरंग, तो सभी माध्यम में, ऑप्शन हो जाएगा ए। किस माध्यम में अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न नहीं हो सकती है, तो अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न नहीं होगी कहाँ, तो ध्यान रखेंगे यह हवा में उत्पन्न नहीं होगी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रतिबल, प्रतिबल और विकृति का अनुपात कहलाता है, तो इसकी अनुपात जो कहलाता है प्रत्यास्था गुणांक कहलाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, पनडुब्बी आधारित है, तो पनडुब्बी आधारित है, पनडुब्बी किस पर आधारित है, तो आर्किमिडीज के सिद्धांत पर, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, समुद्र में तैरना नदी की अपेक्षा आसान है, क्यों, तो क्यों आसान है, तो समुद्र के पानी का घनत्व नदी के पानी के घनत्व से क्या होता है, अधिक होता है, इसीलिए तैरना आसान हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, तरंग, तरंग अपश्रव्य कही जाती है जब उसकी आवृत्ति हो, तो उसकी जब आवृत्ति आपको ध्यान रखेंगे 20 हर्ट्ज से कम हो तो वह नहीं सुनी जाएगी, और बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक अधिक रहेगी तो भी नहीं सुनी जाएगी, यानी कि 20 हर्ट्ज और बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच में रहेगी तो ही हम ध्वनि सुन सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, यदि तरंग की लंबाई का मान आधा कर दिया जाए तो ध्वनि का वेग होगा, तो ध्वनि का वेग क्या हो जाएगा, आधा हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, ध्वनि तरंगे हैं, तो ध्वनि तरंगे जो अनुदैर्ध्य होता है, ऑप्शन होता है ए। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है, क्या होती है, आधी होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो उत्तल दर्पण द्वारा जो बना प्रतिबिंब होता है काल्पनिक और सीधा होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश तरंग उदाहरण है, तो प्रकाश तरंग जो उदाहरण है विद्युत चुंबकीय अनुप्रस्थ तरंग का, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए,
अब इसमें देखते हैं नेक्स्ट, फोटोग्राफी कैमरे का अभिदृश्यक लेंस होता है, तो अभिदृश्यक जो लेंस होता है आपको उत्तल होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, ई बराबर एम सी स्क्वायर का प्रतिपादन किया था, तो किसके द्वारा किया गया था? तो सभी जानते हैं आइंस्टाइन के द्वारा किया गया था। थोरियम का नाभिक को बदला जा सकता है, तो किसमें बदला जा सकता है? तो प्लूटोनियम में, ऑप्शन हो जाएगा बी। और भारत में जो थोरियम है विश्व में सबसे अधिक पाया जाता है, और कहाँ पाया जाता है? केरल में पाया जाता है, ध्यान रखेंगे। फ्यूज के पदार्थ का होना चाहिए, तो जो फ्यूज के पदार्थ का गलनांक होना चाहिए निम्न गलनांक होना चाहिए, ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्न विद्युत चुंबकीय तरंगों में किसकी आवृत्ति अधिकतम होती है? तो आवृत्ति जो अधिकतम होगी अवरक्त किरण की होगी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, ऊर्जा का ऊर्जा का क्षय कम होता है, तो ऊर्जा का क्षय कम किसमें होता है? तो दिष्ट धारा में, यानी कि डायरेक्ट करंट में। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ट्रांसफार्मर जो है आपको चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, घरेलू प्रकाश के लिए प्रयुक्त लैंप किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो यह जो जोड़े जाते हैं आप ध्यान रखेंगे कि यह समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, ऊष्मा किस प्रक्रिया से सर्वाधिक तीव्र क्रम से स्थानांतरित होती है? तो यह स्थानांतरित होती है आपको विकिरण, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, न्यूनतम संभव ताप है, तो न्यूनतम जो संभव ताप है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन हो जाएगा सी। यदि वायुमंडल न हो तो दिन की अवधि होती है, तो दिन की अवधि होती है आपको कम, ऑप्शन हो जाएगा ए, क्योंकि परावर्तन थोड़ा कम होगा। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो यह दिखाई देता है आपको कोरोना, ऑप्शन हो जाएगा बी। कोरोना का मतलब वायरस नहीं, ये समझ लीजिएगा कि जो सूर्य ग्रहण होगा तो ये बीच में चंद्रमा आ जाएगा, जो यह जो भाग है चारों तरफ का बगल वाला, इसी को बोलते हैं कोरोना। नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य के प्रकाश का आंतरिक परावर्तन हो सकता है, यदि प्रकाश, तो जो प्रकाश है कांच से वायु में जाए तो आंतरिक परिवर्तन होगा, ऑप्शन हो जाएगा सी, ध्यान देंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब बारहवां सेट देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो निम्न में किसका अपवर्तनांक सर्वाधिक होता है? तो यह अपवर्तनांक जो बैंगनी रंग का होता है सबसे ज़्यादा होता है, और जो आपको लाल रंग का तरंग दैर्ध्य जो होता है ज़्यादा होता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में किस विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होती है? तो यह ज़्यादा होती है किसका? यक्स किरणों की, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश की चाल सबसे पहले ज्ञात की, तो सबसे पहले किसने ज्ञात की? तो रोमर ने, ऑप्शन हो जाएगा बी।
सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को रखा जाता है तो सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु कहाँ रखा जाता है? तो यह रखा जाता है लेंस और प्रकाश के बीच, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो, तो क्या होता है? तो यह तरंगदैर्ध्य क्या होता है? घट जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है तो प्रकाश जो जाता है हीरे से कांच में जाता है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो प्रकाश जो तंतु है आपको पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर काम करता है। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है तो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में सौर से बदलता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है तो जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है कौन? तो वह डायनेमो हो जाएगा, सभी जानते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य के केंद्र का ताप कितना होता है? तो सूर्य के केंद्र का तापमान होता है आपको पंद्रह मिलियन सेंटीग्रेड होता है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हो जाएगा ए, यानी एक दशमलव एक दशमलव पाँच गुणे दस पर घात माइनस सात केल्विन होता है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। अगर इसको कीजिएगा तो पंद्रह मिलियन सेंटीग्रेड ही आएगा, तो सामान्य में उसे याद रखिए। सूर्य के केंद्र का दाब कितना होता है? तो सूर्य के जो केंद्र का दाबमान दाब होता है दो गुणे दस पर घात सोलह न्यूटन वर्ग मीटर बराबर होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। परमाणु रिएक्टर आधारित है तो परमाणु जो रिएक्टर है आपको नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। देखिए नाभिकीय विखंडन है लेकिन नियंत्रित नाभिकीय विखंडन है, इस बात को ध्यान रखिएगा, नहीं तो नाभिकीय विखंडन होगा तो ब्लास्टे हो जाएगा, तो नियंत्रित नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। नेक्स्ट देखते हैं, परमाणु बम आधारित होता है तो जो परमाणु बम आधारित होता है यह जो आधारित होता है ना अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए वहाँ अनियंत्रित लगाया है। हाइड्रोजन बम आधारित है तो हाइड्रोजन बम जो आधारित है नाभिकीय संलयन पर, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, सिलिकॉन तथा जर्मेनियम अर्धचालक होते हैं तो यह चतुर्थ संयोजी, ऑप्शन हो जाएगा डी। पोजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो पोजिट्रॉन की जो खोज है आपको किया था एंडरसन ने, ऑप्शन हो जाएगा आपको कौन? सी, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एक कूलाम आवेश बराबर होता है तो यह बराबर होता है आपको छः दशमलव दो पाँच गुणे दस पर घात सोलह इलेक्ट्रॉन के, छः दशमलव दो पाँच गुणे दस पर घात सोलह इलेक्ट्रॉन के एक कूलाम बराबर होता है। नेक्स्ट देखिए, किसी तार की प्रतिरोधकता निर्भर करती है तो यह निर्भर करती है आपको पदार्थ पर, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, एक वाट घंटा बराबर होता है तो एक वाट घंटा बराबर होता है तीन दशमलव छः गुणे दस पर घात तीन जूल के बराबर होता है, तीन जूल के बराबर होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखते हैं, मैक संख्या का उपयोग किसकी चाल निर्धारण के लिए किया जाता है? तो यह किया जाता है आपको विमान की चाल निर्धारण के लिए। एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटय होता है तो यह होता है आपको सभी जानते हैं कि सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। तो नेक्स्ट हो जाएगा देखिए सल्फ्यूरिक अम्ल, इसमें हो जाएगा आपको सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन हो जाएगा बी। स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है तो स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है ध्यान रखिएगा 25 सेंटीमीटर। और अधिकतम स्पष्ट दर्शन की कितनी दूरी होती है तो वह अनंत होती है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। प्रकाश के तरंग सिद्धांत को किसने प्रतिपादन किया था? तो यह प्रतिपादन करने वाले थे प्रकाश तरंग सिद्धांत को हाइगेंस द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा सी। इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण अधिक होता है? तो इसमें विक्षेपण अधिक होता है, ऑप्शन देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है। तो इसमें हो जाएगा आपको लाल रंग का जो विक्षेपण होता है अधिक होता है। पानी के ऊपर तेल परत का चमकना उदाहरण है, यह उदाहरण है आपको व्यतिकरण का, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, धूप के चश्मे की पावर होती है तो सभी जानते हैं कि यह जीरो डायोप्टर होती है। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? तो वायुमंडल में धूल कर हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ये। नेक्स्ट देखिए, पास्कल किसका इकाई है? तो पास्कल जो है इकाई है आपको सभी जानते हैं कि यह दाब का इकाई है। प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होगी? तो यह न्यूनतम होगी किसके? तो कांच से जाते हुए, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? तो यह पहुंचती है आपको विकिरण द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा बी। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य है, तो इसका थर्मोस्टेट का कार्य क्या होता है रेफ्रिजरेटर में? तो सभी जानते हैं कि एक समान ताप को बनाए रखना इसका कार्य होता है। नेक्स्ट देखते हैं, शुद्ध जल का क्वथनांक फारेनहाइट स्केल पर क्या होगा? तो यह स्केल पर होता है आपको 212 फारेनहाइट, ऑप्शन हो जाएगा डी। केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक होता है, इसमें बर्फ का गलनांक होता है 273 केल्विन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा होता है, तो ध्वनि का वेग होता है इस्पात में सबसे ज़्यादा होता है, ध्यान रखेंगे। और सबसे कम किसमें होता है? तो सबसे कम वायु में ही होता है 332 मीटर प्रति सेकेंड। और एल्युमिनियम में ध्यान रखिएगा 6420 मीटर प्रति सेकेंड होता है। नेक्स्ट देखिए, ऑप्शन के हिसाब से दिया हुआ है, तो इसमें तो ऑप्शन एल्युमिनियम नहीं है, इसीलिए इस बात को दिया गया। ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है, तो ध्वनि का जो वेग सर्वाधिक होता है ठोस में, ठोस में भी किसमें? एल्युमिनियम में। नेक्स्ट देखते हैं, ध्वनि का प्रभाव कान पर कितने समय तक रहता है? तो यह रहता है आपको एक बटा दस सेकेंड तक, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं अब आपको तेरहवां सेट।
नेक्स्ट देखते हैं, तो प्रतिध्वनि का कारण है, तो इसमें प्रतिध्वनि का कारण क्या होता है? तो ध्वनि का परावर्तन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, झूला झूलते समय कोई व्यक्ति झूला पर खड़ा हो जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? तो उसका आवर्तकाल आपको घट जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, यदि झूले पर एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति बैठ जाएं तो आवर्तकाल क्या होगा? तो आवर्तकाल आपको अपरिवर्तित रहेगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, सेकेंडी पेंडुलम का आवर्तकाल होता है, तो इसका आवर्तकाल होता है आपको दो सेकेंड, ऑप्शन हो जाएगा बी। केशिका नली में जल का ऊपरी सतह होता है, तो जल का जो ऊपरी सतह होता है उत्तल होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, द्रव का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठीय तनाव, तो पृष्ठीय तनाव आपको बढ़ जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पारे को जब एक बर्तन में रखा जाता है तो उसका मेनिस्कस कैसा होगा? तो उसका जो मेनिस्कस होगा सभी जानते हैं कि उत्तल ही होगा, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब क्या होता है? तो वायुमंडलीय दाब आपको घटता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, एक बार बराबर होता है, तो एक बार बराबर होता है आपको दस पर घात छः पास्कल, ऑप्शन हो जाएगा सी। किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है, तो किसी वस्तु का भार निर्वात में सबसे अधिकतम होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान लगभग है, लगभग कितना है? तो इसका आप सभी जानते हैं कि एक बटा इक्यासी है द्रव्यमान चंद्रमा का, और गुरुत्वाकर्षण एक बटा छः है। भूस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है, तो वह लगाता है आपको चौबीस घंटा में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी पर वायुमंडल दाब कारण होता है, तो वायुमंडलीय दाब का क्या कारण होता है? तो होता है गुरुत्वाकर्षण, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी का पलायन वेग होता है, तो पृथ्वी का जो पलायन वेग होता है आपको ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन हो जाएगा बी। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है, तो उसका भार जो होगा आपको परिवर्तनशील होगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, ग्रहों के गति के नियम को किसने प्रतिपादन किया था? तो यह प्रतिपादन करने वाले कौन थे आपको? तो केपलर थे, ऑप्शन हो जाएगा बी। एक जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो एक जेट इंजन जो होता है आपको काम करता है रैखिक संवेग संरक्षण पर, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, एक गेंद को क्षैतिज से निकल नि, कितने कोण पर फेंकने पर अधिकतम क्षैतिज दूरी तय करेगी? तो सभी जानते हैं कि यह 45 डिग्री कोण पर कोई वस्तु फेंकेंगे तो सबसे अधिक दूरी तक जाएगी। वायुमंडल में बादलों के तैरने का कारण क्या है? तो उसका कम घनत्व, कम घनत्व ही कारण वो बादल में तैरते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, गैस के अणुओं का गतिज ऊर्जा किस ताप पर शून्य होती है? तो यह होती है आपको माइनस, ध्यान रखेंगे, ये माइनस सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस इसमें दिया हुआ है, देख लीजिएगा। तो पारे का तापमान किस ताप किस ताप तक प्रयुक्त हो सकता है? तो ये होगा आपको 360 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रिज्म द्वारा किस रंग का विचलन अधिकतम होता है? तो प्रिज्म द्वारा बैगनी रंग का विचलन अधिकतम होता है। किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंग सदैव होती है तो कैसी होती है? तो ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, किसी स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर घटक बराबर हैं तो उस स्थान पर नति कोण का मान कितना होगा? तो नति कोण का मान होगा आपको, देखते हैं ऑप्शन इसमें क्या क्या दिया हुआ है। तो नति कोण का मान ध्यान रखेंगे तो होगा आपको 45 डिग्री, ऑप्शन हो जाएगा सी। द्रव्य तरंगों की तरंगदैर्ध्य निर्भर नहीं करती है तो किस पर निर्भर नहीं करती है? तो आवेश पर निर्भर नहीं करती, ऑप्शन हो जाएगा डी। कौन सा कण सबसे अधिक अस्थायी है? तो सबसे कण जो अस्थायी है आपको न्यूट्रॉन, ऑप्शन हो जाएगा बी। एंगस्ट्रम क्या मापता है? तो एंगस्ट्रम जो मापता है आपको प्रकाश का तरंगदैर्ध्य, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, शयनता गुणांक का एसआई इकाई क्या है? तो इसका एसआई इकाई है पोपवाइज, ऑप्शन हो जाएगा ए। एक फैदम बराबर होता है तो एक फैदम जो होता है आपको ध्यान रखेंगे छः फीट के बराबर होता है। नेक्स्ट देखते हैं, टाइपराइटर के आविष्कारक हैं, तो जो टाइपराइटर के आविष्कारक हैं ध्यान रखेंगे सोल्स, ऑप्शन हो जाएगा सी। जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जो जेट इंजन होता है रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट देखिए, मानक दाब है, तो मानक दाब क्या है? तो पारे का 70 मिलीमीटर मानक दाब माना जाता है। मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? तो मैनोमीटर के द्वारा सभी जानते हैं कि यह माप की जाती है गैसों के दाब की। उसमें देखते हैं ऑप्शन क्या होगा, तो देखिए गैसों के दाब की माप की जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा, तो अपरिवर्तित आपको घनत्व रहता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। केल्विन मान में मानव शरीर का सामान्य तापक्रम कितना होता है? तो केल्विन मान में जो मानव शरीर का सामान्य तापक्रम होता है 310 केल्विन होता है। नेक्स्ट देखिए, पारा जमता है तो पारा कितना डिग्री सेल्सियस पर जमता है? तो माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस पर पारा जमता है। उच्च तापक्रम को मापने का यंत्र है, तो उच्च तापक्रम को मापने का यंत्र है पायरोमीटर, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं अगला सेट। अब नेक्स्ट देखते हैं, देखिए सेट नंबर प्रैक्टिस सेट चौदह है, तो इसे देखते हैं क्योंकि एक ही वीडियो में सभी को कंप्लीट कर देना है। तो शुष्क सेल है, तो शुष्क सेल क्या है? तो प्राथमिक सेल को शुष्क सेल कहते हैं, ध्यान देंगे। प्रकाश की गति न्यूनतम होगी, तो प्रकाश की जो गति न्यूनतम होगी कांच से गुजरने पर, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, तड़ित चालक बनाए जाते हैं, तो जो तड़ित चालक बनाए जाते हैं आपको तांबे के बनाए जाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा सी। किस यंत्र का काम डायनेमो के कार्य का उल्टा होता है? तो डायनेमो के कार्य का उल्टा होता है आपको मोटर, ऑप्शन हो जाएगा बी। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है और विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा को डायनेमो बदलता है, मोटर बदलता है। चुंबकीय क्षेत्र मापा जाता है, तो चुंबकीय क्षेत्र जो मापा जाता है फ्लक्सोमीटर से मापा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नति और चुंबकीय भूमध्य रेखा के बीच का कोण होता है, तो उसके बीच का कोण होता है आपको जीरो डिग्री, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तरी चुंबकीय ध्रुव का नमन कोण कितना होता है? इसका नमन कोण जो होता है आपको नब्बे डिग्री होता है। स्कूटर के आविष्कारक हैं तो सभी जानते हैं, इसके ब्रॉड शाह हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, कास्मिक किरणों की खोज किसने की थी? तो कास्मिक किरणों की खोज जो है विक्टर हेस ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो जो नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा उत्पन्न होती है नियंत्रित विखंडन द्वारा, यानी कि नियंत्रित होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, कोबाल्ट साठ उत्सर्जित करता है, तो कोबाल्ट साठ जो उत्सर्जित करता है गामा किरण, ऑप्शन हो जाएगा सी। पोजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो पोजिट्रॉन की खोज आपको एंडरसन ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघटय होता है, तो जो विद्युत अपघटय होता है आपको अमोनियम क्लोराइड होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। अतिचालक का लक्षण है, अतिचालक का लक्षण है उच्च पारगम्यता, ऑप्शन हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट देखते हैं, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं, तो वाष्प बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं ऊर्ध्वपातन, ऑप्शन हो जाएगा डी। वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित हैं, तो वैज्ञानिक आर्किमिडीज जो संबंधित हैं ग्रीस से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, वह यूरेनियम जिसमें निम्न समस्थानिक की समृद्धता होती है, तो किसमें होती है? तो यूरेनियम 235 में, ध्यान दीजिएगा, तो यूरेनियम 235 में निम्न समस्थानिक की समृद्धता होती है। ब्रह्मांड में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो सभी जानते हैं हाइड्रोजन हो जाएगा, क्योंकि ब्रह्मांड में सबसे अधिक तो तारे ही हैं और तारों में हाइड्रोजन से अधिक होता है, सूर्य में भी। चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच के कोण को कहते हैं, तो सभी जानते हैं इसे चुंबकीय दिक्पात कोण कहते हैं। सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है, तो जो सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है गामा किरण की ही होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, यदि पृथ्वी पर वायुमंडल न हो तो दिन की अवधि होगी, तो दिन की अवधि क्या होगी? तो थोड़ा कम होगी, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, यदि किसी दर्पण को थीटा कोण से घुमाया जाए तो परिवर्तित किरण का घूर्णन होगा, तो उसका कितना होगा? टू थीटा होगा, ध्यान रखिएगा टू थीटा। नेक्स्ट देखते हैं, विद्युत धारा का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? इसका प्रयोग करते हैं आपको ध्यान रखेंगे एमीटर का। एक एंगस्ट्रम बराबर होता है तो एक एंगस्ट्रम बराबर होता है दस पर घात माइनस दस मीटर के, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, निम्नांकित में किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो जो सबसे अधिक होता है बैगनी का, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है, तो ऊष्मा का जो सर्वोत्तम चालक है कौन है? तो आपको हो जाएगा पारा। नेक्स्ट देखिए, खाना पकने का बर्तन बर्तन का होना चाहिए, यानी कैसा होना चाहिए? तो उच्च विशिष्ट ऊष्मा और उच्च चालकता वाला हो, होना चाहिए, ध्यान रखेंगे। सॉरी, देखिए खाना पकने का बर्तन का होना चाहिए, तो इसमें आपको ऑप्शन होगा, देखते हैं और दिया होगा, तो इसमें ध्यान देंगे, इसका ऑप्शन सही होगा उच्च विशिष्ट ऊष्मा और निम्न चालकता होनी चाहिए, ऑप्शन हो जाएगा सी। किसी गैस का आयतन प्रसार गुणांक हमेशा होता है, तो कैसा होता है? तो यह ऋणात्मक होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी का द्रव्यमान है, तो जो पृथ्वी का द्रव्यमान आपको है तो छः गुणे दस पर घात चौबीस किलोग्राम है, ऑप्शन हो जाएगा सी। भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है, तो भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल चौबीस घंटा होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, लिफ्ट की खोज किसने की थी? तो लिफ्ट की खोज करने वाले थे ओटिस। उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में ऊर्जा होती है, तो यह ऊर्जा होती है आपको स्थितिज और गतिज ऊर्जा दोनों होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, किसी ताप पर ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकंड होता है, तो किस ताप पर होता है? तो यह सिंपल है, जीरो डिग्री सेल्सियस पर ही होता है। पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? तो गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? घटता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जब बर्फ पिघलती है तो इसका तो इसका क्या होता है? तो आयतन घटता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है ऊर्जा की इकाई है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक, तो जो दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक क्या होता है? बढ़ता है। वेंचुरी मीटर से ज्ञात करते हैं, तो वेंचुरी मीटर से आपको ध्यान रखेंगे जल के प्रवाह की दर की गणना की जाती है। नेक्स्ट देखिए, एक लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर जा रहा है तो उसमें स्थित स्थित व्यक्ति का भार क्या होगा? तो उसमें व्यक्ति का भार क्या होगा? तो ध्यान देंगे अपरिवर्तित रहेगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब पंद्रह सेट नंबर देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं इसमें आपको पंद्रह सेट। तो रबर के संश्लेषण में निम्न में प्रयोग किया जाता है, तो क्या प्रयोग किया जाता है? तो आइसोप्रीन, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। सोने के आभूषण बनाते समय इनमें मिलाया जाता है, तो सभी जानते हैं कि इसमें आपको मिलाया जाता है तांबा, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, नायलॉन बनाने में प्रयुक्त कच्चा पदार्थ क्या होता है? तो इसमें होता है आपको एडिपिक अम्ल, ऑप्शन हो जाएगा बी। मोमबत्ती का जलना, मोमबत्ती का जलना कैसी है? तो यह रासायनिक परिवर्तन है, ऑप्शन हो जाएगा ये। नेक्स्ट देखिए, आतिशबाजी में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो आतिशबाजी में जो होता है हरा रंग बेरियम की उपस्थिति के कारण होता है, ध्यान रखिएगा। और स्ट्रांसियम के कारण होता है लाल चटक रंग, और एल्युमिनियम के कारण होता है आपको उजला। नेक्स्ट देखते हैं, कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? तो सभी जानते हैं कि ऊर्ध्वपातन विधि द्वारा। निम्न में कौन सी धातु सदैव मुक्त अवस्था में पाया जाता है? तो यह पाया जाता है, सभी जानते हैं, सोना। नेक्स्ट देखिए, पुराने तैल चित्रों के रंगों को फिर से उभारने का काम में आता है, तो क्या आता है? तो यह आता है आपको हाइड्रोजन परऑक्साइड, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन सा तत्व सभी रंगीन यौगिक बनाता है? तो जो सभी रंगीन यौगिक बनाता है क्रोमियम, ऑप्शन हो जाएगा ए। सबसे हल्का तत्व कौन है? तो सभी लोग जानते हैं कि हाइड्रोजन से हल्का कोई नहीं है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। सोना किस अम्ल में घुल जाता है? तो सोना जो होता है आपको अम्लराज में घुल जाता है। दिया सलाई में प्रयुक्त होता है, तो दिया सलाई में क्या प्रयुक्त होता है? तो लाल फास्फोरस, जो माचिस की तिल्ली पर लगा रहता है वो लाल फास्फोरस ही होता है। युद्ध में प्रयोग की जाने वाली गैस ल्यूसाइड बनाई जाती है, तो ल्यूसाइड जो बनाई जाती है आपको एसिटिलीन से बनाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, लार में पाया जाने वाला एंजाइम जो कि स्टार्च को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है, तो कौन सा एंजाइम है? तो माल्टेस है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पेट्रोल में विषैला मिश्रित पदार्थ क्या है? तो इसमें है आपको टेट्राएथिल लेड, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, शुष्क धुलाई के के काम आता है, तो शुष्क धुलाई के काम में आता है आपको बेंजीन, ऑप्शन हो जाएगा बी। दवा बनाने के काम में आता है, तो दवा बनाने के काम में क्या आता है? तो ऑप्शन हो जाएगा इसका ही बेंजोइक अम्ल, ऑप्शन ए। सबसे अधिक संख्या में किस तत्व के यौगिक हैं? तो जो सबसे अधिक संख्या में यौगिक हैं सभी जानते हैं कि यह तो कार्बन के हो जाएंगे, ऑप्शन हो जाएगा सी। हाइबर विधि से अमोनिया के निर्माण में निम्न उत्प्रेरक का प्रयोग लाया जाता है, तो यह लाया जाता है लोहा का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, नीला स्याही बनाने में प्रयोग किया जाता है, तो नीला स्याही बनाने में आपको फेरस सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। रेयॉन रेशे तैयार किए जाते हैं, तो जो रेयॉन रेशे हैं आपको तैयार किए जाते हैं किससे? सेलुलोज से, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, नाभिक का आकार है, तो नाभिक का कैसा आकार है? दस पर घात माइनस पंद्रह मीटर, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्न में अस्थायी कण है, तो अस्थायी कण है तो न्यूट्रॉन अस्थायी कण है, ऑप्शन हो जाएगा सी।
किसी परमाणु के गुण निर्भर करते हैं, तो किसी परमाणु के गुण निर्भर करते हैं, ध्यान रखिएगा इलेक्ट्रॉनिक संरचना पर, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, किसी विटामिन के जलीय विलयन का रंग गुलाबी होता है, तो किस विटामिन के जलीय, तो ये सभी जानते हैं कि विटामिन बी बारह, इसका रासायनिक नाम क्या होता है, तो साइनोकोबालामिन होता है, इसे ध्यान रखेंगे। सबसे हल्की धातु है, तो जो सबसे हल्की धातु है आपको लिथियम होती है और सबसे भारी होती है आपको ओस्मियम। नेक्स्ट देखते हैं, वसा विलेय होता है, तो जो वसा विलेय होता है किसमें वसा विलेय होता है, तो कार्बन टेट्राक्लोराइड में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, एस्पिरिन बनाई जाती है, तो एस्पिरिन जो बनाई जाती है थैलिक अम्ल से बनाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है, तो एस्पिरिन का जो रासायनिक नाम है एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। सबसे भारी धातु है, तो जो सबसे भारी धातु है ओस्मियम है। नेक्स्ट देखिए, स्ट्रेप्टोमाइसिन के खोजकर्ता हैं, तो स्ट्रेप्टोमाइसिन के खोजकर्ता कौन है, तो वॉक्समैन है, ऑप्शन हो जाएगा सी। और नेक्स्ट देखते हैं, जल का शुद्धिकरण किया जाता है, तो जो जल का शुद्धिकरण आपको किया जाता है, ध्यान देंगे क्लोरीन द्वारा किया जाता है, पीने योग्य। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है या ऋणीय तत्व कौन सा है, तो सबसे यह है आपको फ्लोरीन, ऑप्शन हो जाएगा डी। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला स्थित है, कहाँ स्थित है, तो पुणे स्थित है, महाराष्ट्र में। फ्रियॉन का रासायनिक नाम क्या है, तो फ्रियॉन का रासायनिक नाम जो होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। टेफ्लॉन किसका बहुलक है, तो टेफ्लॉन जो है आपको टेट्राफ्लोरोएथिलीन का है, ऑप्शन हो जाएगा सी। संश्लेषित रेशा क्या है, संश्लेषित रेशा रेयॉन है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, कांच पर लिखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है, तो यह अम्ल का प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो हाइड्रोजन क्लोराइड अम्ल का ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, समुद्री जल से नमक किस विधि द्वारा तैयार किया जाता है, तो यह तैयार किया जाता है आपको ध्यान रखेंगे वाष्पीकरण विधि द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको टेस्ट पेपर सोलह जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, तो निम्न में कौन सा सबसे अस्थायी तत्व है, तो कौन अस्थायी तत्व है, तो सीसा जो है सबसे अस्थायी तत्व है। अक्रिय गैस की खोज किसने की थी, तो अक्रिय गैस की खोज रैमजे ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, खाना को पकाते समय सर्वाधिक मात्रा में नष्ट होता है, तो सर्वाधिक मात्रा में जो नष्ट होता है विटामिन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं अब चौथा प्रश्न देखिए, तो पीले फास्फोरस को रखा जाता है, तो पीले फास्फोरस को रखा जाता है जल में क्योंकि इस तरह से जल जाएगा। कौन सी गैस चांदी की सतह को काला कर देती है, तो सभी लोग जानते हैं ozone gas O three. Next देखते हैं, यूरिया में नाइट्रोजन होती है तो यूरिया में जो नाइट्रोजन होती है ध्यान रखेंगे छियालीस परसेंट होती है और एन पी के का अनुपात होता है, एन होता है, यही नाइट्रोजन होता है यूरिया। एन पी का अनुपात होता है चार अनुपात दो अनुपात एक होता है, ध्यान रखेंगे एन पी के का अनुपात होता है क्योंकि ये प्रश्न पूछा गया है। मूंगफली के तेल के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त उत्प्रेरक है तो कौन सा है? तो निकेल होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, आतिशबाजी में लाल रंग किस किस मूलक का कारण होता है? तो यह मूलक का कारण होता है वो स्ट्रांशियम, ऑप्शन हो जाएगा बी। अम्लों व क्षारों की अभिक्रिया के फलस्वरूप बने पदार्थ को कहते हैं तो क्या कहते हैं? तो लवण कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, उदासीनीकरण क्रिया में, तो उदासीनीकरण क्रिया में क्या होता है? तो लवण एवं जल बनता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। सबसे शुद्धतम जल होता है तो सभी लोग जानते हैं कि यह वर्षा का जल होता है, इसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो सकता। शुद्ध जल होता है तो शुद्ध जल होता है क्या? तो उदासीन होता है। मलेरिया परजीवी को नष्ट करने में प्रयुक्त औषधि है तो प्रयुक्त औषधि क्या है? तो क्लोरोक्यून है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, किसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा सबसे अधिक होती है? तो सबसे अधिक होती है आपको ढलवा लोहा में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा निर्भर करती है तो किस पर निर्भर करती है? तो ताप पर, ऑप्शन हो जाएगा सी। कुकिंग गैस मिश्रण होता है तो कुकिंग गैस मिश्रण जो होता है आपको ध्यान रखेंगे ब्यूटेन और प्रोपेन का होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, सबसे कठोर पदार्थ है तो जो सबसे कठोर पदार्थ है आपको हीरा होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। ऑक्सीजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी है? तो ऑक्सीजन के समस्थानिक दो होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, धातु के तार में विद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? तो यह होता है आपको इलेक्ट्रॉन के कारण। जल सीसा का रासायनिक सूत्र होता है तो जल सीसा का रासायनिक सूत्र होता है आपको N A two S I O three, option हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, डायूरेटिक के नाभिक में होते हैं तो डायूरेटिक के नाभिक में क्या होते हैं? तो एक न्यूट्रॉन और एक प्रोटॉन होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। यूरेनियम के समस्थानिक होते हैं तो यूरेनियम के समस्थानिक जो होते हैं आपको ध्यान रखेंगे 238। हाइड्रोजन के समस्थानिक होते हैं तो सभी लोग जानते हैं कि इसके समस्थानिक तीन होते हैं, प्रोटियम, ड्यूट्रियम, ट्यूट्रियम। नेक्स्ट देखते हैं, अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो यह किए थे आपको हाइजेनबर्ग ने, ऑप्शन हो जाएगा बी। स्थिर ताप पर गैस का आयतन कम करने में उसका दाब क्या होता है? तो उसका दाब जो होता है ध्यान रखेंगे बढ़ जाता है, क्या होता है? बढ़ जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, परमाणु भट्टी में कौन सा ईंधन प्रयुक्त होता है? तो यह प्रयुक्त होता है आपको यूरेनियम, ऑप्शन हो जाएगा सी। भोपाल गैस दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो इसमें मिथाइल आइसोसाइनेट का हुआ था। यह हुआ था कब घटना? तो आप ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में, दो दिसंबर, ध्यान रखिएगा दो या तीन दिसंबर, कहीं तीन देता है कहीं दो, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं इसमें, देखिए तो वहीं आपको मिथाइल आइसोसाइनेट हो जाएगा, इसका ऑप्शन आपको ध्यान रखेंगे सी हो जाएगा। तो सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो सिंदूर का जो रासायनिक नाम है मर्क्यूरस सल्फाइड होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, रेडियो कार्बन डेटिंग से किसका निर्धारण होता है? तो इसका निर्धारण होता है जीवाश्म की आयु का, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य की किरणों का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म करता है? तो सोलर कुकर को गर्म करता है आपको इंफ्रारेड किरणें, ऑप्शन हो जाएगा ए। ताप के केल्विन स्केल में जल का क्वथनांक होता है, तो जल का जो क्वथनांक होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है, ध्यान रखेंगे तीन सौ तिहत्तर केल्विन। निम्न में कौन सबसे कठोरतम धातु है? तो सबसे कठोरतम धातु प्लेटिनम होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, निम्न हैलोजनों में सबसे अधिक अभिक्रियाशील है, तो कौन अभिक्रियाशील है? तो फ्लोरीन, ऑप्शन हो जाएगा ए। बॉक्साइट का रासायनिक नाम क्या है? तो बॉक्साइट का जो रासायनिक नाम है तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा आपको D, hydrate, hydrated aluminium oxide, option हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो मोनाजाइट जो अयस्क है आपको थोरियम का, और विश्व में सबसे ज़्यादा थोरियम पाया जाता है केरल में, भारत के। कौन सी अधातु कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो यह पाई जाती है आपको ब्रोमीन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, रेडियम प्राप्त किया जाता है, तो जो रेडियम प्राप्त किया जाता है पिच ब्लेंडे से, यू थ्री ओ एट होता है इसका सूत्र, ध्यान रखिएगा पिच ब्लेंडे का। निम्न में किसका प्रयोग दर्पण को चमक देने के लिए होता है? तो जो चमक देने के लिए होता है सिल्वर नाइट्रेट का घोल का, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। सबसे आघातवर्धनीय धातु है, तो ये तो सभी लोग जानते हैं कि सोना होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट सेट देखते हैं, देखिए अब इसमें आ गया आपको टेस्ट पेपर सत्रह जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, तो पानी का भारीपन किस विलेय के कारण होता है? तो यह होता है आपको कैल्शियम के, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्न में किससे टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहती है? तो यह लेपित रहती है आपको फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, सोडियम धातु को डुबाकर रखा जाता है, तो सोडियम धातु को डुबाकर रखा जाता है किसमें? किरोसिन में, ऑप्शन हो जाएगा डी। यूरिया का रासायनिक नाम क्या है? तो यूरिया का जो रासायनिक नाम है कार्बामाइड होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, वह तत्व जो ऑक्सीजन से प्रतिक्रिया नहीं करता कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो आयोडीन कहलाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। रेयॉन, नायलॉन तथा पॉलिस्टर एक रेशा है, तो कैसा रेशा है? तो इसमें संश्लिष्ट रेशा हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मरकरी को किस धातु के पात्र में रखा जा सकता है? या रखा जा सकता है लोहा के, ऑप्शन हो जाएगा सी। निम्न में कौन जल से हल्का होता है? तो जल से जो हल्का होता है सोडियम, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, सामान्य ट्यूबलाइट में कौन सी गैस होती है? तो सामान्य ट्यूबलाइट में जो होती है आर्गन के साथ मरकरी वेपर होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, क्वार्ट्ज किससे बनता है? क्वार्ट्ज जो है आपको ध्यान रखेंगे कैल्शियम सिलिकेट से बनता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। सोने के आभूषण बनाने में किस धातु को मिश्रित किया जाता है? तो सभी लोग जानते हैं कि यह तांबा को मिश्रित किया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको जो दिया होगा इसमें ध्यान रखेंगे, इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको कॉपर डी। पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार किसने किया था? इसका किए थे आपको जोसेफ स्पीडन ने, दिया होगा ऑप्शन देखते हैं, ध्यान रखिएगा पोर्टलैंड सीमेंट का हो जाएगा आपको जोसेफ स्पीडन, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। सबसे भारी धातु है, तो जो सबसे भारी धातु है आपको ओस्मियम है, ऑप्शन हो जाएगा बी। और सबसे हल्की धातु लिथियम है, ध्यान रखेंगे। प्याज और लहसुन में गंध किसके कारण से होता है? तो सभी जानते हैं कि यह पोटेशियम होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो हाइड्रोकार्बन का जो प्राकृतिक स्रोत है कच्चा तेल होता है। किस गैस का प्रयोग सिगरेट लाइटर में होता है? तो यह होता है आपको ब्यूटेन का। सिरका किसका जलीय विलयन है? तो सिरका जो जलीय विलयन है ध्यान रखेंगे यह एसिटिक अम्ल का है, एसिटिक अम्ल का, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, पनीर निम्न में किसका उदाहरण है? तो पनीर जो उदाहरण है जेल का उदाहरण है, ऑप्शन हो जाएगा ए। सिरका का रासायनिक नाम क्या है? तो सिरका का रासायनिक नाम ध्यान रखिएगा एथेनोइक एसिड होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, पेट्रोल एक मिश्रण है, तो पेट्रोल एक मिश्रण है किसका? तो पेट्रोल एल्केन का एक मिश्रण है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पॉलीथीन प्राप्त होता है, तो पॉलीथीन जो प्राप्त होता है आपको एथिलीन के बहुलीकरण से, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, किस संश्लेषित रेशा को कृत्रिम सिल्क के नाम से जाना जाता है? तो यह कृत्रिम सिल्क रेयॉन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नायलॉन है, तो नायलॉन क्या है? तो पॉलीएमाइड, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, कार्बन का क्रिस्टलीय रूप होता है, तो जो कार्बन का क्रिस्टलीय रूप होता है हीरा होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, कांच किसका मिश्रण होता है? तो जो कांच मिश्रण होता है देखेंगे किसका मिश्रण होता है, तो बालू और सिलिकेट का मिश्रण होता है, बालू और सिलिकेट का मिश्रण होता है, ऑप्शन सी। डायनामाइट में मुख्य रूप से पाया जाता है, तो डायनामाइट में पाया जाता है आपको नाइट्रोग्लिसरीन, तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा आपको सी, नाइट्रोग्लिसरीन। किस अम्ल में ऑक्सीजन नहीं होता है? तो किस अम्ल में ऑक्सीजन नहीं होता है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में ऑक्सीजन नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए, शौचालय में उपयोग किए जाने वाले दुर्गंधनाशकों में होता है, तो दुर्गंधनाशकों में क्या होता है? तो बेंजीन होता है, ध्यान रखेंगे। बिल्डिंग में इस्तेमाल की जाने वाली गैसों में क्या होता है? तो इसमें होता है आपको ध्यान रखेंगे ऑक्सीजन और एसिटिलीन, सभी जानते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। पृथ्वी की भूपर्पटी में निम्न में कौन सा तत्व सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? देखिए भूपर्पटी में लिखा है, इस बात को ध्यान रखिएगा, भूपर्पटी में, तो भूपर्पटी में कौन हो जाएगा? ऑक्सीजन हो जाएगा। और अग्निशामक से निकलती है, तो अग्निशामक से निकलती है आपको कार्बन मोनोऑक्साइड गैस, ध्यान देंगे, अग्निशामक से निकलती है तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, ध्यान रखिएगा कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू। सी ओ टू क्या होता है? जब वहाँ छोड़ा जाता है तो वहाँ से ऑक्सीजन को हटा देता है, जिससे आग क्या हो जाती है? बुझ जाती है, ध्यान रखेंगे सी ओ टू। रबर को मजबूत और उछाल लायक बनाने के लिए इसमें क्या मिलाया जाता है? तो इसमें मिलाया जाता है आपको सल्फर, ध्यान रखेंगे इसमें सल्फर मिलाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। कच्चा एल्युमिनियम किस नाम से जाना जाता है? तो जो कच्चा एल्युमिनियम है पायराइट के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी, ध्यान रखेंगे कच्चा एल्युमिनियम को पायराइट। आवर्त सारणी में डब्लू अक्षर किस तत्व को दर्शाता है? तो यह दर्शाता है आपको टंगस्टन को, और इसका गलनांक कितना होता है? तो 3300 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है इसका गलनांक। कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी मात्रा वायुमंडल में रहती है? तो वायुमंडल में आपको रहती है, ध्यान रखेंगे जीरो पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत, ऑप्शन हो जाएगा बी। परमाणु का द्रव्यमान व्यक्त किया जाता है, तो सभी लोग जानते हैं कि ए एम यू में व्यक्त किया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट देखते हैं, देखिए अब सेट नंबर 18 जो कि इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट देखते हैं, तो यूरेनियम 238 में न्यूट्रॉनों की संख्या होती है, तो न्यूट्रॉनों की संख्या कितना होता है? 146, ध्यान रखेंगे इसमें से घटा देंगे बानवे को तो आ जाएगा 146। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के लिए हानिकारक विकिरण है, तो मनुष्य के लिए जो हानिकारक विकिरण है पराबैंगनी किरणें हैं। पेट्रोलियम किसका जटिल मिश्रण होता है? तो यह जटिल मिश्रण होता है प्रोपेन और ब्यूटेन का, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार किसने किया था? तो किए थे सभी जानते हैं सी बी देसाई ने, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, साबुन के साथ तत्परता से झाग न बनाने वाला जल है, तो वह जल कौन सा है? तो कठोर जल हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन सी गैस का ऊष्मांक सर्वोच्च होता है? तो जो सर्वोच्च ऊष्मांक होता है ब्यूटेन का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, किस अम्ल का उपयोग सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है? तो यह किया जाता है आपको सल्फ्यूरिक अम्ल का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, अम्ल वर्षा किनके पर्यावरण प्रदूषण से बनता है? तो अम्ल वर्षा सभी जानते हैं कि नाइट्रस ऑक्साइड एवं सल्फर डाइऑक्साइड, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। और अम्ल अम्ल वर्षा सबसे अधिक कहाँ होता है? तो नॉर्वे में होता है। और अम्ल वर्षा से जो ताजमहल की सुंदरता है यानी चमकता है वह कम होती दिखाई दे रही है। नेक्स्ट देखिए, जल की संशुद्धि में कौन सा रसायन प्रयुक्त होता है? तो यह रसायन प्रयोग होने वाला पोटेशियम परमैंगनेट, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, हवा का वाष्प घनत्व होता है तो यह होता है आपको चौदह पॉइंट चार। पानी और चौक खड़िया के मिश्रण को पृथक किया जा सकता है तो किसके माध्यम से? तो अवसाधन विधि से पृथक किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, माइका क्या है? तो माइका क्या है ध्यान रखेंगे, तो विद्युत का कुचालक होता है माइका। नेक्स्ट देखिए, शुद्ध जल का क्वथनांक फारेनहाइट स्केल पर क्या होगा? तो शुद्ध जल का जो क्वथनांक होता है 212 डिग्री फारेनहाइट होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, सोडा वाटर बनाने के लिए प्रयोग में होने वाली गैस है, तो वो होने वाली गैस कौन सी है? तो सी ओ टू, ऑप्शन हो जाएगा बी। ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र है, तो ग्लूकोज का जो रासायनिक सूत्र होता है ध्यान रखेंगे C six H twelve O six होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा B, C six H twelve O six. Next देखिए, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? तो नाभिकीय विखंडन में आपको ट्रिगर न्यूट्रॉन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। बहुलक नायलॉन का पहली बार विकास तथा बाजारीकरण किया गया था, तो कहाँ किया गया था? तो ध्यान रखेंगे न्यूयॉर्क में, ऑप्शन हो जाएगा। देखिए नायलॉन जो नाम पड़ा है न्यूयॉर्क के नाम पर ही पड़ा है। इसमें इसको बनाने में न्यूयॉर्क और लंदन के वैज्ञानिकों ने काम किया था, इसीलिए न्यूयॉर्क प्लस लंदन मिला के बना है नायलॉन। नेक्स्ट देखते हैं, सभी भारी रेडियो सक्रिय तत्व अंतिम रूप से परिवर्तित होते हैं, तो किसमें परिवर्तित होते हैं? तो सभी जानते हैं सीसा में। रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में प्रयोग किया जाता है, तो यह प्रयोग किया जाता है आपको कैरामल का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है, तो आधुनिक आवर्त सारणी ध्यान रखेंगे परमाणु क्रमांक पर आधारित है, ऑप्शन हो जाएगा सी। एनटीपी पर किसी गैस के एक मोल का आयतन होता है तो कितना होता है? तो सभी जानते हैं इसका जो पढ़ते होंगे, तो बाईस दशमलव चार लीटर, ऑप्शन हो जाएगा डी। अपमार्जक है तो अपमार्जक आपको शोधक अभिकर्ता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, आरडीएक्स का पूर्ण रूप क्या होता है? तो आरडीएक्स का जो पूर्ण रूप होता है रिसर्च डेवलप एक्सप्लोसिव होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए कौन सा कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? तो ध्यान रखेंगे कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है, तो उसमें होता है पॉलीकार्बोनेट्स, ऑप्शन हो जाएगा डी। पानी में फिटकिरी मिलाई जाती है, तो जो पानी में फिटकिरी मिलाई जाती है बैक्टीरिया को मारने के लिए, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रयोगशाला में यूरिया का संश्लेषण सर्वप्रथम किसने किया था? तो ये तो बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, बोहलर। मिथेनॉल किस नाम से जाना जाता है? तो यह जाना जाता है आपको, ध्यान रखेंगे, वुड एल्कोहल के नाम से, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, डीडीटी का पूर्ण रूप क्या है? तो डीडीटी का पूर्ण रूप है आपको डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, गैसोहॉल गैसोलीन किसका मिश्रण है? तो यह मिश्रण है आपको इथाइल एल्कोहल का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है, तो पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है यूरेनियम डेटिंग से, ऑप्शन हो जाएगा ए। और पृथ्वी की आयु इससे ज्ञात करके कितना बताया गया है? तो 460 करोड़ वर्ष बताया गया है। और चंद्रमा की भी आयु 460 करोड़ वर्ष ही है। नेक्स्ट देखिए, रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है, तो रेडियोधर्मी पदार्थ करता है बीटा किरण, अल्फा कण और गामा किरण, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक कहलाता है, तो रेडियो सक्रिय समस्थानिक कहलाता है आपको ट्राइटियम, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? तो यह त्यागने की प्रवृत्ति ऑक्सीकरण। इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? तो ऑक्सीकरण कहलाती है, और ग्रहण करने की अवकरण। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति कहलाती है, तो देखिए यहाँ दे दिया, तो अवकरण हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, पीएच का मान निर्धारण किसने किया था? तो ये सभी जानते हैं कि सोरेनसन ने किया था, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको टेस्ट पेपर 19। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो प्रोटीन का संश्लेषण होता है, तो प्रोटीन का संश्लेषण राइबोसोम पर होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध है, तो माइटोकॉन्ड्रिया का जो संबंध है श्वसन से, और इसका नामकरण किसने किया था? तो सी बेंडा ने किया था। नेक्स्ट देखिए, कोशिका के अंदर ऊर्जा का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो यह होता है आपको माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा डी। पदार्थ कोशिका में डीएनए होता है, तो डीएनए क्या होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में, हरित लवक में और केंद्रक में, सभी में डीएनए होता है। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? तो लसिका कोशिकाएं बनती है दीर्घ अस्थि में, ऑप्शन हो जाएगा बी। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो सभी जानते हैं कि स्लाइडेन एवं स्वान ने किया था, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको स्लाइडेन एवं स्वान, ऑप्शन सी। अर्धसूत्री विभाजन पाया जाता है, तो अर्धसूत्री जो विभाजन होता है आपको ध्यान रखेंगे तरुण पुष्प कलिकाओं में पाया जाता है, तरुण पुष्प कलिकाओं में, ऑप्शन डी। एटीपी का निर्माण होता है, तो एटीपी का जो निर्माण होता है माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी।
किस दूध में लैक्टोज शर्करा का प्रतिशत अधिक होता है? तो अधिक प्रतिशत होता है आपको बकरी के दूध में, गाय के दूध में, स्त्री के दूध में, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रोफोबिया रोग होता है, तो हाइड्रोफोबिया रोग जो होता है विषाणु द्वारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। सबसे ज़्यादा दिन तक जीवित रहने वाला पक्षी है, तो सबसे ज़्यादा दिन तक ऑस्ट्रिच होता है, शुतुरमुर्ग, ध्यान रखेंगे, और इसका ही सबसे बड़ा अंडा होता है। चमगादड़ किस वर्ग का प्राणी है? चमगादड़ जो आपको ध्यान रखेंगे मैमेलिया का प्राणी है, जो कि स्तनधारी के अंतर्गत ही आता है, ध्यान रखेंगे। एथलीट फुट बीमारी होती है, तो एथलीट फुट बीमारी फफूंद से होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, लीची का खाया जाने वाला भाग होता है, तो एरिल होता है, ध्यान रखेंगे। देखते हैं क्या ऑप्शन दिया है, तो ध्यान रखेंगे इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको ए एरिल। लैंगरहैंस की दीपिका पाए जाते हैं, तो लैंगरहैंस की दीपिका पाए जाते हैं पैंक्रियाज ग्रंथि में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज करने वाले प्रथम वैज्ञानिक थे, तो सभी जानते हैं विलियम हार्वे ने किया था। विषाणु की खोज किसने की थी? तो इवानोव्स्की ने की थी, सभी जानते हैं, इवानोव्स्की हो जाएगा। कुत्ते के काटने पर वायरस के द्वारा जो रोग उत्पन्न होता है वह कहलाता है, क्या कहलाता है? हाइड्रोफोबिया होता है, हाइड्रोफोबिया। जीवाणु की खोज किसने की थी? तो जीवाणु की जो खोज की थी आप ध्यान रखेंगे ल्यूमेन हॉक ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा डी। शकरकंद में भोजन संग्रहित होता है, शकरकंद में भोजन कहाँ संग्रहित होता है? तो जड़ों में होता है। हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है? तो यह होता है आपको प्रकंद, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, लिम्फोसाइट रक्षा करती है, तो लिम्फोसाइट जो रक्षा करती है आपको रोगाणुओं से, ऑप्शन हो जाएगा बी। आपातकालीन ग्रंथि है, तो आपातकालीन ग्रंथि हो जाएगा एड्रीनल ग्रंथि। नेक्स्ट देखिए, पेलाग्रा रोग किस पोषक पदार्थ की लगातार कमी से होता है? तो पेलाग्रा रोग होता है आपको नियासिन की कमी से, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर में मास्टर ग्रंथि कहलाती है, तो मानव शरीर में मास्टर ग्रंथि पिट्यूटरी ग्रंथि कहलाती है। नेक्स्ट देखिए, रक्त कब्रगाह किसे कहा जाता है? कब्रगाह, तो यह सभी जानते हैं कि यह प्लीहा को कहा जाता है क्योंकि उसमें उसकी मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट देखिए, कौन सा खनिज लवण शरीर में बहुतायत मात्रा में पाया जाता है? तो यह पाया जाने वाला है आपको कैल्शियम, ऑप्शन हो जाएगा बी। लड़का पैदा होगा जब, जब कब पैदा होगा? तो एक्स वाई गुणसूत्र होंगे तब। देखिए, महिला जो होती है हमेशा एक्स एक्स छोड़ती है, पुरुष हमेशा जो छोड़ता है आपको एक्स वाई छोड़ता है। तो महिला जब छोड़ेगी तो एक्स ही छोड़ेगी और पुरुष यदि एक्स छोड़ता है तो लड़की होगी, ध्यान रखेंगे। महिला फिर यदि एक्स छोड़ती है, पुरुष वाई छोड़ता है तो क्या होगा? लड़का होगा। तो इसीलिए होता है कि गुणसूत्र जो होता है पिता के गुणसूत्र पर निर्धारित होता है।
स्तनधारियों में मुख्य उत्सर्जी पदार्थ होता है तो क्या होता है? तो यूरिया होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। श्वसन दर सबसे कम होती है तो श्वसन दर जो सबसे कम होती है निद्रा में खराटे भरते समय, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? तो न्यूक्लियस की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा सी। अंतर्राष्ट्रीय जैविक कृषि फर्म संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है कहाँ, आपको ध्यान रखेंगे लंदन में स्थित है अंतर्राष्ट्रीय जैविक कृषि फार्म लंदन में। नेक्स्ट देखते हैं, भारत का केंद्रीय, नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो केंद्रीय जो औषधि अनुसंधान संस्थान है आपको लखनऊ में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे हंड्रेड परसेंट आप ध्यान रखेंगे। फेफड़ों में रक्त पहुंचाने वाला अंग है तो फेफड़ों में जो रक्त अंग पहुंचाता है दाया अलिंद होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, रक्त का कौन सा कण जीवाणु से रक्षा करता है? यह रक्षा करता है कौन आपको? श्वेत रक्त कण, इसे डब्ल्यू बी सी कहा जाता है, ठीक है। वायुमंडल में भारी गैस कौन सा होता है? तो वायुमंडल में जो भारी गैस होता है सभी जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड ही होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो यह पीयूष ग्रंथि है और इसका वजन कितना होता है? तो जीरो दशमलव छः ग्राम होता है, ध्यान रखिएगा, कई एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट देखते हैं, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? तो स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है अंठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फारेनहाइट। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर को कितने निकोटीन, निकोटिनिक अम्ल की प्रतिदिन आवश्यकता होती है? तो आवश्यकता होती है आपको पंद्रह ग्राम, ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट देखिए, अब देखते हैं टेस्ट पेपर बीस जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, तो गाय के दूध में किसके कारण पीलापन होता है? तो हल्का पीलापन होता है, तो यह होता है आपको कैरोटीन के कारण, ऑप्शन हो जाएगा बी। एच आई वी की खोज किस खोज की थी? तो एच आई वी की खोज किसने की थी? तो लूक मॉन्टेनियर ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, पौधों में वाष्पोत्सर्जन दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है आपको पोटोमीटर का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, मानव त्वचा में पाया जाने वाला वर्णक है, तो इसमें कौन सा होता है? मेलानिन होता है। यह क्या होता है? यदि मानव शरीर में मेलानिन की मात्रा अधिक होगी तो व्यक्ति काला होगा और कम होगी तो गोरा होगा। धूप में रहने से अधिक होती है और छांव में रहने से कम होता है, तो कम होगा तो गोरा। देखिए स्त्रियां जब मायके जाती हैं, ध्यान रखेंगे, मायके से ससुराल, तो वह छांव में रहती हैं तो क्या हो जाती हैं? गोरी हो जाती हैं, हल्का मतलब अंतर हो जाता है, तो मेलानिन की मात्रा हल्का घटने लगता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। डायलिसिस मशीन का आविष्कार किसने किया था? तो डायलिसिस मशीन का कोल्फ ने किए थे, ऑप्शन हो जाएगा बी।
नेक्स्ट देखते हैं, कोशिका विभाजन के समय स्पष्ट दिखाई देते हैं, क्या दिखाई देते हैं? गुणसूत्र, ऑप्शन हो जाएगा बी। जार्विक शास्त्र क्या है? जार्विक सात क्या है? तो कृत्रिम हृदय होगा, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको कृत्रिम हृदय। विश्व वन्य जीव कोष की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी जो स्थापना की गई थी ध्यान रखेंगे 1973 में की गई थी। और इसका शुभंकर क्या है? तो लाल पांडा है, ध्यान रखिएगा लाल पांडा इसका शुभंकर है। नेक्स्ट देखते हैं, डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का प्रयोग किया जाता है? तो डबल रोटी के निर्माण में आपको सैक्रोमाइसिस का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। एचआईवी में सर्वाधिक नष्ट करता है, तो एचआईवी में जो सर्वाधिक नष्ट करता है ध्यान रखेंगे टी कोशिकाओं को नष्ट करता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, दोहरा निषेचन होता है, तो जो दोहरा निषेचन होगा आवृत बीजी पौधों में, ऑप्शन हो जाएगा बी। जीव द्रव्य की खोज किसने की थी? तो जीव द्रव्य की जो खोज है ह्यूगो वान मोल ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है, तो विश्व जो मलेरिया दिवस है मनाया जाता है ध्यान रखेंगे, तो यह मनाया जाता है कब? तो 25 अप्रैल को। और मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है कब? तो 2025 तक रखा गया है भारत सरकार द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं, भोजपत्र किस पेड़ की छाल से प्राप्त होता है? तो भोजपत्र होता है बिटुला के छाल से। किससे होता है? छाल से होता है। म्यूटेशनवाद के जनक हैं, तो म्यूटेशनवाद के जनक कौन है? तो ह्यूगो डी ब्रिज है म्यूटेशनवाद, ऑप्शन हो जाएगा डी। पादप शरीर क्रिया विज्ञान का पिता किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है आपको किसे? तो स्टीफेन हेल्स को कहा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। अस्थि में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो अस्थि में जो प्रोटीन पाया जाता है ओसिन पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, कवक विज्ञान के जनक हैं, तो जो कवक विज्ञान के जनक हैं माइकेली हैं, और जनक माइकेली हैं इसीलिए इसे कवक विज्ञान को माइकोलॉजी कहा जाता है। माइकोलॉजी में इसका कवक का अध्ययन किया जाता है। और सवाल का सफाई फाइकोलॉजी में। चने द्वारा पानी के अवशोषित होने की प्रक्रिया क्या है? तो यह आपको अंतःपरासरण है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, शुगर बेबी किसकी प्रजाति है? तो शुगर बेबी जो है आपको ध्यान रखेंगे तरबूज की प्रजाति है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, अम्ल वर्षा का मुख्य अवयव है, तो अम्ल वर्षा जो है सल्फर डाइऑक्साइड का मुख्य अवयव है। अधिक विकिरण के संपर्क में आने से रोग होता है, तो यह होता है आपको कैंसर होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, चर्म रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? चर्म रोग जो होता है आप ध्यान रखेंगे विटामिन बी सिक्स की कमी से होता है, और विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? तो पायराडॉक्सिन है, आप इसे ध्यान रखेंगे। कौन सी बीमारी प्रदूषण के कारण होती है या बढ़ जाती है? तो आपको ध्यान रखेंगे ब्रोंकाइटिस बीमारी होती है। कौन सी? प्रदूषण के कारण होती है। कृत्रिम गर्भाधान के लिए सांड के वीर्य को किसमें सुरक्षित रखा जाता है? तो यह द्रव नाइट्रोजन में रखा जाता है। ऑप्शन हो जाएगा आपको सी, द्रव नाइट्रोजन में। कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? तो यह आपको होता है टीबी। ध्यान रखेंगे, टीबी जो होता है बैक्टीरिया के कारण ही होता है। नेक्स्ट देखते हैं, अब आपको नेक्स्ट देखिए, समसूत्री विभाजन होता है। तो जो समसूत्री विभाजन होता है जड़ की शीर्ष कोशिकाओं में होता है। ऑप्शन हो जाएगा बी। सरीसृप वर्ग के अध्ययन कहलाता है, तो सरीसृप वर्ग का अध्ययन कहलाता है हर्पेटोलॉजी। ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, लीवर में भविष्य के लिए कौन सा विटामिन भंडारित होता है? तो यह भंडारित होता है कौन? तो विटामिन ए होता है। ऑप्शन हो जाएगा ए। ध्यान रखिएगा कि लीवर में भंडारित होता है। सबसे कम जल की आवश्यकता किसे होती है? तो यह सबसे जल की आवश्यकता सबसे कम किसको होती है? खजूर को होती है। ऑप्शन हो जाएगा सी। और सबसे अधिक किसको होती है? तो यूकेलिप्टस को होती है। उसे पर्यावरण का क्रिमिनल कहा जाता है यूकेलिप्टस को। कौन सा प्रोटीन जल में घुलनशील है? तो वह है आपको एल्ब्यूमिन। ऑप्शन हो जाएगा ए। नेत्रदान में नेत्र के किस भाग का दान किया जाता है? तो यह दान किया जाता है कॉर्निया का। ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो कोबाल्ट जो पाया जाने वाला है साइनोकोबाल्मिन में कोबाल्ट पाया जाता है। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको विटामिन बी बारह। इसका रासायनिक नाम क्या होता है? साइनोकोबाल्मिन। तो कोबाल, बाल से, बाल से क्या हो जाएगा? कोबाल्ट। हृदय की गति को जांच किस यंत्र द्वारा की जाती है? तो यह की जाती है आपको कार्डियोग्राम द्वारा। ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, कपास प्राप्त होता है, तो जो कपास प्राप्त होता है ध्यान रखेंगे बीज से प्राप्त होता है। ऑप्शन हो जाएगा बी। शुक्राणु का निर्माण कहाँ होता है? तो शुक्राणु का जो निर्माण होता है वृषण में होता है। ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, शरीर की सूक्ष्मतम इकाई क्या है? तो जो शरीर की सूक्ष्मतम इकाई है कोशिका होती है। ऑप्शन हो जाएगा बी। अंडे के किस भाग में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है? तो होती है आपको योक में। प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक किस में होती है? योक में होती है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, मनुष्य को सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है, तो सर्वाधिक जो ऊर्जा प्राप्त होती है कार्बोहाइड्रेट से होती है, और प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है तो वसा से। शरीर में वसा का संग्रहण मुख्यतः होता है, तो शरीर में जो वसा का संग्रहण होता है सभी जानते हैं चर्बी में होता है। ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, अब देखते हैं टेस्ट पेपर इक्कीस। नेक्स्ट देखते हैं, तो पुष्प किसका रूपांतरण है? तो पुष्प जो रूपांतरण है प्रांकुर का, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। किस रोग का पता लगाने के लिए कि, किसी रोग का पता लगाने के लिए एलिसा परीक्षण किया जाता है? तो यह किया जाता है आपको एड्स के लिए, ध्यान रखेंगे एड्स के लिए किया जाता है। ऑप्शन हो जाएगा सी। पुष्पों के खिलने एवं बंद होने की क्रिया कहलाती है, तो यह कहलाती है क्या? तो अनुकुंचन। ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, दाढ़ी मूछों का निकलना किस हार्मोन से संबंधित है? तो ये हार्मोन आपको ध्यान रखेंगे टेस्टोस्टेरोन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। लकवा किस विटामिन की कमी के कारण हो जाता है? तो जो लकवा होता है ध्यान रखिएगा ये होता है विटामिन बी सेवन की कमी के कारण, ऑप्शन हो जाएगा सी। किस विटामिन की कमी के कारण बाल सफ़ेद हो जाते हैं? तो बाल जो सफ़ेद होना आपको विटामिन बी थ्री पेंटोथेनिक अम्ल भी होता है, ध्यान रखिएगा। इसको बी थ्री को ध्यान रखिएगा, नियासिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नियासिन, ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, लाल रक्तकण उत्पन्न होता है, तो जो लाल रक्तकण उत्पन्न होता है अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में होता है। लाइसोसोम की खोज की थी, तो लाइसोसोम की जो खोज की थी डी डुबे ने की थी। नेक्स्ट देखिए, मक्का पौधों में परागण होता है, तो मक्का जो पौधों में परागण होता है ध्यान रखिएगा वायु द्वारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। कैरोटीन मुख्य भाग है, तो कैरोटीन जो मुख्य भाग है विटामिन ए का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, कोशिका विभाजन में सहायक है, तो कोशिका विभाजन में सहायक है सेंट्रोसोम, ऑप्शन हो जाएगा ए। पाचक में सहायक है, तो पाचक में जो सहायक है ध्यान रखिएगा तो पित्तरस, जठर रस और अग्न्याशयिक रस सभी सहायक है, तो इस तरह से ऑप्शन इसका हो जाएगा डी। शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो शरीर के जो यकृत होता है उसमें पित्त का निर्माण होता है। लिपिड है, तो लिपिड क्या है? तो यह एस्टर होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, कैंसर के इलाज में किस ड्रग का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें किया जाता है आपको इंटरफेरॉन का, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, लेजर की खोज किसने की थी? तो जो लेजर की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे टी एच माइमाह ने किए थे, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। किडनी का प्रत्यारोपण सर्वप्रथम किसने किया था? तो किडनी का प्रत्यारोपण जो किया गया था ध्यान रखिएगा जोसेफ मूरे ने किया था। किसने? जोसेफ मूरे ने, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं इसे, ज़्यादा बड़ा है। ईईजी का आविष्कार किसने किया था? तो ईईजी का आविष्कार किए थे हॉसबर्गर, ऑप्शन हो जाएगा ए। भारत में सर्वप्रथम किस वर्ष एड्स की पहचान की गई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 1986 में कई बार प्रश्न पूछ दिया गया है, इसे ध्यान रखेंगे, 1986 में। भारत में चेचक का उन्मूलन कब हुआ? तो भारत में जो चेचक का उन्मूलन हुआ आपको ध्यान रखेंगे 1975 में हुआ, ऑप्शन हो जाएगा सी। फ्लू किसके द्वारा होता है? तो फ्लू जो होता है आपको ध्यान रखेंगे विषाणु द्वारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, तो यह भाग होता है आपको सेरिब्रम, ऑप्शन हो जाएगा ए, इसको प्रमस्तिष्क भी बोलते हैं। मांस अंडा यानी मांस अंडा दूध प्रमुख स्रोत हैं, किसका स्रोत है? तो यह प्रोटीन का स्रोत है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के शरीर में पसलियों की संख्या होती है, तो पसलियों की संख्या होती है चौबीस, ऑप्शन हो जाएगा बी। विश्व वन दिवस मनाया जाता है, तो वन दिवस मनाया जाता है आपको इक्कीस मार्च को, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, ल्यूकेमिया किसके कारण होता है? तो ल्यूकेमिया जो होता है आपको एस आर नब्बे के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। ल्यूकेमिया किसके कारण होता है? तो एस आर नब्बे के कारण होता है। हृदय रोगियों को ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, क्या नहीं लेना चाहिए? तो वसा जो है ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो विकसित होने वाले हैं आपको बीस दांत, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, इंसुलिन प्राप्त होता है, तो जो इंसुलिन प्राप्त होता है किससे प्राप्त होता है? तो डलिया की जड़ों से, डहेलिया होगा, यहाँ डलिया लिख दिया है, होता है ड हेलिया की जड़ों से होता है, ठीक है, डहेलिया के जड़ों से, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? तो निषेचन की जो क्रिया होती है अंडवाहिनी में होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। मानव के शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में तत्व है तो कौन है? तो ऑक्सीजन है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, जब कोई व्यक्ति सोता है तो उसका रक्तचाप क्या होता है? स्वाभाविक बात है, घट जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा पाई जाती है, तो यूरिया की जो अधिकतम मात्रा मूत्र में पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। कपास के रेशे मिलते हैं, तो कपास के जो रेशे मिलते हैं बीज से मिलते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, कौन सा विटामिन अंडे में बिल्कुल नहीं पाया जाता? तो अंडे में जो नहीं पाया जाने वाला है विटामिन सी नहीं पाया जाता है। मानव मूत्र में समानता किस विटामिन का उत्सर्जन होता है? तो इसमें होता है आपको विटामिन सी का, देखते हैं तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी, विटामिन सी। पेप्सिन बदल देता है, तो पेप्सिन जो बदल देता है प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में, ऑप्शन हो जाएगा बी। दूध में उपस्थित प्रोटीन है, तो दूध में जो उपस्थित प्रोटीन है कौन है? ध्यान रखिएगा, इसमें होता है आपको कैसीन, ऑप्शन हो जाएगा बी। जहरीले पदार्थों को कहा जाता है, तो जहरीले पदार्थों को टॉक्सिन कहा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, सिल्क उद्योग संबंधित है, तो जो सिल्क उद्योग संबंधित है ध्यान रखेंगे तो यह सेरीकल्चर से संबंधित है, ध्यान रखिएगा सेरीकल्चर से। और कोशिका में ऊर्जा संचित रहती है, तो कोशिका में जो ऊर्जा संचित रहती है एटीपी के रूप में रहती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। एपीकल्चर मधुमक्खी पालन, ओलेरीकल्चर सब्जियों से संबंधित है और सिल्वीकल्चर वन संवर्धन से संबंधित है, इसे भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं आपको टेस्ट पेपर बाईस जो कि इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो आरएनए का मुख्य कार्य क्या है? तो इसमें है आपको प्रोटीन का संश्लेषण, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, मस्तिष्क ज्वर किस जीव के कारण होता है? तो वह सभी जानते हैं कि यह जीवाणु के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा B. One enzyme one enzyme, one gene, one enzyme का विचार किसने दिया था? तो यह दिए थे आपको ध्यान रखिएगा बीडल एवं टेटम ने, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी, बीडल एवं टेटम ने one gene one enzyme Beadle एवं टेटम ने प्रतिपादन किया था। घेंघा यानी ग्वाइटर किस ग्रंथि के बढ़ने के कारण होता है? तो यह होता है आपको थायराइड ग्रंथि, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, जिस पौधे में फूल या बीज नहीं बनते हैं उसे कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? तो क्रिप्टोगेम्स कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा सी। हेपेरिन का निर्माण हो, हो, द्वारा होता है, तो हेपेरिन का निर्माण जो होता है रक्त कोशिका के द्वारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है, तो सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है माइकोप्लाज्मा, ऑप्शन हो जाएगा बी। कवक में संचित भोज्य पदार्थ है, तो इसमें है आपको ग्लाइकोजेन, ऑप्शन हो जाएगा सी। सबसे मजबूत मांसपेशी पाई जाती है, तो सबसे जो मजबूत मांसपेशी पाई जाती है जबड़ों में पाई जाती है। गोलाकार प्रोटीन का उदाहरण है, तो इसमें आपको एल्बुमिन जो है गोलाकार प्रोटीन का उदाहरण है। नेक्स्ट देखते हैं, डीएनए का संश्लेषण किस प्रवस्था में होता है? तो यह होता है आपको इंटरफेज में, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। एंजाइम की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है, तो एंजाइम की जो सर्वाधिक संख्या सर्वाहारी में पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, बुढ़ापे के अध्ययन को कहते हैं, तो बुढ़ापे के अध्ययन को कहते हैं जेरेंटोलॉजी, यानी वृद्धावस्था का अध्ययन किया जाता है। यकृत के अध्ययन को कहते हैं, तो यकृत के अध्ययन को कहते हैं हेपेटोलॉजी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के शरीर में सर्वाधिक पाया जाने वाला प्रोटीन होता है, तो सर्वाधिक जो पाया जाने वाला प्रोटीन है कोलेजन है, ऑप्शन हो जाएगा सी। लाइसिन होता है, तो लाइसिन क्या होता है? तो एमिनो अम्ल होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, लाइकेन में पाया जाने वाला शैवाल प्राय होता है, क्या होता है? तो नीला हरा होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। अधिकांश एंटीबायोटिक दवाइयाँ बनती है, तो किससे बनती है? तो बैक्टीरिया से ही बनाई जाती है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। यकृत किस रूप में भोजन को संचित रखता है? तो यह रखता है आपको ग्लाइकोजेन के रूप में, ऑप्शन हो जाएगा बी। केसिन प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है, तो इसमें हो जाएगा दूध, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, तंत्रिका के अध्ययन को कहते हैं, तो तंत्रिका के अध्ययन को कहते हैं आपको न्यूरोलॉजी, ऑप्शन हो जाएगा सी। कानों में कुल हड्डियों की संख्या होती है, तो इसमें छः हड्डी होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। और सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिस, स्टेपिस सबसे छोटी हड्डी होती है। नेक्स्ट देखते हैं, चेहरे में कुल हड्डियों की संख्या है, तो चेहरे में कुल हड्डियों की संख्या कितना है? चौदह है। सिल्क प्राप्त की जाती है, तो सिल्क जो प्राप्त की जाती है कोकुन से प्राप्त की जाती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जंतु जगत का सबसे बड़ा वर्ग है, तो जंतु जगत का सबसे बड़ा वर्ग है जो ऑर्थोपोडा होता है। पौधे का प्रजनन अंग है, तो पौधे का जो प्रजनन अंग है फूल है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, किस रोग में रक्त का थक्का नहीं बनता है? तो किस रोग में रक्त का थक्का नहीं बनता है? तो ध्यान रखेंगे हीमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं बनता है। शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किसके माध्यम से होती है? तो यह माध्यम से होती है लाल रक्त कोशिकाओं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, प्रजनन संबंधी सूचना एकत्र रहती है, तो कहाँ रहती है? तो डीएनए में रहती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। थार मरुस्थल में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? तो जीरोफाइट वनस्पति होगी, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको इसका बी जीरोफाइट। दूषित जल पीने से कौन सा रोग हो जाता है? तो दूषित जल पीने से आपको हैजा रोग होगा, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, रोहा यानी कि जिसे टेक्रोमा किस अंग की बीमारी है? तो जो टेक्रोमा है आपको आँख की बीमारी है। हार्ट अटैक का कारण है, तो हार्ट अटैक का क्या कारण है? तो कोलेस्ट्रॉल अधिक होने से हार्ट अटैक होने की संभावना अधिक हो जाती है। मानव रक्त में प्लाज्मा कितना प्रतिशत होता है? तो यह आपको ध्यान रखेंगे पचपन परसेंट एकदम एक्यूरेट है, इसमें कोई किंतु परंतु आगे पीछे नहीं है, उतना ही होता है। एंजाइम सहायक होते हैं, तो एंजाइम जो सहायक होते हैं भोजन के पाचन में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, टीबिया नामक अस्थि मानव शरीर में कहाँ पाई जाती है? तो टीबिया नामक जो अस्थि है टांग में पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। पौधे के रोगों का अध्ययन होता है, तो पौधों के रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ध्यान रखेंगे रोग विज्ञान कहा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, पिट्यूटरी ग्रंथि स्थित होती है, तो पिट्यूटरी ग्रंथि मस्तिष्क में स्थित होती है। कौन सा विटामिन दूध में नहीं पाया जाता है? तो विटामिन जो सी है दूध में नहीं पाया जाता है, सभी जानते हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। कार्बोहाइड्रेट में आते हैं, तो कार्बोहाइड्रेट में क्या आते हैं? तो ध्यान रखेंगे इसमें हो जाएगा आपको ऑप्शन स्टार्च और शर्करा कार्बोहाइड्रेट में आते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। अब सेट नंबर देखते हैं नेक्स्ट तेईस जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। पौधे का कौन सा भाग श्वसन करता है? तो पौधे का जो है आपको ध्यान रखेंगे पत्ती से श्वसन होता है। सिनकोना पौधे के किस भाग से कुनैन प्राप्त किया जाता है? तो यह प्राप्त किया जाता है तने की छाल से, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, फर्न पौधा किससे संबंधित है? तो जो फर्न पौधा है आपको टेरिडोफाइटा से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा बी। थार मरुस्थल की हरियाली बनती है, तो यह हरियाली बनती है मरुद्भिद से, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण तेज होता है तो प्रकाश संश्लेषण लाल प्रकाश में सबसे अधिक होता है। एक पेड़ की आयु का अनुमान लगाया जा सकता है तो यह लगाया जाता है तने के बने हुए वलयों को गिनकर, जैसे कि इस तरह से मान लीजिए पौधा हो गया, इसमें इस तरह से वलय है, इसमें जितना संख्या होगी उतना वर्ष निश्चित होता है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाला ऑक्सीजन का स्रोत है तो ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? तो जल होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। यानी एक लीटर जल में आपको ध्यान रखेंगे, यानी कि एक हज़ार एम एल में आपको 900 एम एल ऑक्सीजन प्राप्त हो सकता है, ध्यान रखेंगे। प्रकाश संश्लेषण में पौधे द्वारा कौन सी गैस उपयोग की जाती है? तो ये उपयोग की जाती है आपको कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, हरे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस है तो कौन सी गैस है? तो एसिटिलीन, ऑप्शन हो जाएगा ए। पत्तियों का हरा रंग होता है, क्यों होता है? तो सभी जानते हैं क्लोरोफिल के कारण होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, पत्तियों के छिद्र जिनके द्वारा जल द्रव के रूप में कभी बाहर निकल निकलता है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें कहते हैं आपको जल रंध्र, यानी कि हाइडेथोड, हाइडेथोड यानी जल रंध्र कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखिए प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस निकलती है? तो इसमें निकलती है ऑक्सीजन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, पौधे मुख्यतः पोषण करते हैं तो ये करते हैं भूमि से, ऑप्शन हो जाएगा डी। पौधे जो खारे पानी में पैदा होते हैं उन्हें कहते हैं, तो उन्हें हेलोफाइट कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। प्याज का बदला हुआ रूप है तो सभी जानते हैं यह तना होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पौधे के किस भाग से हल्दी पाया जाता है? किस भाग से हल्दी पाया जाता है? तो यह पाया जाता है आपको तना से, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, आलू का बदला हुआ रूप है तो आलू का जो बदला हुआ रूप है तना है, ऑप्शन हो जाएगा बी। किसके कारण फूलों में रंग होता है? तो यह रंग होता है आपको एंथोसाइनिन के कारण, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, पौधे द्वारा नाइट्रोजन किस रूप में प्रयोग किया जाता है? तो यह प्रयोग किया जाता है आपको नाइट्रेट के रूप में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, संसार का सबसे बड़ा फूल है तो सभी जानते हैं कि यह रेफ्लोसिया होता है। पत्तियों में निम्न में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो यह पाया जाता है आपको मैग्नीशियम, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, पर्णहरित में पाया जाने वाला धातु है तो पर्णहरित में जो पाया जाता है धातु कौन होता है? तो मैग्नीशियम, ऑप्शन हो जाएगा सी। निम्नलिखित में वास्तविक फल कौन सा है? तो वास्तविक फल कौन होता है? तो सभी जानते हैं कि लीची जो होता है इसका कौन सा भाग खाया जाता है? तो एरिल भाग खाया जाता है, वास्तविक फल है। सेब, नारियल, अन्नास जो है वास्तविक फल नहीं है, असत्य फल के अंतर्गत आते हैं। फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में जो अध्ययन किया जाता है शैवाल का अध्ययन किया जाता है, ध्यान रखिएगा कैसे याद होगा। तो शैवाल तो सफाई, सफाई करना है तो फाइकोलॉजी। शैवाल क्या होता है? एक तरह से काई होता है, यह क्या होता है? काई।
जो आप नदियों तालाबों में देखते होंगे हरा हरा वही होता है। पुष्पों का अध्ययन कहलाता है तो पुष्पों का अध्ययन एंथोलॉजी कहलाता है। फलों का अध्ययन कहलाता है तो फलों का अध्ययन पोमोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं, वन अनुसंधान संस्थान स्थित है तो वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में स्थित है, ऑप्शन हो जाएगा सी। हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है तो हाइड्रोपोनिक्स जो संबंधित है मिट्टी के बिना पौधे की वृद्धि हाइड्रोपोनिक्स कहलाती है। जैसे आपको अमरबेल होता है तो वह मिट्टी में नहीं उगता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया क्लोरोप्लास्ट में होता है। भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है तो इसका मुख्यालय कोलकाता में स्थित है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था तो प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन डार्विन ने किया था, ऑप्शन हो जाएगा डी। प्रकाश संश्लेषण होता है तो प्रकाश संश्लेषण जो होता है केवल दिन में होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, पौधे में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है तो यह होती है आपको पत्ती में, ऑप्शन हो जाएगा सी। अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है तो अफीम जो प्राप्त होता है फूल से प्राप्त होता है, ध्यान रखेंगे। अफीम पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है तो फूल से प्राप्त होता है। नेक्स्ट देखते हैं, तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है तो तारपीन का तेल जो है चीड़ के पेड़ से प्राप्त किया जाता है। प्रोटीन का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है तो यह पाया जाता है आपको सोयाबीन में, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हो जाएगा डी। सबसे लंबा जीवित वृक्ष है तो सबसे लंबा जीवित वृक्ष सिकोया है, ऑप्शन बी हो जाएगा। सबसे बड़ा बीजांड होता है तो सबसे जो बड़ा बीजांड होता है साइकस होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, वृक्षों के छालों पर उगने वाले कवक कहलाते हैं तो क्या कहलाते हैं तो यह कोर्टिकोल्स कहलाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट सेट देखते हैं अब, अब आ गया चौबीस, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है तो यह स्थित है आपको नई दिल्ली में, ध्यान रखिएगा। और फल अनुसंधान संस्थान जो है सबौर, ध्यान रखेंगे, सबौर भागलपुर बिहार में है, भागलपुर बिहार में है, ध्यान रखेंगे। भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता कौन है तो एम एस स्वामीनाथन है, ध्यान रखेंगे। एम एस स्वामीनाथन जो कि आपको हरित क्रांति भारत में कब आई थी तो उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ के दशक में आई थी। नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक कृषि का अन्वेषक है तो प्राकृतिक कृषि का अन्वेषक एम एस रंधावा को माना जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, भारत में फसल के प्रकार को निर्धारित किया गया है तो निर्धारित किया गया वर्षा के परिमाण तथा तापक्रम द्वारा, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, रेगिस्तान में पाई जाने वाली वनस्पति को क्या कहा जाता है? तो इसमें कहा जाता है आपको जीरो फाइट, ऑप्शन हो जाएगा बी। भारत में फूलों की अधिकतम किस्में पाई जाती है? तो भारत में जो फूलों की अधिकतम किस्में पाई जाती है कहाँ? तो यह पाई जाती है आपको उत्तरांचल में, ऑप्शन हो जाएगा सी। खरीफ का मौसम कब होता है? तो खरीफ का मौसम जो होता है जून से सितंबर में होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। और खरीफ फसल में कौन आता है? तो धान आता है। विश्व में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो सबसे बड़ा उत्पादक देश थाईलैंड है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान अवस्थित है? तो यह अवस्थित है आपको कानपुर में, ऑप्शन हो जाएगा बी। झूम खेती प्रचलित है? तो झूम खेती जो है पूर्वोत्तर भारत में होता है, नागालैंड में, ऑप्शन हो जाएगा बी। सिनकोना पौधे के किस भाग से कुनैन प्राप्त किया जाता है? तो यह प्राप्त किया जाता है वो तने की छाल से, ऑप्शन हो जाएगा ए। पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करते हैं? तो यह ग्रहण करते हैं आपको नाइट्रेट के रूप में, ऑप्शन हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हो जाएगा इसका सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पूर्ण रूप से पाया जाता है, तो पूर्ण रूप से क्या पाया जाता है ध्यान रखेंगे, तो पूर्ण पुष्प में पाया जाता है। तो पूर्ण पुष्प में जो पाया जाता है आप ध्यान रखेंगे कि इसमें सभी चारों चक्र पाया जाता है, तो पुमंग, जायंग, बाह्य दलपुंज और दलपुंज सभी पाया जाता है, चारों चक्र। तो ऑप्शन हो जाएगा बी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फूलगोभी का खाने योग्य भाग है, तो फूलगोभी का खाने योग्य भाग पुष्पक्रम। नारियल का फल होता है, तो नारियल का जो फल होता है डुपी होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, विश्व वन दिवस मनाया जाता है, तो विश्व वन दिवस मनाया जाता है 21 मार्च को। पौधे के रस को चूस लेने वाला सबसे छोटा कीट कौन सा होता है? तो यह होता है एफिड, ऑप्शन हो जाएगा ए। सबसे बड़ा पुष्प होता है, तो ये तो सभी जानते हैं रेफ्लोसिया। चाय में लाल कीट का कारण होता है, तो यह होता है आपको हरी शैवाल, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, किसके बीज नहीं बनते हैं? तो किसके बीज नहीं बनते हैं? तो फर्न में, ऑप्शन हो जाएगा सी। नींबू में कैंकर रोग होता है, तो नींबू में कैंकर रोग होता है जीवाणु से, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मटर में मार्स रोग का कारण क्या है? तो मटर में मार्स रोग का कारण है मैग्नीज की कमी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, भारत का विश्व में गेहूं उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो गेहूं उत्पादन में ध्यान रखेंगे आपको द्वितीय हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्न निम्नलिखित में कौन सा असत्य फल है? तो कौन असत्य फल है? तो देखिए सेब, काजू, नाशपाती जो है असत्य फल है, तो सभी हो जाएंगे, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन नकदी फसल है? तो कौन नकदी फसल है? तो इसमें तंबाकू जो हो जाएगा नकदी फसल है। निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन सर्वाधिक होता है? तो प्रोटीन जो सर्वाधिक होता है मूंगफली में होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में होता है? तो यूरिया जो नाइट्रोजन के रूप में होता है एसाइड, ऑप्शन हो जाएगा बी। सोयाबीन की उपस्थिति कहाँ हुई है? तो सोयाबीन की उपस्थिति चीन में हुई है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, हरित क्रांति के दौरान किस खाद्यान्न का उत्पादन बढ़ा? इसमें बढ़ा है आपका गेहूं का। निम्नलिखित में कौन सा प्रोटीन का उत्तम स्रोत है? तो प्रोटीन का उत्तम स्रोत सोयाबीन होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। भारत में कपास उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन है? तो इसमें अग्रणी राज्य गुजरात है। भारत में सबसे बड़ा रबड़ उत्पादक राज्य कौन है? तो ये तो सभी जानते हैं, केरल हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, क्षारीय मृदाओं को सुधार लाने के लिए उपयुक्त रसायन का प्रयोग किया जाता है। तो ये आप छा जी याद कर लीजिएगा, छा जी, जी से क्या हो जाएगा? जिप्सम, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। और रेड रोट रोग किस फसल से संबंधित है? तो रेड रोट रोग जो है संबंधित है आपको जब भी जानते हैं गन्ना से। भारत में निम्नलिखित में किस फसल का सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल है? तो सबसे जो ज़्यादा क्षेत्रफल है सभी जानते हैं कि यह चावल का होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो यह स्थित है, आप ध्यान देंगे, लखनऊ में। यह तो तीन बार प्रश्न अभी तक आ चुका, अलग अलग सेटों में इंपॉर्टेंट है। मानव द्वारा सबसे पहले उपयोग में लाया जाने वाला अनाज था, तो अनाज आपको सभी जानते हैं जौ। संसार में सबसे अधिक किस तिल का उत्पादन करने वाला देश है? देखिए संसार में सबसे अधिक तिल का उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? तो यह करता है आपको भारत। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन केसर का उत्तम स्रोत नहीं है? तो केसर का उत्तम स्रोत कैरोटीन नहीं है, तो क्रोसिन, राइबोफ्लेविन और केसर तेल जो है केसर का उत्तम स्रोत है, कैरोटीन क्या नहीं है। अब नेक्स्ट सेट देखते हैं, देखिए सेट नंबर 25 जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, तो निम्नलिखित में से श्वेत क्रांति का संबंध है, तो श्वेत क्रांति का संबंध है दुग्ध उत्पादन से, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी की नस्ल है, तो सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी की नस्ल है जमुनापरी, ऑप्शन हो जाएगा बी। मुर्रा किस पालतू प्राणी की नस्ल है? तो यह प्राणी का नस्ल है, आप ध्यान देंगे भैंस का, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, दूध में कौन सा तत्व कम मात्रा में होता है? तो इसमें होता है आपको कोबाल्ट, ऑप्शन हो जाएगा डी। सर्वाधिक पशुधन किस राज्य में पाया जाता है? तो यह सर्वाधिक पशुधन जो है उत्तर प्रदेश में पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, किसकी उपस्थिति के कारण दूध का रंग सफ़ेद होता है? तो यह तो सभी जानते हैं केसिन की उपस्थिति के कारण। ऑपरेशन फ्लड निम्नलिखित में से किससे संबंध है? तो ऑपरेशन फ्लड आपको दुग्ध आपूर्ति संबंधित है। 1970 के दशक में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम चलाया गया था और भारत में इसके जनक वर्गीज कुरियन है। दुधारू पशुओं की निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी बीमारी संक्रमणीय है? तो ये संक्रमणीय बीमारी है, आपको ध्यान रखेंगे, तो फुट एंड माउथ रोग, एंथ्रेक्स, ब्लैक क्वार्टर, इसमें हो जाएगा सभी। नेक्स्ट देखिए, भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो श्वेत क्रांति का जनक कहा जाता है वर्गीज कुरियन को। नेक्स्ट देखिए, किसके दूध में वसा की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो यह होती है आपको रेंडियर के दूध में, ऑप्शन हो जाएगा सी। गरीबों की गाय के नाम से किसे जाना जाता है? तो यह जाना जाता है आपको बकरी को, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, बकरी की किस्म, बकरी की किस नस्ल को जर्सी भी कहा जाता है? तो यह कहा जाता है आपको एंग्लो नुबियन को, क्योंकि अधिक दूध देती है इसीलिए कहा जाता है। विश्व की दूध की रानी किस नस्ल की बकरी को कहा जाता है? तो यह कहा जाता है साने नस्ल की बकरी को। मेरीनो क्या है? तो मेरीनो जो है भेड़ की एक जाति है। नेक्स्ट देखिए, सबसे बड़ा जीवित पक्षी है, तो सबसे बड़ा जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग ऑस्ट्रिच होता है। अंडे देने वाला स्तनधारी है, तो यह है आपको डक बिल प्लेटिपस। यह ऑस्ट्रेलिया का एक प्राणी है और ऑस्ट्रेलिया में प्लेटिपस अभ्यारण्य भी इसके लिए बनाया गया है। एपीकल्चर संबंधित है, तो एपीकल्चर जो संबंधित है मधुमक्खी पालन से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्नलिखित में कौन सा पशु जुगाली नहीं करता है? तो जुगाली नहीं करने वाले सुअर हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। ऊंट, बकरी, भेड़ यह जुगाली करते हैं। नेक्स्ट देखिए, लाल क्रांति किससे संबंध है? तो लाल क्रांति जो है मांस उत्पादन से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पशुओं में होने वाला अफरा रोग कारण है, तो अफरा रोग का कारण है आपको प्रदूषित आहार, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, मुर्गी के अंडे में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है, तो मुर्गी के अंडे में होती है आपको कार्बोहाइड्रेट होता ही नहीं है, आपको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हो जाएगा इसका ए। मवेशियों में बांझपन का कारण निम्नांकित में रोगों में से है, तो बांझपन का क्या कारण है? तो यह होता है बैंग रोग जो होता है मवेशियों में बांझ रोग का कारण होता है। एक छत्ता में रानी मधुमक्खी की संख्या कितनी होती है? तो स्वाभाविक बात है कि रानी एक ही होगी, एक। पशुधन में सबसे अधिक बच्चे देने वाली नस्ल है, तो पशुधन में जो सबसे अधिक बच्चे देने वाली नस्ल है वो कौन है? सुअर, ऑप्शन हो जाएगा बी। महेश ओणवाल का एनसीईआरटी का सार संग्रह पूरा कंप्लीट करा दिया गया है, प्रत्येक विषय का मास्टर वीडियो आप जाके चैनल पर देख सकते हैं। संसार में सबसे अधिक अंडे देने वाली मुर्गी की नस्ल कौन सी है? तो मुर्गी की नस्ल है आपको श्वेत लेग हार्न। भारत में भेड़ की सबसे उत्तम नस्ल है, सबसे भेड़ की उत्तम नस्ल है नेल्लोर, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, शहरी बकरी यानी सिटी गोट के नाम से कौन जानी जाती है? तो यह जानी जाती है आपको बकरी, ऑप्शन हो जाएगा बी। भारत में सबसे अधिक बकरियां पाई जाती है, तो बकरियां सबसे अधिक पाई जाती है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट देखिए, पश्मीना बकरी निम्नलिखित में किस नस्ल से प्राप्त होती है? तो पश्मीना जो है चंगथंगी से, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। विश्व में सर्वाधिक भेड़ें किस देश में पाई जाती है? तो सर्वाधिक भेड़ जो है ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, मवेशियों और भैंसों के ऊपर और निचले जबड़ों में अस्थायी कृदंतों की कुल संख्या क्या है? तो कृदंतों की जो कुल संख्या है ध्यान रखेंगे आठ होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, कृत्रिम निषेचन के लिए सांड के वीर्य को संचित करते हैं तो कहाँ करते हैं? तो यह द्रव नाइट्रोजन में, ताकि खराब ना हो। भारत में गाय की लगभग कितनी नस्लें पाई जाती हैं? तो भारत में गाय की जो है आपको ध्यान रखेंगे बत्तीस नस्ल पाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो विश्व में दुग्ध उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो प्रथम स्थान है। और गाय के उत्पादन में जो है अमेरिका का उत्पादन है और औसत सभी में तो प्रथम स्थान भारत का है। भारतीय डेयरी निगम की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय डेयरी निगम की स्थापना 1970 में हुई थी। नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो नीली क्रांति का संबंध जो है आपको मत्स्य उत्पादन से हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। मुर्गियों की सबसे खतरनाक बीमारी है, तो मुर्गियों की जो सबसे खतरनाक बीमारी रानीखेत है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। अब नेक्स्ट देखते हैं सेट नंबर आपको 26 जो कि इंपॉर्टेंट है। देखिए तो कंप्यूटर के विज्ञान का जनक कहा जाता है, तो कंप्यूटर विज्ञान का जनक कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। और कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? तो संगणक है, ध्यान रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर का यांत्रिक और विद्युत इलेक्ट्रॉनिक भाग कहलाता है, तो यह कहलाता है आपको हार्डवेयर, ऑप्शन हो जाएगा ए। सबसे पहला माइक्रो कंप्यूटर है, तो सबसे पहला जो माइक्रो कंप्यूटर है अल्टेयर आठ आठ जीरो जीरो है, यानी कि आठ हज़ार आठ सौ है। नेक्स्ट देखिए, बेसिक कंप्यूटर भाषा आई, तो जो बेसिक कंप्यूटर भाषा आई चतुर्थ पीढ़ी में आई। कंप्यूटर हेतु आवश्यक आईसी चिप समानतः होते हैं, तो समानतः जो आईसी चिप होते हैं सिलिकॉन से निर्मित होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर सर्वाधिक शक्तिशाली है? तो सर्वाधिक जो शक्तिशाली कंप्यूटर है सुपर कंप्यूटर है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर आधारित है? तो डिजिटल कंप्यूटर जो है गणना के सिद्धांत पर आधारित है, ए, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी कंप्यूटर भाषा नहीं है? कौन सी कंप्यूटर भाषा नहीं है? तो लोटस जो कंप्यूटर भाषा नहीं, ऑप्शन हो जाएगा सी। कोबोल भाषा किसके लिए उपयुक्त है? तो कोबोल भाषा जो है आपको व्यवसायिक कार्य के लिए है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, फोर्ट्रान किस क्षेत्र में उपयोगी है? तो फोर्ट्रान जो है ध्यान रखेंगे विज्ञान के क्षेत्र में उपयोगी है। एक बाइट में कितने बिट होते हैं? तो एक बाइट में ध्यान रखेंगे आठ बिट होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। कंप्यूटर की मेमोरी में कौन सा चिप होते हैं? तो कंप्यूटर की जो मेमोरी होता है उसमें आरसीएम भी होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी भी होता है और प्रोम भी होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, लाइन प्रिंटर की गति इकाई है, तो लाइन प्रिंटर गति की इकाई है लाइन प्रति मिनट, ऑप्शन हो जाएगा ए। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप किसकी परत होती है? तो यह सभी जानते हैं कि किसकी परत होती है, सिलिकॉन की परत होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया था? तो यह विकास किया था आपको जे एस किल्बी ने, तो ऑप्शन हो जाएगा इसका सी, जे एस किल्बी ने किया था। अब नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर अशुद्धि को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर अशुद्धि को कहते हैं बग, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। अबाकस का आविष्कार हुआ था, तो अबाकस का जो आविष्कार हुआ था चीन में हुआ था, चीनियों ने आविष्कार इसका किया था। नेक्स्ट देखिए, सबसे पहला स्टोर प्रोग्राम कंप्यूटर था, तो यह पहला था आपको ई डेक था, E E D S A C था, ध्यान रखेंगे E D E D S A C था। सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था, तो यह सबसे पहले ए बी सी था, ध्यान रखेंगे digital computer. I B M P C कब विकसित हुआ था? तो यह विकसित हुआ था आपको उन्नीस सौ इक्यासी में, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर के मस्तिष्क को कहा जाता है, तो कंप्यूटर के मस्तिष्क को कहा जाता है सीपीयू, ऑप्शन हो जाएगा सी। मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? तो मेमोरी जो शब्द है ध्यान रखेंगे यह संबंधित है आपको स्टोरेज से, ऑप्शन हो जाएगा डी। विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटर वाला देश है, तो विश्व में जो सर्वाधिक कंप्यूटर वाला देश है संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन हो जाएगा सी। नासा द्वारा विकसित सर्वाधिक तेज सुपर कंप्यूटर है, तो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन है? तो कोलंबिया है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नासा की स्थापना कब होती है? तो उन्नीस सौ अंठावन में होती है। नेक्स्ट देखते हैं, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपको दो दिसंबर को, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, ईमेल का पितामह किसे माना जाता है? तो ईमेल का पिता आपको माना जाता है रेमंड सैमुअल टॉमलिसन को, ऑप्शन हो जाएगा डी। सीपीयू का विस्तृत रूप है, तो सीपीयू का है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, डब्लू डब्लू का विस्तारित रूप है, तो डब्लू डब्लू का विस्तारित रूप है वर्ल्ड वाइड वेब, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। पहला कंप्यूटर भारत में कब और कहाँ लगाया गया था? तो यह लगाया गया था आपको आईएसओ कोलकाता उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन हो जाएगा। और कंप्यूटर का आविष्कार कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर है, तो इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर एनियक है, ऑप्शन हो जाएगा ए। भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर है, तो भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर सिद्धार्थ है, ऑप्शन हो जाएगा ए, जो कि भगवान बुद्ध के नाम पर रखा गया था, बचपन के नाम पर। भारत में सबसे पहले सेलुलर फोन सेवा शुरू हुई थी, तो सेलुलर फोन सेवा अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू हुई थी। सिम कार्ड का विस्तारित रूप है, तो सिम कार्ड का जो विस्तारित रूप है तो सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व की सबसे बड़ी मोबाइल निर्माता कंपनी है, तो विश्व की जो सबसे बड़ी मोबाइल निर्माता कंपनी है कौन हो जाएगी? एप्पल, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, कंप्यूटर में परिकलन कहाँ संपन्न होते हैं? तो जो परिकलन होते हैं आपको सीपीयू में संपन्न होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। प्रथम कंप्यूटर नियंत्रक रोबोट कब बनाया गया था? तो यह बनाया गया था आपको उन्नीस सौ साठ में, ऑप्शन हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट सेट देखते हैं, यह सेट सत्ताईस है।
नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो बृहत रूप से ब्रह्मांड का अध्ययन कहलाता है, तो क्या कहलाता है? यह ब्रह्मांड विज्ञान कहलाता है, कोस्मोलॉजी। नेक्स्ट देखते हैं, घूर्णन एवं परिभ्रमण में लगभग समान समय लेने वाला आकाशीय पिंड कौन सा है? तो आकाशीय पिंड आपको चंद्रमा है, ऑप्शन हो जाएगा डी। घूर्णन में भी, और ध्यान रखिए घूर्णन में भी और परिभ्रमण में भी उतना ही समय लेता है, लगभग 27.8 दिन के लगभग में ही लेता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा तारा सूर्य के सर्वाधिक समीप है? तो सूर्य के सर्वाधिक समीप प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, ध्यान रखेंगे। ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कहलाता है, तो ब्रह्मांड में जो विस्फोटी तारा है अभिनव तारा कहलाता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल हैं? तो ये तो सभी जानते हैं कि कितने हैं, नवासी हैं। हमारी आकाशगंगा की आकृति कैसी है? तो हमारी आकाशगंगा की आकृति स्पाइरल है, यानी सर्पिलाकार है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हमारी आकाशगंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है, तो सूर्य को कितना समय लगता है? तो 25 करोड़ वर्ष लगता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। ध्रुव तारे की दिशा, ध्रुव तारे किस दिशा की ओर इंगित रहती है? तो किस दिशा की ओर रहती है? तो सभी जानते हैं उत्तर दिशा की ओर रहती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, तारे का रंग सूचक है, तो तारे रंग सूचक है किसका? तो उसके ताप का, ऑप्शन हो जाएगा डी। वर्तमान आकलन के अनुसार ब्रह्मांड की आयु क्या है? तो ब्रह्मांड की जो आयु है तेरह बिलियन वर्ष है, ध्यान रखेंगे। और बिग बैंग की घटना से ही ब्रह्मांड की उत्पत्ति मानी जाती है, तो जो तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले हुई थी। नेक्स्ट देखते हैं, एक कृत्रिम उपग्रह में विलुप्त ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो विलुप्त ऊर्जा का स्रोत है सौर सेल, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, दुग्ध मेखला यानी मिल्की वे, मिल्की वे तो एक मंदाकिनी है, वह भी मंदाकिनी किसका है? तो हमारी आकाशगंगा का मंदाकिनी है। नेक्स्ट देखिए, शीघ्रता से घूमने वाले तारे जो उच्च रेडियो तरंगे छोड़ते हैं कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? तो यह पल्सर कहलाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, शनि सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है? तो यह लेता है आपको उनतीस दशमलव पाँच वर्ष, इंपॉर्टेंट है। इवनिंग स्टार किस ग्रह को कहते हैं? तो यह कहते हैं आपको शुक्र को, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी के चारों ओर गैसों के समूह को क्या कहते हैं? तो गैसों के समूह को कहते हैं वायुमंडल, ऑप्शन हो जाएगा सी। यूरेनस सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में कितना समय लगता है? तो यह लेता है आपको चौरासी वर्ष, ध्यान रखेंगे यूरेनस। नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य दक्षिणी गोलार्ध से उत्तरी गोलार्ध की ओर आता कब दिखाई पड़ता है? तो यह दिखाई पड़ता है आपको 21 मार्च को, ऑप्शन हो जाएगा बी। उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है आपको ध्यान रखेंगे 21 जून को, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, सूर्य ग्रहण कब होता है? तो जो सूर्य ग्रहण होता है आपको अमावस्या के दिन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। कौन सा ग्रह पृथ्वी के निकटतम है? तो कौन सा ग्रह पृथ्वी के निकटतम है? तो यह जो शुक्र है पृथ्वी के निकटतम है। बुध ग्रह सूर्य का चक्कर कितने समय में पूरा कर लेता है? तो यह पूरा कर लेता है आपको ध्यान रखेंगे अट्ठासी दिन में, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, आकाश में सबसे चमकदार तारा है, तो आकाश में जो सबसे चमकदार तारा सीरियस है, ऑप्शन हो जाएगा डी। पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से छोटा होता है, तो कितना छोटा होता है? तो बयालीस किलोमीटर। तो ध्यान रखेंगे पृथ्वी का विषुवतीय व्यास कितना है? तो बारह हज़ार सात सौ छप्पन है, ठीक है। ध्रुवीय व्यास कितना है? तो बारह हज़ार सात सौ आपको तेरह है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सबसे चमकदार ग्रह है? तो सबसे चमकदार ग्रह शुक्र है, ऑप्शन हो जाएगा बी। सबसे अधिक तेज कक्षीय गति वाला ग्रह कौन सा है? सबसे अधिक तेज कक्षीय गति वाला ग्रह कौन सा है? तो देखिए ऑप्शन क्या दिया हुआ है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको इसमें बी, बृहस्पति है। पृथ्वी की उपसौर यानी पेरीहिलियन स्थिति किस महीने में होती है? तो यह महीने होती है, आप ध्यान रखिएगा जनवरी में। तो जनवरी में भी कब होती है? तो तीन जनवरी को होती है। और अपहेलियन होती है, तो अपहेलियन जो होती है आपको चार जुलाई को होती है, ध्यान रखेंगे चार जुलाई को होती है अपहेलियन, और पेरीहेलियन तीन जनवरी को होती है। नेक्स्ट देखते हैं, किस ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है? तो किस ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है? तो ध्यान रखेंगे बृहस्पति पर जो है सूर्य पश्चिम में उगता है। जब दिन और रात बराबर होते हैं तब विषुव यानी इक्विनॉक्स वर्ष के दो काल होते हैं, तो कौन कौन से होते हैं? तो ध्यान रखेंगे आपको 21 मार्च और आपको 23 सितंबर जो होता है। तो बसंत विषुव जो होता है 21 मार्च को होता है, और शरद जो विषुव होता है 23 सितंबर को होता है। इस बात को ध्यान रखेंगे। ध्यान, शरद ऋतु 23 सितंबर और बसंत विषुव 21 मार्च को। नेक्स्ट देखिए, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी यानी शांति का सागर कहाँ है? तो सभी जानते हैं चंद्रमा पर है। आँखों से दिखने वाला क्षुद्र ग्रह का क्या नाम है? तो यह होता है आपको चारवेस्टा दिया है, जो कि फोरवेस्टा होता है, ध्यान रखेंगे फोरवेस्टा है। कौन है? फोरवेस्टा। तो आँखों से दिखने वाला क्षुद्र ग्रह कौन है? तो फोरवेस्टा है। कई बुकों में दिया है, आप इसे ध्यान देंगे। सौरमंडल में किस ग्रह का द्रव्यमान एवं घनत्व पृथ्वी के समान है? तो यह है आपको शुक्र का। राशियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो राशियों की जो कुल संख्या है बारह है।
नेक्स्ट देखिए, दो ग्रह जिनके पास उपग्रह नहीं है, तो दो ग्रह तो कौन कौन है? बुध और शुक्र, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह है, तो सौर मंडल का जो सर्वाधिक गर्म ग्रह है शुक्र है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, कौन सा ग्रह सौर मंडल का सबसे दूर का ग्रह है? तो सौर मंडल का दूर का सबसे ग्रह नेपच्यून है, ध्यान रखिएगा, जिसको वरुण भी बोलते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करने वाला ग्रह कौन सा है? तो पूर्व से पश्चिम, तो ध्यान रखेंगे यह हो जाएगा आपको शुक्र, और उसके बाद यूरेनस पूर्व से पश्चिम करता है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश की गति से जाने पर चंद्रमा पर लगभग कितने समय में पहुंचा जा सकता है? तो यह तो पहुंचा जा सकता है, आप ध्यान रखेंगे तेरह सेकेंड में। प्रकाश की गति से जाने पर चंद्रमा पर कितने समय में पहुंचा जा सकता है? तो तेरह सेकेंड में, जो कि यह हमें कुछ ठीक नहीं लग रहा है, रुकिए देखते हैं इसे। ध्यान दीजिए कि चंद्रमा से प्रकाश, चंद्रमा से जो पृथ्वी की दूरी है, ध्यान दीजिएगा, तो इसमें आपको हो जाएगा तीन लाख चौरासी हज़ार, तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर है, ठीक है, तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर। और प्रकाश की गति कितना होता है? तो प्रकाश की जो गति होता है आपको तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होता है, ठीक है, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। तो इसमें यहाँ आपको पॉइंट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, यहाँ पॉइंट हो जाएगा। तो प्रकाश की गति से जाने पर चंद्रमा पर लगभग कितने समय में पहुंचा जा सकता है? तो एक दशमलव तीन सेकंड होगा, न कि इतना होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, पल्सर होता है, तो पल्सर क्या होता है? तो ध्यान रखेंगे एक न्यूट्रॉन तारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं टेस्ट नंबर अट्ठाईस। नेक्स्ट देखिए, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है, तब जहाज, तब जहाज क्या होता है? तो थोड़ा ऊपर आएगा। क्यों? क्योंकि जो समुद्र का घनत्व है, ध्यान रखिएगा, वह नदी के जल के घनत्व से अधिक है। नेक्स्ट देखिए, हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, तो पेन से स्याही निकलने लगती है वायु दाब में कमी के कारण, ऑप्शन हो जाएगा ए, क्योंकि ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दाब क्या होता है? कम होता है। बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं, क्यों? तो क्यों चिपक जाते हैं? दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे तापमान पर उबलता है, क्यों उबलता है? तो ये उबलने का इसका कारण है वायुमंडलीय दाब का कम हो जाता है, अंततः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, प्रेशर कुकर में सब्जियां जल्दी पकाई जा सकती है, क्यों? तो क्यों जल्दी पकाई जा सकती है? तो दाब बढ़ जाने से क्वथनांक बढ़ जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रोजन से भरा रबर का गुब्बारा वायु से ऊपर जाकर फट जाता है, क्यों फट जाता है? तो यह फटने का कारण है वायु दाब घट जाता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, लोलक घड़ियां गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? तो यह सुस्त हो जाती है आपको लोलक की लंबाई बढ़ जाती है, इसी के कारण। ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, वर्षा की बूंद गोलाकार होती है, तो वर्षा की जो बूंद गोलाकार होती है पृष्ठीय तनाव के कारण ही होती है। ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, तेल दीप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ने का कारण क्या है? तो इसका कारण आपको है केशिकत्व की क्रिया के कारण। पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति बढ़ती जाती है, इसका कारण क्या है? तो इसका जो कारण है डॉपलर प्रभाव ही होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती है, क्यों? तो तेज हवा वाली रात्रि में ध्यान दीजिएगा वाष्पीकरण की दर क्या होती है, तेज होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से, क्यों ऐसा होता है? तो भाप में गुप्त उष्मा होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, किस गुण धर्म के कारण पानी से भरे बर्तन में डुबाई गई छड़ी मुड़ी हुई प्रतीत होती है? तो किस गुण धर्म के कारण? तो यह होती है अपवर्तन के कारण, ऑप्शन हो जाएगा सी। देखिए कोई भी वस्तु अपनी वास्तविक स्थिति से यदि ऊपर या नीचे दिखाई देती है तो हर जगह अपवर्तन ही होगा, इस बात को आप ध्यान दीजिएगा। आकाश नीला प्रतीत होने का कारण क्या है? आकाश नीला प्रकीर्णन के कारण होगा, ऑप्शन सी। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण क्या है? तो विसरण का कारण है आपको धूल कण, ऑप्शन हो जाएगा बी। समुद्र नीला प्रतीत होने का कारण क्या है? तो समुद्र नीला प्रतीत होने का कारण है आकाश के परावर्तन तथा जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, अस्त होते समय सूर्य लाल दिखाई देता है, तो अस्त होते समय तो प्रकीर्णन के कारण, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रतिध्वनि का कारण है, तो प्रतिध्वनि का कारण है ध्वनि का परावर्तन, ऑप्शन हो जाएगा ए। स्टील की गोली पारे में तैरती है, क्यों? तो स्टील की गोली पारे में तैरती है इसलिए कि पारे का जो घनत्व होता है स्टील की अपेक्षा अधिक होता है, इसीलिए तैरती है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, गर्मियों में सफ़ेद कपड़े पहने जाते हैं, क्यों? तो क्यों पहने जाते हैं? तो सफ़ेद कपड़े उष्मा के अच्छे परावर्तक होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, दलदल में फंसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है, क्यों दी जाती है लेट जाने की सलाह? तो क्षेत्रफल जब अधिक होगा तो दाब क्या होगा, कम होगा, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, चौराहों पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है, क्यों? तो क्यों नाचती रहती है? तो पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ये। इसे बर्नौली का प्रमेय भी कहते हैं, बर्नौली का प्रमेय के हिसाब से यह होता है, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, चमगादड़ अंधेरे में उड़ते हैं, क्यों उड़ते हैं? तो उसका उड़ने का कारण है आपको चमगादड़ पराश्रव्य तरंगे उत्पन्न करते हैं जिससे वह टकराते नहीं हैं, अपनी स्थिति का पता लगा लेते हैं। बांध के नीचे की दीवारें मोटी बनाई जाती है, क्यों बनाई जाती है मोटी? तो गहराई बढ़ने के साथ द्रव का दाब बढ़ता है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, अब सेट नंबर देखते हैं आपको उनतीस। नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तो वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा, तो अपरिवर्तित क्या रहेगा? तो घनत्व जो है अपरिवर्तित रहेगा। यदि सरल लोलक की लंबाई चार परसेंट बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? तो उसका आवर्त जो है दो परसेंट, आवर्तकाल दो परसेंट बढ़ जाएगा, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार हो जाता है, तो उसका भार हो जाता है आपको परिवर्तनशील, ऑप्शन हो जाएगा सी। जब एक गैस के पात्र में दबाव बढ़ाया जाता है तो उसका द्रव्यमान क्या होगा? तो उसका द्रव्यमान जो होगा ध्यान रखिएगा स्थिर रहेगा, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, तांबे की गेंद को गर्म करने पर इसका घनत्व, तो इसका घनत्व जो है घटता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो वायुमंडलीय दाब पर प्रभाव पड़ता है वह घटता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। दाब बढ़ने से बर्फ का गलनांक, तो दाब बढ़ने से बर्फ का गलनांक क्या हो जाता है? घट जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। द्रव का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठीय तनाव, तो जो पृष्ठीय तनाव होता है आपको बढ़ जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, ताप बढ़ने पर द्रव की श्यनता, तो द्रव की श्यनता क्या होती है? तो बढ़ती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, ताप बढ़ने पर गैस की श्यनता क्या होती है? तो ताप बढ़ने पर जो गैस की श्यनता होती है आपको बढ़ती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाती है, तो झूले का आवर्तकाल क्या होगा? तो झूले का आवर्तकाल अपरिवर्तित रहेगा, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, पानी से भरे एक बर्तन में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, पूरी तरह बर्फ पिघलने पर बर, बर्तन का जल स्तर क्या होगा? तो बर्तन का जो जल स्तर है अपरिवर्तित रहेगा, ध्यान रखिएगा अपरिवर्तित रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं इसमें क्या दिया है, तो यह रहेगा आपको ध्यान रखेंगे अपरिवर्तित रहेगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। एक कमरे में पंखा चल रहा है तो कमरे की वायु का ताप, तो कमरे की वायु का ताप क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा, क्योंकि वायु पंखे से जब टकराएगी हमेशा तो इससे क्या होगा? घर्षण से गर्म होगा। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोल दिया जाए तो कमरे का ताप क्या होगा? तो हल्का क्या होगा? बढ़ जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। किसी चुंबक को गर्म करने पर उसका चुंबकत्व क्या हो जाता है? नष्ट हो जाता है, उसका चुंबकत्व आपको क्या हो जाता है? नष्ट हो जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। अर्धचालक में ताप बढ़ने पर, तो अर्धचालक में ताप बढ़ने पर प्रतिरोध क्या होता है? घटता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। जब किसी वस्तु को धनावेशित किया जाता है तो वह, जब किसी वस्तु को धनावेशित किया जाता है तो वह क्या हो जाता है? इलेक्ट्रॉन खोता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, जल में गैसों की विलेयता ताप बढ़ने से क्या होती है? तो यह घटती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? तो गुरुत्वीय त्वरण का मान घट जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, यदि दूध से क्रीम को अलग कर लिया जाए तो दूध का घनत्व क्या होगा? तो दूध का घनत्व होगा बढ़ जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, जब बर्फ पिघलती है तो उसका आयतन, तो उसका आयतन क्या होगा? घटता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। यदि वस्तु की चाल आधी कर दी जाए तो गतिज ऊर्जा क्या होगी? तो गतिज ऊर्जा जो होगी आपको ध्यान रखेंगे एक चौथाई रह जाएगी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, आपको एनसीईआरटी महेश वर्णवाल का जो सार संग्रह है पूरे चैनल पर पढ़ा दिया गया है, आप जाके देख सकते हैं। झरने में जब जल ऊंचाई से गिरती है तो उसका ताप क्या होता है? तो उसका ताप जो होता है आपको बढ़ जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, किसी पेंडुलम की लंबाई दोगुनी कर देने पर उसका आवर्तकाल, आवर्तकाल जो होगा आपको गुना बढ़ जाएगा, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हो जाएगा आपको इसमें डी। नेक्स्ट देखते हैं, पत्थरों से भरी कोई नाव नदी में तैर रही है, यदि सारे पत्थर नदी में गिरा दिए जाएं तो पानी का तल क्या होगा? तो पानी का तल ध्यान रखेंगे, पानी का तल वहीं रहेगा। कारण कि ध्यान देखिए, यह जल है, ठीक है, यह जल है और इसमें आपको नाव है, ठीक है, इसमें नाव है, तो इसमें जब पत्थर रखा हुआ है तो पानी यहाँ तक है, तो पत्थर रखा हुआ है तो पानी के अंदर ही है पत्थर, नाव पर है यानी कि पानी के अंदर है। तो जब इसको फेंकेंगे तो नाव ऊपर आ जाएगा, पानी ये पत्थर इसके अंदर चला जाएगा, तो इसके अंदर कोई मतलब कि बढ़ोतरी जल के अंदर नहीं होगी, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, यदि पृथ्वी पर वायुमंडल न होता तो दिन की अवधि क्या होगी? तो दिन की अवधि उसमें कम होती, ऑप्शन हो जाएगा ए, हल्का कम होती, ज़्यादा नहीं होती। नेक्स्ट देखते हैं, स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु की कुल ऊर्जा होती है, तो कुल ऊर्जा होती है नियत रहती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। जब कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है तो छड़, छड़ क्या होगा? ध्यान रखेंगे, छड़ धनावेशित हो जाती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, यदि किसी साबुन के बुलबुले को आवेशित किया जाए तो इसका आकार क्या होगा? तो इसका आकार जो है बढ़ेगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, ताप बढ़ने पर सिलिकॉन का प्रतिरोध क्या होता है? तो सिलिकॉन का प्रतिरोध घट जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। ताप बढ़ने पर सिलिकॉन का प्रतिरोध घट जाता है। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? तो गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है क्या होता है? बढ़ जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं, लोहे में जंग लगने पर उसका भार, तो सभी जानते हैं कि बढ़ जाता है। स्थिर ताप पर गैस का आयतन कम करने पर उसका दाब क्या होता है? तो दाब उसका बढ़ जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, अब आपको सेट नंबर प्रैक्टिस सेट तीस देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, तो रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रॉकेट जो है आपको ध्यान देंगे संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है, ऑप्शन हो जाएगा डी।
उत्प्लवकता से संबंधित वैज्ञानिक हैं, तो यह वैज्ञानिक आपको आर्किमिडीज हैं जो ग्रीस देश से संबंधित हैं, ध्यान रखिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाला उतराव चढ़ाव कहलाता है, तो यह उतराव चढ़ाव जो कहलाता है आपको डॉपलर प्रभाव, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, तो परमाणु बम का जो सिद्धांत आधारित है नाभिकीय विखंडन पर, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, द्रव्यमान ऊर्जा संबंध किसका निष्कर्षण है, तो यह निष्कर्षण है आपको सापेक्षता के सामान्य सिद्धांत का, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, ब्रह्मांड प्रसारित हो रहा है, कथन, कथन एक कथन है, तो किसका कथन है, तो यह एडविन हब्बल का है, ऑप्शन हो जाएगा बी। ग्रहों के गति का नियम को किसने प्रतिपादित किया था, तो यह प्रतिपादित करने वाले विद्वान थे केपलर। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी तथा अन्य ग्रह सूर्य के चक्कर लगाते हैं, किसका कथन है, तो यह कथन है आपको कोपरनिकस का, ऑप्शन हो जाएगा सी। तारों और सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है, तो यह नाभिकीय संलयन होता है और यह हाइड्रोजन जो होता है हीलियम में बदलते रहता है लगातार। लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी, तो यह खोज करने वाले वैज्ञानिक आर्किमिडीज ही थे। नेक्स्ट देखते हैं, पौधे में भी जीवन होता है को किसने बतलाया था, तो ये तो भारतीय वैज्ञानिक थे आपको जेसी बोस, क्रेस्कोग्राफ का इन्होंने खोज किया था, क्रेस्कोग्राफ का ध्यान रखेंगे। आधुनिक एंटी एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है, तो यह आपको जोसेफ लिस्टर है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, स्याही सोख्ता किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो जो स्याही सोख्ता है वो परासरण के सिद्धांत पर काम करता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार मिला था, तो आइंस्टीन को जो नोबेल पुरस्कार मिला था प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या के लिए मिला था, ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपको ए। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर आधारित है, तो डिजिटल कंप्यूटर जो है आपको गणना के सिद्धांत पर आधारित है, ऑप्शन हो जाएगा ए। क्वार्ट्ज घड़ियां किस सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है, तो क्वार्ट्ज घड़ियां जो है आप ध्यान रखेंगे यह दाब विद्युत प्रभाव पर कार्य करती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। विद्युत मोटर किस सिद्धांत के अनुसार कार्य करती है, तो विद्युत मोटर होता है फैराडे के नियम के अनुसार काम करती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। परमाणु घड़ी निम्न में किस प्रभाव के अंतर्गत कार्य करती है, तो यह कार्य करती है आपको पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव से, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, लेजर किस सिद्धांत पर कार्य करती है, तो लेजर जो है आपको विकिरण के उद्दीप्त उत्सर्जन पर, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। रडार की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है, तो रडार की जो कार्य प्रणाली है आपको ध्यान रखेंगे रेडियो तरंगों का अपवर्तन, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रोजन बम आधारित है, तो हाइड्रोजन बम जो है नाभिकीय संलयन पर आधारित है और जो परमाणु बम है नाभिकीय विखंडन पर आधारित है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। लेंज का नियम है, तो जो लेंज का नियम है द्रव्यमान संरक्षण से है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए पृथ्वी की, ध्यान रखिएगा, पृथ्वी की आयु ज्ञात करने में प्रयोग होता है, तो पृथ्वी की आयु जो है यूरेनियम डेटिंग से प्रयोग होता है और यह 460 करोड़ वर्ष माना गया है पृथ्वी की आयु कि पुराना उतना है। जीवाश्म और पेड़ पौधों की आयु ज्ञात करने में प्रयोग की जाती है, तो प्रयोग की जाती है आपको कार्बन डेटिंग, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, स्टोक्स का नियम संबंधित है, तो स्टोक्स का नो नियम संबंधित है द्रव में गिरती हुई गोली से, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर उसमें बहने वाली धारा के समानुपाती होता है, यह नियम है, तो यह नियम जो है आपको ओम का नियम है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, सल्फाइड अयस्कों के सांद्रण की विधि है, तो यह आपको ध्यान रखेंगे फेन प्लवन विधि होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, अयस्क से चुंबकीय अशुद्धियों को दूर करने के लिए प्रयुक्त की जाने वाली विधि है, तो प्रयुक्त की जाने वाली विधि क्या है, तो चुंबकीय पृथक्करण विधि, ऑप्शन हो जाएगा बी। प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था, तो डार्विन ने किया था, ऑप्शन हो जाएगा डी। जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह मत दिया था, तो यह मत देने वाले वैज्ञानिक कौन थे, तो हेक्सले, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया था, तो उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था, तो यह दिए थे ह्यूगो डी ब्रिज ने, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने बनाया था, तो नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत डार्विन का ही है, आप जानते ही हैं। अब नेक्स्ट देखिए, एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत को किसने प्रतिपादन किया था, तो यह किए थे आपको बीडल व टैटम ने, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट सेट देखते हैं आपको, अब इसमें आ गया इकतीस सेट जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए अनुवांशिकता के जनक हैं, तो अनुवांशिकता के जो जनक हैं ग्रेगर मेंडल हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था, तो जीन शब्द का प्रयोग किए थे जोहानसन ने, जीन जोहानसन, तो ऑप्शन हो जाएगा बी, इसे ध्यान रखिएगा, एक शब्द मिल रहा है। निम्न में कौन सा मनुष्य का अनुवांशिक रोग है, तो मनुष्य का जो अनुवांशिक रोग है हीमोफीलिया अनुवांशिक रोग है, और वर्णांधता भी क्या है, अनुवांशिकी रोग है। जेनेटिक्स नाम किससे दिया, किसने दिया, तो जेनेटिक्स जो नाम है आपको वाटसन ने दिया, ऑप्शन हो जाएगा बी।
जीन का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जीन का प्रयोग जो किए थे आपको जोहानसन ने, ऑप्शन हो जाएगा सी। पुरुष जीन संगठक होता है, तो पुरुष जीन जो संगठक होता है एक्स वाई होता है और महिला में एक्स एक्स होता है। नेक्स्ट देखिए, गैम्बिट की शुद्धता का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये इसके प्रतिपादन करने वाले कौन थे? तो मेंडल, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, प्राथमिक उपभोक्ता होता है, जो प्राथमिक उपभोक्ता होता है शाकाहारी होता है, ध्यान रखेंगे। पहले होता है उत्पादक, उत्पादक का मतलब घास पात होता गया, ठीक है। उसके बाद होता है आपको शाकाहारी, उसके बाद होता है मांसाहारी, उसके बाद आपको सर्वाहारी भी कह सकते हैं, सर्वाहारी में मनुष्य आता है, ठीक है। यह पादप को भी खाता है और जो प्राथमिक उपभोक्ता रहते हैं शाकाहारी उसे भी खाता है। द्वितीय उपभोक्ता होता है, जो द्वितीय उपभोक्ता होता है मांसाहारी होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, सहजीविता का उदाहरण है, तो सहजीविता का उदाहरण है लाइकेन, ऑप्शन हो जाएगा ए। कवक और शैवाल के बीच में यह लाइकेन बनता है। लाइकेन पार्क कहाँ खोला गया है? तो उत्तराखंड में खोला गया है। इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो इकोलॉजी का किए थे रिटर, ध्यान रखेंगे। वातावरण एवं जीवों के संबंध के अध्ययन को कहते हैं, तो इसके अध्ययन को कहते हैं पारिस्थितिकी, और पारिस्थितिकी जो शब्द का प्रयोग किए थे रिटर ने किए थे, ठीक है। और पारिस्थितिकी जो तंत्र का प्रयोग किए थे ए जी टॉन्सले ने किए थे। किसने किए थे? ए जी टॉन्सले ने, ध्यान रखिएगा। और भारतीय पारिस्थितिकी तंत्र के जनक कौन है? तो भारतीय जहाँ हो जाएगा तो इसमें हो जाएंगे रामदेव मिश्रा, रामदेव मिश्रा हो जाएंगे भारतीय पारिस्थितिकी तंत्र का। नेक्स्ट देखते हैं, जीन बने होते हैं, तो जो जीन बने होते हैं आपको डीएनए के बने होते हैं। लाइकेन सहजीवी पाए जाते हैं, तो लाइकेन जो सहजीवी हैं बताए हैं हम, शैवाल और कवक में पाए जाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, सारगैसो समुद्र का नाम पड़ा, तो सारगैसो तो शैवालों के कारण यह मतलब हल्का लाल होता है सारगैसो, इसीलिए समुद्र का रंग लाल भी होता है वहाँ का। नेक्स्ट देखते हैं, ऊर्जा का पिरामिड होता है, तो जो ऊर्जा का पिरामिड होता है हमेशा ही सीधा होता है, इस तरह से होता है पिरामिड। निम्न में कौन अजैविक कारक हैं? तो अजैविक कारक हैं आपको कार्बोहाइड्रेट, जल, ताप अजैविक कारक हैं, ध्यान रखेंगे। मनुष्य में किस प्रकार के गुणसूत्रों से लिंग निर्धारण होता है? तो लिंग निर्धारण होता है आपको ध्यान रखेंगे तो इसमें एक्स वाई, और एक्स वाई मनुष्य का ही होता है और महिला का होता है एक्स एक्स। सबसे बड़ा गुणसूत्र होता है, तो सबसे बड़ा गुणसूत्र ट्रिलियम में होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, सबसे छोटा गुणसूत्र है, सबसे छोटा गुणसूत्र आपको शैवाल, ऑप्शन हो जाएगा ए। जीन शब्द का पता जोहानसन ने कब लगाया था? तो यह लगाया था आपको 1909 में, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, डीएनए की क्रियात्मक इकाई है तो जो डीएनए की क्रियात्मक इकाई है जीन होती है। और गुणसूत्रों में पाए जाने वाले अनुवांशिकी पदार्थ को कहते हैं तो अनुवांशिकी पदार्थ को कहते हैं जीनोम, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, संपूर्ण जेनेटिक कोड का पता किसने लगाया? तो संपूर्ण जेनेटिक कोड का हरगोविंद खुराना, ऑप्शन हो जाएगा ए। और इन्हें इसके लिए आपको नोबेल पुरस्कार भी मिला था, ध्यान रखेंगे कब, उन्नीस सौ तिरासी में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट देखते हैं, सॉरी, हरगोविंद खुराना को जेनेटिक कोड के पता लगाने के लिए नोबेल पुरस्कार जो मिला था आपको वो उन्नीस सौ अड़सठ मिला था, और चंद्रशेखर को मिला था आपको उन्नीस सौ तिरासी में। ध्यान रखिएगा, जो चंद्रशेखर थे उनको मिला था आपको उन्नीस सौ तिरासी में, और हरगोविंद खुराना को मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में, ध्यान रखिएगा। जो चंद्रशेखर वैज्ञानिक थे। अनुवांशिक रोग रंग वर्णांधता में रोगी किस रंग का पहचान नहीं कर पाता है? तो यह जो पहचान नहीं कर पाता है लाल और हरा को, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, लाइकेन जो सूचक होते हैं, तो लाइकेन जो सूचक होते हैं किसके? तो वायु प्रदूषण के, ऑप्शन हो जाएगा ए। जीवों के प्राकृतिक चयन का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो यह प्रतिपादन करने वाले थे आपको डार्विन, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या होती है, तो इसमें गुणसूत्रों की कुल संख्या कितना होती है? छियालीस और तेईस जोड़े भी कह सकते हैं। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? तो यह मॉडल को प्रतिपादित करने वाले थे वाटसन एवं क्रिक। नेक्स्ट देखते हैं, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था, तो प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जो डीएनए का संश्लेषण किया था खुराना ने ही किया था। जीन अवस्थित होते हैं, तो जीन कहाँ अवस्थित होते हैं? तो ये गुणसूत्रों में अवस्थित होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, विकास का सिद्धांत को किसने प्रतिपादन किया था? तो विकास के सिद्धांत को चार्ल्स डार्विन ने प्रतिपादित किया था, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था आपको डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड द्वारा, जो कि यह दक्षिण अफ्रीका के डॉक्टर थे, ध्यान रखेंगे। वंशागति के नियम के अध्ययन को कहा जाता है, तो वंशागति के अध्ययन को अनुवांशिकी यानी जेनेटिक्स कहा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। पर्यावरण में अजैव, अजैव अवयव का उदाहरण है तो सभी जानते हैं, यह हो जाएगा वायु, वनस्पति, जानवर जो हैं सभी जैविक के उदाहरण हैं। उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया था, तो उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया था आपको ह्यूगो डी ब्रिज ने, ह्यूगो डी ब्रिज ने, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो यह किए थे आपको डार्विन ने, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट देखते हैं सेट, आपको सेट नंबर बत्तीस जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो सबसे बड़ा फूल है, तो जो सबसे बड़ा फूल है आपको रेप्लोसिया, ऑप्शन हो जाएगा ए। हवा में ध्वनि का वेग होता है, तो हवा में जो ध्वनि का वेग होता है तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, शुद्ध जल शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो शुद्ध जल का पीएच मान जो होता है सात होता है। और मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मनुष्य का जो वैज्ञानिक नाम होता है होमोसेपियंस होता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कांच का पीला रंग किस पदार्थ के कारण होता है? तो कांच का जो पीला रंग होता है आपको फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, धूप चश्मा के लेंस में किस कांच का प्रयोग होता है? तो यह होता है आपको क्रुक्स कांच का, ऑप्शन हो जाएगा ए। एक फैदम बराबर होता है, तो जो एक फैदम बराबर होता है छः फीट के, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, किस ताप पर सेल्सियस एवं फारेनहाइट पैमाने का मान समान होता है? तो यह समान होता है आपको ध्यान रखेंगे माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर, सेल्सियस और फारेनहाइट का मान समान होता है। लीची का खाने योग्य भाग है, तो लीची का जो खाने योग्य भाग है एरिल होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। सबसे छोटा फूल है, तो जो सबसे छोटा फूल है सभी जानते हैं बोल्फिया होता है, और सबसे बड़ा रेफ्लोसिया होता है। मलेरिया रोग में शरीर का प्रभावित होने वाला अंग है, तो उसमें होता है आपको प्लीहा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, किस रोग के रोकथाम के लिए बीसीजी का टीकाकरण लगाया जाता है? तो बीसीजी का टीकाकरण टीबी के लिए लगाया जाता है। और बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बैसिलस कॉलमेट ग्यूरिन होता है, इसको भी ध्यान रखेंगे। एक अश्वशक्ति एक अश्वशक्ति बराबर होता है, तो ये तो पॉपुलर क्वेश्चन है, सात सौ छियालीस वाट के। नेक्स्ट देखते हैं, एल्युमिनियम का निष्कर्षण किस अयस्क से किया जाता है? तो एल्युमिनियम का जो निष्कर्षण है, देखते हैं क्या क्या ऑप्शन दिया है। तो एल्युमिनियम का जो निष्कर्षण है आपको बॉक्साइट से किया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। द्रव धातु तत्व कौन सा है? तो जो द्रव धातु तत्व होता है आपको परा, पारा होता है। द्रव अधातु तत्व कौन है? तो द्रव अधातु तत्व ब्रोमीन होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, एक न्यूटन किसके बराबर होता है? तो एक न्यूटन दस पर घात पाँच डाइन के बराबर होता है। मलेरिया रोग का प्रमुख कारक क्या है? तो मलेरिया रोग का जो प्लाज्मोडियम है प्रमुख कारक है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, पानी का अपवर्तनांक कितना होता है? तो जो पानी का अपवर्तनांक होता है ध्यान दीजिएगा, इसमें होता है एक पॉइंट तीन तीन। विटामिन डी का आविष्कार किसने किया था? तो विटामिन डी का आविष्कार हॉपकिंस ने किया था, ऑप्शन हो जाएगा डी। हल्दी में पीला रंग का कारण होता है, तो हल्दी में जो पीला रंग का कारक है आपको कुरकुमिन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। गैसों में गैस का उदाहरण है, तो गैसों में गैस का उदाहरण है वायु, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है डायनेमो, ऑप्शन हो जाएगा सी। सेरीकल्चर किससे संबंधित है? तो सेरीकल्चर जो है रेशम उत्पादन से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा सी।
हृदय में विकार का पता लगाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है तो यह लाया जाता है आपको ईसीजी का, ध्यान रखिएगा ईसीजी का ऑप्शन हो जाएगा डी। खैरा रोग का संबंध किससे है? तो खैरा रोग का संबंध धान से है, ऑप्शन हो जाएगा ए। केल्विन स्केल पर कमरे का कमरे का सामान्य ताप कितना होता है? तो उसका होता है आपको 300 केल्विन। दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दूध में जो है लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, निम्न में कौन सा अदिश राशि है? तो कौन सा अदिश राशि है? तो विद्युत धारा जो है अदिश राशि है। टेटनस रोग किसके कारण होता है? तो टेटनस रोग जो होता है आपको बैक्टीरिया के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निर्वात में प्रकाश की चाल होती है, तो निर्वात में जो प्रकाश की चाल होती है तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड ही होती है और सबसे अधिक होती है। साधारण बातचीत की तीव्रता डेसिबल में कितनी होती है? तो डेसिबल में आपको होती है तीस से चालीस डिग्री सेल्सियस और पंचानवे डिग्री सेल डेसिबल से अधिक ध्वनि मानव के लिए आपको खतरा है। समुद्र जल का पीएच मान कितना होता है? तो समुद्र जल का पीएच मान होता है आठ पॉइंट चार। पोलियो रोग में शरीर का प्रवाहित होने वाला अंग है, तो जो प्रभावित होने वाला अंग है, प्रवाहित लिखा है यहाँ, प्रभावित होगा, तो प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? इसमें होगा तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन हो जाएगा सी। गेहूं में खाने योग्य कौन सा भाग होता है? तो गेहूं का खाने योग्य भाग होता है भ्रूण पोष होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। किस अम्ल का उपयोग सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है? तो सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है सल्फ्यूरिक अम्ल, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, पारा का न्यूनतम हिमांक कितना होता है? तो पारा का जो न्यूनतम हिमांक होता है माइनस उनतालीस डिग्री सेल्सियस पर पारा क्या होता है? जम जाता है। केल्विन पैमाने के किस बिंदु पर जल उबलता है? तो जल उबलता है आपको तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, जल का क्वथनांक डिग्री सेल्सियस में कितना होगा? तो जल का क्वथनांक डिग्री सेल्सियस में सौ डिग्री सेल्सियस होता है। निम्नलिखित में से किस रंग की सर्वाधिक तरंगदैर्ध्य होती है? तो सर्वाधिक जो तरंगदैर्ध्य होता है लाल रंग का होता है। सूर्य के प्रकाश में किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो देखिए जो प्रकीर्णन होता है बैगनी रंग का होता है, तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक लाल रंग का होता है। नेक्स्ट देखते हैं, अब टेस्ट पेपर तैंतीस देखते हैं, क्योंकि एक ही वीडियो में इसे समाप्त करना है। नेक्स्ट देखते हैं, तो ध्वनि का वेग अधिकतम होता है, तो जो ध्वनि का वेग अधिकतम होगा स्टील में होगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। किस रंग का तरंगदैर्ध्य कम होता है? तो किस रंग का तरंगदैर्ध्य? तो बैगनी रंग का जो तरंगदैर्ध्य होता है कम होता है। नेक्स्ट देखते हैं, वायु में ध्वनि का वेग होता है, तो वायु में जो ध्वनि का वेग होता है दाब से होता है। वायु में ध्वनि का वेग स्वतंत्र होता है दाब से, यानी कि दाब का ध्वनि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, तो घनत्व से, आर्द्रता से, तापमान से प्रभावित होता है। प्राथमिक रंग कहा जाता है, तो प्राथमिक रंग कहा जाता है लाल, हरा, नीला को, इसे लाहनी भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा लाहनी। नेक्स्ट देखते हैं, परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है तो परमाणु की जो प्रभावी त्रिज्या होती है दस पर घात माइनस दस मीटर होती है परमाणु की प्रभावी त्रिज्या। और तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है तो तंबाकू में विषैला पदार्थ निकोटीन होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, कैफीन कहाँ पाया जाता है? तो कैफीन जो होता है कॉफ़ी में पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। एक एवोगाड्रो संख्या का मान होता है तो एक एवोगाड्रो संख्या का मान होता है आपको छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस पर घात तेईस होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। इसे एक मोल भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? तो नींबू के रस का पीएच मान होता है दो पॉइंट चार, ध्यान रखेंगे। और नींबू में कौन सा अम्ल होता है? तो नींबू में जो अम्ल होता है साइट्रिक अम्ल होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। बॉक्साइड किसका महत्वपूर्ण अयस्क है? तो बॉक्साइड जो अयस्क है आपको एल्युमिनियम हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा डी। पीतल किसका है? तो पीतल, तो पीताजी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, पीता जी, तो तांबा जिंक हो जाएगा। तो इसमें देखिए तांबा जिंक किसमें ऑप्शन दिया हुआ है? तो तांबा जस्ता, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, पारा का अयस्क है, तो जो पारा का अयस्क है सीनेबार है, ऑप्शन हो जाएगा सी। ब्रोंज कांसा एक मिश्रण है, तो ब्रोंज कांसा जो मिश्रण है किसका मिश्रण है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा कॉपर एवं टीन का, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, बेसेमर प्रक्रम से बनाया जाता है, तो बेसेमर प्रक्रम से देखिए इसमें ऑप्शन क्या दिया हुआ देखते हैं। तो बेसेमर प्रक्रम से आपको इस्पात बनाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। कांच निम्नलिखित का मिश्रण होता है, तो कांच किसका मिश्रण होता है? तो बालू और सिलिकेट का, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, लोहा का शुद्धतम रूप है, तो लोहा का जो शुद्धतम रूप है पिटवा लोहा, ऑप्शन हो जाएगा बी। अधिकांश लोहा निम्न में से प्राप्त किया जा सकता है, तो यह प्राप्त किया जाता है हेमाटाइट से, ऑप्शन हो जाएगा ए। मानव द्वारा निर्मित प्रथम संश्लिष्ट रेशा है, यानी कि सिंथेटिक फाइबर्स है, तो सिंथेटिक फाइबर्स कौन सा है? तो इसमें नायलॉन है, ऑप्शन हो जाएगा ए। गन पाउडर किसका मिश्रण होता है? तो जो गन पाउडर मिश्रण होता है आपको ध्यान दीजिएगा सल्फर, चारकोल और सोरा का, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, गन धातु में होता है, तो गन धातु में क्या होता है आपको ध्यान दीजिएगा, तो गन धातु में होता है कॉपर और टीन, जिंक होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, टाका सोल्डर से बनी मिश्र धातु है, तो इसमें किसका मिश्र धातु होता है? तो सीसा टीन का, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्नलिखित में सबसे भारी धातु है, तो निम्नलिखित में सबसे भारी धातु कौन है? तो यूरेनियम है, इन सब में यूरेनियम है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संगठकों में शामिल है, तो प्रमुख संगठक में क्या शामिल है? तो लाइम, सिलिका और एल्युमिना, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, सबसे शुद्ध कोयले का प्रकार कौन सा है? तो जो सबसे शुद्ध कोयला है आपको एंथ्रासाइट होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है, तो जो सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है देखते हैं इसमें प्रोटीन होना चाहिए, क्या ऑप्शन दिया है इसमें, ऑप्शन के अनुसार देखते हैं।
तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपको प्रोटीन ही होता है सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ। तो पायरेक्स कांच मुख्य है, मुख्यतः है। पायरेक्स कांच क्या है? तो ये उष्मा प्रतिरोधी कांच होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, मेलाकोनाइट किस धातु का खनिज है? तो मेलाकोनाइट जो है आपको ध्यान दीजिएगा तांबा का है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पेट्रोल की मुख्य संगठक क्या है? तो पेट्रोल की जो मुख्य संगठक है ऑक्टेन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, गो दूध में पीलेपन का कारण क्या होता है? तो गो दूध में पीलेपन का कारण कैरोटीन है। पेट्रोलियम में पेट्रोलियम में जटिल का मिश्रण होता है, तो यानी किसका मिश्रण होता है? तो प्रोपेन और ब्यूटेन का पेट्रोलियम में जटिल मिश्रण होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, एसिड यानी अम्ल बदलता है, तो जो बदलता है आपको नीला लिटमस को लाल कर देता है एसिड, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, स्वर्ण निम्नलिखित में किस पदार्थ में घुल जाता है? तो स्वर्ण जो है सभी जानते हैं कि नाइट्रिक अम्ल में, सॉरी एक्वारेजिया में घुल जाता है। क्या होता है? एक्वारेजिया में जो स्वर्ण होता है घुल जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, अमीनो अम्ल मिलते हैं, तो जो अमीनो अम्ल मिलते हैं किसमें? तो प्रोटीन में मिलते हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। एपिकल्चर किससे संबंधित है? तो एपिकल्चर जो संबंधित है आपको मधुमक्खी पालन से, ध्यान रखिएगा पीसी कल्चर आपको मछली पालन हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन विषाणु के द्वारा होने वाली बीमारी है? तो विषाणु के द्वारा होने वाली बीमारी कौन है? तो पोलिया है, ध्यान रखिएगा पोलियो। मलेरिया रोग होता है, तो मलेरिया रोग होता है मादा एनाफिलीज मच्छर द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? मच्छर के द्वारा होता है मलेरिया रोग। अब नेक्स्ट देखते हैं अगला सेट जो कि टेस्ट पेपर चौंतीस है। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए तो मानव शरीर का कौन सा अंग टाइफाइड से मुख्य रूप से प्रभावित होता है? तो टाइफाइड से होता है आपको आंत, ऑप्शन हो जाएगा डी। पानी की गंदगी से फैलने वाला रोग है, तो पानी की गंदगी से सभी जानते हैं टाइफाइड ही होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। कैंसर अस्थि मज्जा के कौन से भाग को प्रभावित करता है? तो यह भाग को प्रभावित करता है ल्यूकेमिया को, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। एक्यूपंचर में अधिक प्रचलित है, तो एक्यूपंचर में ध्यान रखेंगे यह चीन में है। एक्यूपंचर एक मतलब कि इलाज करने की विधि है जो सुई चुभाकर इलाज किया जाता है। एम एम आर का टीका किस बीमारी में दिया जाता है? तो एम एम आर का टीका जो है ध्यान रखिएगा तो एक मिजल्स हो जाएगा, मम्स हो जाएगा, रेबीज यानी रुबेला, मिजल्स मम्स रुबेला में एम एम आर का टीका दिया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, एड्स का अर्थ होता है, तो एड्स का क्या अर्थ होता है? ध्यान रखिएगा अक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, इसे आप हंड्रेड परसेंट ध्यान में रखेंगे क्योंकि ये इससे एक एक अक्षर कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। जीवाणुओं की रोम जैसी संरचना को कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है आपको फ्लै फ्लैलेजिला कहा जाता है, फ्लैलेजिला कहा जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा अम्ल पेट के जीवाणुओं का नाश करता है? तो पेट के जीवाणुओं को नाश करता है आपको एच सी एल, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जिसका परिणाम है, जिसका परिणाम क्या है? तो रक्त का थक्का इसमें हीमोफीलिया रोग में नहीं जमता है। एक्यूपंचर क्या है? तो एक्यूपंचर जो है सुइयों के माध्यम से उपचार है और यह विधि जो चीन में प्रचलित है। डिप्थीरिया रोग से ग्रस्त होती है, तो डिप्थीरिया से सभी जानते हैं गला यानी श्वास नली होती है। नेक्स्ट देखते हैं, मलेरिया रोग प्रभावित करता है, तो मलेरिया रोग आपको हो जाएगा, देखते हैं ऑप्शन क्या दिया है इसमें क्या क्या, तो मलेरिया रोग जो प्रभावित करता है आपको प्लीहा को प्रभावित करता है यानी कि तिल्ली को। एड्स में डी का क्या तात्पर्य है? देखिए यहाँ दे दिया, तो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है, तो इसमें हो जाएगा डिफिशियंसी, ऑप्शन हो जाएगा सी। ग्लूकोमा और टेक्रोमा किस अंग का रोग है? तो यह रोग जो है आपको आँख का है, ऑप्शन हो जाएगा डी। हेपेटाइटिस रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो हेपेटाइटिस रोग में यकृत प्रभावित होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, रोग पानी के माध्यम से होता है, तो कौन सा रोग पानी के माध्यम से होता है? तो हैजा जो होता है आपको दूषित जल के कारण होता है। प्याज है, तो प्याज क्या है? तो इसमें बल्ब हो जाएगा, प्याज बल्ब है, ऑप्शन हो जाएगा बी। अदरक होता है, तो अदरक जो होता है निरूपांतरित है, तो अदरक क्या है? तना है, ऑप्शन हो जाएगा डी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं इसमें कि बांस किस कुल का पौधा है? तो बांस जो है आपको घास कुल का पौधा है, ऑप्शन हो जाएगा बी। सामान्य चीनी या केन शुगर किसे कहते हैं? तो इसे कहते हैं आपको सुक्रोज को, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, देखते हैं नाशपाती का खाने योग्य भाग है, तो नाशपाती का जो खाने योग्य भाग है गुद्देदार पुष्पासन होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। सेब का कौन सा भाग खाने योग्य होता है? तो सेब का जो भाग होता है मांसल पुष्पासन खाने योग्य होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, आलू का उदाहरण है, तो आलू किस प्रकार का उदाहरण है? आलू रूपांतरित तने का उदाहरण है, ऑप्शन हो जाएगा सी। काली मिर्च पादप है एक, तो काली मिर्च कैसा पादप है? तो यह झाड़ी है, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। नेक्स्ट देखिए, पौधे के किस भाग से जूट की प्राप्ति होती है? तो तना से होती है, ध्यान रखिएगा। तो 24 का आपको देखते हैं इसमें ऑप्शन क्या दिया हुआ है, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा देखिए सी दिया हुआ है तना, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। रंजक व खाद्य पदार्थ बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसमें प्रयोग किया जाता है कैरामल का, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, कपास प्राप्त होता है, तो कपास किससे प्राप्त होता है? तो बीज से, ऑप्शन हो जाएगा सी। प्याज परिवर्तित रूप है, तो प्याज जो है तने का परिवर्तित रूप है, ऑप्शन हो जाएगा ए।
होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो होमोसेपियंस जो वैज्ञानिक नाम है मनुष्य का ही है। पैंथेरा टिग्रिस बाघ का होता है और रैना टिग्रिना मेढक का होता है। तारपीन का तेल किस पेड़ से प्राप्त किया जाता है? तो यह प्राप्त किया जाता है चीड़ से, ऑप्शन हो जाएगा डी। लौंग प्राप्त होती है तो लौंग किससे प्राप्त होती है? तो पुष्प कलिका से लौंग प्राप्त होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, शहद का मुख्य घटक क्या है? तो शहद का जो मुख्य घटक होता है आपको फ्रक्टोस होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो रेबीज के टीके की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है तो हाइड्रोपोनिक्स जो संबंधित है किससे है? तो मिट्टी के बिना पौधे की वृद्धि से, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, पौधे के लिए अच्छा उर्वरक है तो पौधे के लिए जो अच्छा उर्वरक है ध्यान रखेंगे तो इसमें यूरिया हो जाएगा यानी कि नाइट्रोजन। नेक्स्ट देखते हैं, बीज की बुआई के समय सामान्यतया किस उर्वरक का उपयोग किया जाता है? तो उर्वरक होता है आपको पोटास। उर्वरकों में कौन सा तत्व अनुपस्थित होता है? तो उर्वरक में जो होता है क्लोरीन नहीं होता है, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, फास्फोरस उपस्थित होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको सेट नंबर ध्यान रखेंगे, सेट नंबर पैंतीस है और देखते हैं इसे। असत्य फल उत्पन्न होता है तो असत्य फल उत्पन्न होता है पुष्प क्रम से, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, सत्य फल उत्पन्न होता है तो सत्य फल उत्पन्न होता है किससे? अंडाशय से, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। कार्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है? तो यह आँख का भाग है, ध्यान रखिएगा, और कार्निया ही नेत्रदान में दिया जाता है। घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? तो यह होता है आपको आयोडीन की कमी से। नेत्रदान में दाता के आँख का कौन सा भाग प्रत्यारोपित किया जाता है? तो, तो हो गया कार्निया, ऑप्शन हो गया ए। नेक्स्ट देखते हैं, किस मानव अंग में सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल उत्पादित होता है? तो कोलेस्ट्रॉल जो उत्पादित होता है ध्यान रखिएगा लीवर में होता है, यकृत, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, ऑप्थेल्मिक संबंधित है तो ऑप्थेल्मिक किससे संबंधित है? तो आँख की जो चिकित्सक होते हैं उसे ऑप्थेल्मिक कहते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा इस तरह से डी। मशरूम से बहुतायत में मिलता है तो इससे तो सभी जानते हैं प्रोटीन मिलता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन, अधिकतम शाकाहारी प्रोटीन पाए जाते हैं तो ऑप्शन हो जाएगा आपको दालों से, यानी अधिकतम जो शाकाहारी है प्रोटीन किससे पाते हैं, किससे पाते हैं? तो पाते हैं आपको दाल से। नेक्स्ट देखते हैं, तंबाकू में पाया जाने वाला रसायन है, तो तंबाकू में जो पाया जाने वाला रसायन निकोटीन होता है। कौन सा विटामिन यकृत में संचित किया जा सकता है? तो जो विटामिन आपको ए रहता है संचित किया जाता है यकृत में। मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है? तो हड्डियों की जो संख्या सर्वाधिक होती है अंगुलियों में होती है। नेत्र गोलक किस सेट द्वारा चालित होता है? तो किस सेट द्वारा चालित होता है? तो आप ध्यान रखेंगे इसमें हो जाएगा आपको छः मांसपेशियों द्वारा चालित होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, क्वाशियोरकर तथा मारामर्स बीमारी किसकी कमी के कारण होता है? तो यह होता है आपको प्रोटीन की कमी से कारण, ऑप्शन हो जाएगा सी। डायबिटीज मधुमेह का कारण होता है, तो डायबिटीज जो मधुमेह का कारण होता है इंसुलिन की कमी, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, खून का थक्का किस विटामिन की कमी के कारण नहीं बनता है? तो जो खून का थक्का होता है आप ध्यान रखिएगा विटामिन के की कमी से नहीं बनता है। सबसे अधिक लोहा पाया जाता है, तो जो सबसे अधिक लोहा पाया जाता है हरी सब्जियों में, और हरी सब्जियों में किसमें? तो पालक में, ध्यान रखिएगा पालक में। नेक्स्ट देखते हैं, एलर्जी प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न रोग है, तो एलर्जी प्रतिक्रिया के कारण होता है दमा। एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन किसकी रोकथाम के लिए दिया जाता है? तो यह दिया जाता है आपको टिटनेस के लिए, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, कौन सा रोग ठीक नहीं किया जा सकता है? तो ध्यान रखें कलर ब्लाइंडनेस जो अंधापन है यह अनुवांशिक रोग होता है और इसे ठीक नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, विडाल टेस्ट का उपयोग किसकी संभावना की जांच के लिए किया जाता है? तो विडाल टेस्ट होता है टाइफाइड के लिए, सभी जानते हैं। एस्टिग्मेटिज्म एक बीमारी है, तो यह आंख की बीमारी है, ऑप्शन हो जाएगा बी। चेचक के टीके की खोज सर्वप्रथम किसने किया था? तो सभी जानते हैं कि यह एडवर्ड जेनर ही किए थे चेचक की टीके की खोज। मवेशियों में अर्गोटिज्म रोग होता है, तो मवेशियों में जो अर्गोटिज्म होता है कवकों से होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, ओ आर टी किसके रोगोपचार से, और देखते हैं इसमें दिया होगा, संबंधित है, तो आपको संबंधित है किससे? तो अतिसार से, ऑप्शन हो जाएगा डी। एच I we संबंधित है, तो एच I we सभी जानते हैं कि एड्स से संबंधित है, और इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो ह्यूमिनो इम्यूनो वायरस होता है, ह्यूमिनो इम्यूनो वायरस, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, निमोनिया रोग किस अंग को प्रभावित करता है? तो जो निमोनिया रोग होता है फेफड़े को प्रभावित करता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। निमोनिया किसके कारण होता है? तो जो निमोनिया होता है आप ध्यान रखेंगे बैक्टीरिया के कारण होता है निमोनिया। नेक्स्ट देखते हैं, रिकेट्स है एक बीमारी, तो रिकेट्स कैसी बीमारी है? तो हड्डियों से संबंधित है। किसके इलाज में कीमोथेरेपी उपयोग किया जाता है? तो, तो सभी जानते हैं कैंसर के इलाज में किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, स्पॉन्डिलाइटिस बीमारी किसे प्रभावित करती है? तो स्पॉन्डिलाइटिस जो बीमारी होती है मेरुदंड को प्रभावित करती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, एथलीट फुट रोग किससे संबंधित है? तो एथलीट फुट रोग जो होता है आपको फंगस से उत्पन्न होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, टिटनेस रोग किस जीवाणु से होता है? तो टिटनेस जो रोग होता है आपको क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी से होता है। देखिए टिटनस और टिटेनी होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। इसे धनुष टंकार भी रोग कहते हैं कि जब मनुष्य को हो जाता है तो इस तरह से धनुष की तरह अकड़ जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, टिटनेस बीमारी को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो यह जाना जाता है आपको लॉकजा, यानी लॉक हो जाता है। जितना भी आपको जहाँ जोड़ों का दर, जोड़ों का हड्डी रहेगा वहाँ क्या हो जाएगा, लॉक हो जाएगा। सर्वप्रथम जीवाणु का पता लगाया था तो ये तो सभी जानते हैं ल्यूवेनहॉक ने। लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी? तो यह संबंधित है किससे? ग्रीस वैज्ञानिक आर्किमिडीज से। जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान का जनक दोनों ही किसे कहा जाता है? अरस्तु कहा जाता है। ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, अब आ गया इसमें छत्तीस, तो छत्तीस देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, तो निम्नलिखित में कौन सा वायु प्रदूषक नहीं है? तो कौन वायु प्रदूषक नहीं है? तो ध्यान रखिएगा ओ टू जो है वायु प्रदूषक नहीं है, तो एस ओ टू, सी ओ और एच टू एस जो वायु प्रदूषक हैं। प्रथम जीव की उत्पत्ति कब हुई थी? तो प्रथम जो जीव की उत्पत्ति हुई थी जल में हुई थी और तीन दशमलव आठ अरब वर्ष पहले हुई थी। ध्यान रखिएगा अरब वर्ष पहले, और उसमें भी कौन होता? तो शैवाल का हुआ था। ध्यान रखिएगा शैवाल का। यह जो क्वेश्चन है तीन दशमलव आठ अरब वर्ष बिहार एसआई के 2021 में दूसरा पाली में पूछा गया था। जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, इस कथन का सत्यापन किया तो किसने किया? तो ये किए ओपेरी ने, ऑप्शन हो जाएगा डी। पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होती है? तो पौधे के बीजों से प्राप्त होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। निकोटीन पाया जाता है, तो निकोटीन किसमें पाया जाता है? तो ध्यान रखेंगे तंबाकू की पत्ती में। कीटभक्षी पौधा कौन है? तो कीटभक्षी जो पौधा है ड्रोसरा जो है कीटभक्षी पौधा है, आप घटपर्णी भी कह सकते हैं। डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार मिला, तो किसे नोबेल पुरस्कार मिला? तो वाटसन एवं क्रिक को, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, अनुवांशिकता के जन्मदाता हैं, तो अनुवांशिकता के जन्मदाता कौन है? तो मेंडल जो है अनुवांशिकता के जन्मदाता हैं। आलू क्या है? तो ध्यान रखिएगा आलू जो है एक प्रकार का तना है, ऑप्शन हो जाएगा बी। चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम तैयार किया, तो चेचक के वैक्सीन को सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? तो इसमें किया था डॉक्टर जेनर, यानी एडवर्ड जेनर ने किया था, ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित में कौन सी बीमारी पर काबू पा लिया गया है? तो कौन सी बीमारी पर काबू पा लिया गया है? तो टीबी पर जो है काबू पा लिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के लोगों की वसा में पाया जाता है, तो इसमें पाया जाता है एक से तीस P P M D D T, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखिए, प्राकृतिक कीटनाशक एजारडिकटिन प्राप्त होता है तो किससे प्राप्त होता है? तो यह नीम के पेड़ से प्राप्त होता है। एंटीबायोटिक होती है तो एंटीबायोटिक दवाएं होती है। निम्नलिखित में कौन दूध को दही बनाता है? तो यह तो सभी जानते हैं कि यह लैक्टोबैसिलस होता है। इन्फ्लुएंजा यानी एच वन एन वन को अधिक प्रचलित रूप से जाना जाता है तो इसे जाना जाता है आपको स्वाइन फ्लू के नाम से, ध्यान रखिएगा। और बर्ड फ्लू होता है, ध्यान रखिएगा, तो जो बर्ड फ्लू होता है तो एच फाइव एन वन होता है, बर्ड फ्लू होता है तो एच फाइव एन वन होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, रडार का आविष्कारक कौन था? तो रडार का आविष्कारक रॉबर्टसन वाटसन है। मनुष्य में एल्फा टॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इसमें अंग प्रभावित होता है, ऑप्शन देखते हैं, तो इसमें अंग जो होता है यकृत होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी बारह में क्या होता है? कोबाल्ट होता है। इनमें से रक्त दाब का मापक यंत्र कौन सा है? तो रक्त दाब का मापक यंत्र होता है स्फिग्नोमैनोमीटर, ऑप्शन दिया होगा तो हो जाएगा आपको सी स्फिग्नोमैनोमीटर। नेक्स्ट देखते हैं, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? तो विद्युत उत्पन्न करने के लिए आप ध्यान रखेंगे यूरेनियम का उपयोग किया जाता है। लोलक की कालावधि होती है, तो लोलक की जो कालावधि होती है देखते हैं ऑप्शन क्या दिया हुआ है, तो लंबाई के ऊपर निर्भर करती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? तो जो चुंबकीय सुई होती है उत्तर की तरफ हमेशा संकेत करती है और कंपास इसी से बनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? तो तंतु को गर्म करके करते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे उत्पन्न होती है? तो यह होती है आपको चंद्रमा से, ऑप्शन हो जाएगा डी। कमरे को ठंडा किया जा सकता है, तो कमरे को जो ठंडा किया जा सकता है संपीड़ित गैस को छोड़ने से, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग करने का क्या तरीका है? तो रंगों को जो अलग करने का तरीका है, एक प्रिज्म से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सूर्य ग्रहण तब होता है जब, तो सूर्य ग्रहण कब होता है? तो चंद्रमा जब बीच में हो, चंद्रमा जब बीच में हो, इस तरह से मान लीजिए ये सूर्य हो गया और यहाँ यह ये क्या हो गया, चंद्रमा हो गया, यह पृथ्वी हो गया, तब जाके क्या होगा, सूर्य ग्रहण होगा एक सीधी रेखा में। सबसे छोटा दिन कब होता है? तो सबसे जो छोटा दिन होता है ध्यान रखिएगा 22 दिसंबर को होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। सोने को घोला जा सकता है, तो सोने को घोला जा सकता है नाइट, ध्यान रखेंगे तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा एक भाग नाइट्रिक अम्ल, ध्यान रखेंगे तो ऑप्शन हो जाएगा सी। सोने को घोला जा सकता है तो तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा एक भाग नाइट्रिक अम्ल, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, चूहा विष मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ से बनता है? तो यह बनता है आपको जिंक फास्फाइड से, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो हाइड्रोजन को जलाने से आपको जल बनेगा, ध्यान रखिएगा जल यानी कि पानी। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखते हैं सेट नंबर आपको सैंतीस जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, तो मायोग्लोबिन में कौन सा धातु होता है? तो मायोग्लोबिन मायोग्लोबिन में होता है लोहा, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? तो एस्पिरिन जो मिलती है आपको एक पेड़ से मिलती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, पीतल कौन सी धातुओं का मिश्रण होता है? तो पीतल जो है आप ध्यान रखेंगे तांबा और जस्ता पिताजी का होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है, यानी किसके तालाब में? तो क्लोरीन के कारण होती है, जल जाती है। जब वैद्युत ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है तब क्या होता है? तब उसमें ध्यान रखेंगे कि 30 परसेंट उष्मा की हानि होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? तो शक्कर के किण्वन से इथाइल एल्कोहल बनता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। अम्ल वर्षा होती है तो अम्ल वर्षा किससे होती है? तो कारखानों से होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, गेहूं की खेती के लिए कौन से उर्वरक उपयोग करेंगे? तो गेहूं की खेती के लिए आपको नाइट्रोजन, ऑप्शन हो जाएगा ए। जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है, तो जब पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? तो सभी जानते हैं कि जो इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं बदलेगा, क्योंकि चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण एक बटा छः है पृथ्वी की अपेक्षा। आप लिफ्ट में खड़े हैं, लिफ्ट में फर्श पर आपके भार द्वारा रहा बल क्या होगा? तो यह जो बल होगा इसमें ऑप्शन दिया होगा, तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपको लिफ्ट में 9.8 मीटर प्रति सेकंड के त्वरण से नीचे आते समय शून्य होगा, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है? तो सभी जानते हैं कि यह होता है आपको टीन और शीशे का एक मिश्र धातु होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। पीतल के बर्तनों को कलई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं है, तो निकलने वाला धुआं कौन सा है? तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपको अमोनियम और हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, जस्ते के एक आयतन भाग घनत्व इकहत्तर सौ यानी कि सात हज़ार सौ किलोग्राम प्रति मीटर घन क्यूब को दो आयतन भाग तांबा घनत्व आठ हज़ार नौ सौ किलोग्राम प्रति घन क्यूब से मिलाने पर पीतल बनता है। तो पीतल का घनत्व होगा, तो पीतल का घनत्व कितना होगा? तो तिरासी हज़ार किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब होगा। तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, अल्कोहलिक खमीर का आखिरी उत्पाद क्या होता है? तो आखिरी उत्पाद होता है आपको इथाइल अल्कोहल, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि वह अभिक्रिया करता है। वह अभिक्रिया किससे करता है? तो कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से। तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, तो वह धातु कौन सी है? तो वह धातु देखते हैं ऑप्शन इसमें कौन दिया है, तो इसमें हो जाएगा आपको तांबा। चूँकि तांबा हरा हो जाता है, हम लोग भी देखे हैं। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम क्या है? तो गैस का नाम सभी जानते हैं कि उसमें एसिटिलीन ही होता है। तो देखिए एथिलीन और एसिटिलीन, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन है एक, तो क्या है? देखते हैं ऑप्शन इसमें क्या है, तो यह एक क्या है? एस्टर है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, जस्ते को एक बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि है, तो विद्युत लेपन की विधि है, ध्यान रखिए कि बर्तन को ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ते को धन ध्रुव बनाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। वायु में कौन सी नोबेल गैस नहीं होती है? तो वायु में जो नोबेल गैस नहीं होती है रेडॉन होती है, लेकिन भूकंप के समय यह उपस्थित हो जाती है। शुष्क बर्फ क्या होता है? तो शुष्क बर्फ जो होता है आप ध्यान रखेंगे ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है, डी टू ओ। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा विटामिन खून के जमने में आवश्यक होता है? तो कौन सा होता है? तो विटामिन के, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्नलिखित में कौन सा हार्मोन है? तो कौन सा हार्मोन है? तो इंसुलिन क्या है? हार्मोन है, ऑप्शन हो जाएगा सी। विकास का कारण है, तो विकास का कारण क्या है? तो पीढ़ी पीढ़ी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में क्या होगा? अनुकूलन, तभी विकास होगा। क्लोरोफिल में कौन सी धातु का आयन पाया जाता है? तो इसमें पाया जाता है आपको मैग्नीशियम का, ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट देखते हैं सेट नंबर अड़तीस, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए सेट नंबर अड़तीस, पहला प्रश्न इसमें, निम्नलिखित में कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग नहीं है? तो कौन सा है? तो सामने वाले चपटे दांत कृतंक जो अवशेषी अंग नहीं है। तो निक्टेटिंग पर्दा, कर्णपाली की कर्णाभ मांसपेशियां और वर्मी अपेंडिक्स, यह अवशेषी अंग है। अवशेषी अंग का तात्पर्य होता है कि इस का शरीर में कोई काम नहीं हो, जो अपेंडिक्स का कोई शरीर में काम है नहीं है, लेकिन यह रहने से मनुष्य को दिक्कत है, यही अवशेषी अंग है। नेक्स्ट देखते हैं, सर शर्कराओं में सबसे मीठी होती है, तो शर्कराओं में सबसे जो होती है फ्रक्टोज होती है, सबसे मीठी होती है। इस सदी की शुरुआत में हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? तो हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? राइट ब्रदर्स ने कब किए थे? तो 1901 में किए थे। नेक्स्ट देखते हैं, टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो टेलीस्कोप की जो खोज है आपको गैलीलियो ने किया था, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्नलिखित में देखते हैं ऊपर करके, निम्नलिखित में किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो बीटा किरण में, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो इसकी बीच की दूरी करते हैं तरंगदैर्ध्य, ऑप्शन हो जाएगा बी। पदार्थ के संवेगों के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है? तो कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा द्रव्यमान। बल गुणनफल है, तो बल जो गुणनफल है किसका है? द्रव्यमान और त्वरण का बल क्या है? गुणनफल है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी राशि सदिश राशि नहीं है? तो कौन सी राशि सदिश रहती नहीं है? तो आयतन जो है सदिश राशि नहीं है। एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य है, तो एक किलोमीटर दूरी का तो एक हज़ार मीटर से तो सभी जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र क्या है? तो त्वरण ज्ञात करने का तो ए बराबर यानी त्वरण बराबर भी माइनस यू बटा में टी होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा। यह सूत्र याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट देखते हैं, सल्फर हेक्साफ्लोराइड अणु का आकार यानी कौन सा होता है? तो इसका आकार देखते हैं कौन सा होता है, इसमें ऑप्शन क्या दिया हुआ है? तो जो इसका आकार होता है ध्यान दीजिएगा अष्टफलकीय होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। अब नेक्स्ट देखते हैं, एक, एक तत्व यक्स की बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन है, हाइड्रोजन के साथ इसके यौगिक का कौन सा सूत्र होगा? तो हाइड्रोजन के साथ होगा आपको एक्स एच फोर, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म क्या है? तो सामान्य गुणधर्म जो होता है बेसिक और एसिडिक होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होगी? तो उस तत्व की जो द्रव्यमान संख्या होगी चार, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा इलेक्ट्रॉनिक स्वरूपण धातु तत्वों के लिए होता है? तो धातु तत्वों के लिए होता है दो आठ आठ दो, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है? तो, तो सभी जानते हैं कि निषेचन की क्रिया अंडवाहिनी में होती है। थोड़ा समय मिल रहा है तो आप भी अपना गेस कर सकते हैं, इस तरह से आपका रिवीजन हो जाएगा। थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाले अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? तो अंतःस्रावी जो हार्मोन है आपको टी एस एच हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, कशेरुकी रज्जु में कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती है? तो कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती है? तो इकतीस, ऑप्शन हो जाएगा सी। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र जो होता है आपको ध्यान रखेंगे कशेरुकी रज्जु में, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा धातु रोशनी के बल्ब में फिलामेंट के रूप में प्रयोग होता है? तो वह धातु हो जाएगा आपको टंगस्टन, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में किसे शुष्क बर्फ कहते हैं? तो शुष्क बर्फ जो कहते हैं ध्यान रखिएगा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को, ऑप्शन हो जाएगा सी। महेश वर्णवाल एनसीईआरटी का पूरी बुक चैनल पर करा दिया गया है master video के रूप में एक एक विषय का, आप उसे देखकर लाभ उठा सकते हैं। निम्न धातुओं में कौन सामान्य ताप पर द्रव है? तो सामान्य ताप पर कौन द्रव है? तो पारा जो है सामान्य ताप पर द्रव है। सौर ऊर्जा निम्न में किससे प्राप्त होती है? तो सौर ऊर्जा जो प्राप्त होती है, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन दिया हुआ है, यह सूर्य से ही प्राप्त होती है, सभी जानते हैं। निम्न में कौन सी धातु अर्धचालक के रूप में ट्रांजिस्टर में प्रयोग होता है? तो अर्धचालक के रूप में होता है जर्मेनियम, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, टरबाइन एवं डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करते हैं? तो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करते हैं तो मैकेनिकल ऊर्जा को, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, पढ़ने में काम आने वाले ग्लास लेंस किस प्रकार के लेंस से बनते हैं? तो ये लेंस से बनते हैं किस प्रकार के? उत्तल, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्न में सबसे सख्त कौन सा है? तो सबसे सख्त आपको हो जाएगा हीरा, ऑप्शन हो जाएगा ए। ठोस कपूर से कपूर बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं तो क्या कहते हैं? ध्यान रखिएगा, ऊर्ध्वपातन कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न पदार्थों में कौन सा पदार्थ खाने के लिए वस्तुओं के परिरक्षण में प्रयोग किया जाता है? तो यह प्रयोग किया जाता है सोडियम बेंजोएट का परिरक्षण में, मतलब उसके खराब होने से बचाने के लिए प्रयोग किया जाता है। डॉक्टर द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस है, तो यह हास्य गैस है नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको सेट नंबर जो है कि उनतालीस। अब देखिए इसमें पहला प्रश्न, वाहनों से निकलने वाली गैस कौन सी है? तो वाहनों से निकलने वाली जो गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड है, बहुत ही विषैली गैस होती है। खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः है, तो इसमें गैस आपको हो जाएगा, ध्यान रखेंगे मीथेन, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन सा पदार्थ साबुन बनाने में प्रयुक्त होता है? तो साबुन बनाने में जो प्रयुक्त होता है वनस्पति तेल का होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो सभी जानते हैं डायलिसिस कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने में जरूरी होता है, तो कौन सा विटामिन है? तो विटामिन सी है, ऑप्शन सी हो जाएगा।
निम्न में किसकी कमी से मधुमेह होता है? तो किसकी कमी से मधुमेह होता है? तो इंसुलिन की कमी से क्या होता है? मधुमेह रोग हो जाता है, यानी कि डायबिटीज होता है। पौधे एवं पेड़ों को खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है आपको फोटोसिंथेसिस, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रतिक्रिया को तेज करने के लिए उत्तरदायी पदार्थ है, तो उत्तरदायी पदार्थ आपको हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, एंजाइम, ऑप्शन सी। प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? आर्यभट्ट को छोड़ा गया था आपको ध्यान रखिएगा 19 अप्रैल 1975 को रूस से छोड़ा गया था। नेक्स्ट देखते हैं, इनसैट टू ए कब छोड़ा गया था? तो इनसैट टू ए दस जुलाई उन्नीस सौ बानवे को छोड़ा गया था, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं अब, पानी का अधिकतम जो घनत्व होता है होता है पानी का घनत्व तो चार डिग्री सेल्सियस पर। दाढ़ी बनाने के काम में लाते हैं, तो दाढ़ी बनाने के काम में अवतल दर्पण, ताकि बड़ा फिगर दिखाई दे और कटे ना। दोपहर के 12 बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देते हैं? तो यह दिखाई देते हैं, यह नहीं दिखाई पड़ेंगे क्योंकि सीधा प्रतिबिंब बनेगा। दूरदृष्टि निवारण के लिए काम में लेते हैं, तो इसके निवारण में लेते हैं उत्तल लेंस, ऑप्शन हो जाएगा सी। फ्यूज का सिद्धांत है, तो फ्यूज का जो सिद्धांत है विद्युत का उसमें प्रभाव, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश का शून्यावकाश के वेग अनुमानतः होता है, तो इसका अनुमानतः वेग क्या होता है? तो ध्यान रखेंगे तीन गुणे दस पर घात आठ मीटर प्रति सेकेंड। अब तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, धोने के सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो धोने के सोडा का तो N A two C O three होता है, N A two C O three. शुष्क बर्फ है, तो शुष्क बर्फ क्या है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, रासायनिक उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? तो यह माना जाता है आपको H two S O four यानी सल्फ्यूरिक अम्ल। परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं, तो परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, निम्न गैस को अश्रु गैस की तरह काम में लेते हैं, तो अश्रु गैस की तरह काम में लेते हैं, ध्यान रखिएगा, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा एस ओ टू, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, किस धातु किस धातु से बनाया हवाई जहाज तथा रेल डिब्बे में पुर्जे के नाम से लिया जाता है? तो यह तो सभी जानते हैं, इसका हो जाएगा एल्यूमिनियम से ही बनाया जाता है ताकि हल्का होगा। नेक्स्ट देखते हैं, आंतों में रोग के निदान में निम्न किरणों का उपयोग किया जाता है, तो किस किरण का प्रयोग किया जाता है? तो एक्स किरणों का, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था, तो इसमें किए थे खुराना, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? तो जैव विकास को सर्वप्रथम लैमार्क ने समझाया, ऑप्शन हो जाएगा डी।
प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो प्रकाश संश्लेषण के लिए सी ओ टू गैस आवश्यक है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न रक्त वर्ग सर्वाधिक दाता होता है, तो, तो सभी जानते हैं कि वो सभी को रक्त देता है और ए बी सभी का लेता है। पुरुष जीन संगठक होता है, तो पुरुष जीन संगठक एक्स वाई होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश संश्लेषण होता है, तो प्रकाश संश्लेषण कहाँ होता है? तो ध्यान रखेंगे केवल दिन में होता है। प्रकाश संश्लेषण कब होता है? केवल दिन में, सूर्य के प्रकाश में ही प्रकाश संश्लेषण होगा। प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है, तो इसकी जो प्रकृति होती है तरंग एवं कण के समान होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगभग यानी कि लगने वाला समय लगभग कितना होता है? तो इसमें जो समय लगता है लगभग आठ मिनट तीस सेकेंड। तीस सेकेंड का तात्पर्य हो गया कि आठ मिनट जो बीस सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। ये तीन सेकेंड सभी दिया है, ध्यान रखिएगा। सूर्य के प्रकाश को धरती तक पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है? तो यह सेकेंड दिया हुआ है, यहाँ गलती हो जाएगा, ध्यान रखिएगा मिनट होगा, आठ, आठ दशमलव तीन मिनट होगा, ठीक है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे, यह गलती दे दिया है, इसे सुधार लीजिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, ध्वनि का वायु में वेग अनुमानतः होता है, तो ध्वनि का वायु में जो वेग अनुमानतः होता है 332 मीटर प्रति सेकंड होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, इसमें देखिए सेट नंबर कौन दिया है, 40। इसमें पहला प्रश्न देखते हैं, पानी का घनत्व अधिकतम होता है, तो जो पानी का अधिकतम घनत्व होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर होता है। सर सी वी रमन को भौतिक का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था, तो यह प्राप्त हुआ था 1930 में, रमन प्रभाव की खोज करने के लिए प्राप्त हुआ था। दूध उदाहरण है एक, तो दूध जो उदाहरण है तो किसका, इमल्सन का, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, एक पिकोग्राम बराबर होता है, तो एक पिकोग्राम जो बराबर होता है दस पर घात माइनस बारह ग्राम के, ऑप्शन हो जाएगा सी। स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए उसमें बढ़ाई जाती है किसकी मात्रा, तो इसमें हो जाएगा आपको क्रोमियम को होना चाहिए, तो क्रोमियम की मात्रा को बढ़ाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते हैं, क्यों क्यों प्रदान नहीं किए जाते हैं? तो एलपीजी द्वारा चौक हो जाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है, तो क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है, ध्यान रखेंगे, इसमें हो जाएगा रंगीन पदार्थों के प्रभाव के आसवन में, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में कौन सा अम्ल सिरके में उपस्थित होता है? तो सिरके में जो उपस्थित होता है एस्टिक अम्ल, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र होता है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सभी जानते हैं कि C A S O four H two O होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्नलिखित में किसमें कार्बन नहीं होता है? तो किसमें कार्बन नहीं होगा? तो ग्रेफाइट, हीरा, कोयला सभी में कार्बन होता है, तो इनमें से कोई नहीं।
नेक्स्ट देखते हैं, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है तो इसमें कौन हो जाएगा? संलयन अभिक्रिया। देखते हैं ऑप्शन क्या दिया हुआ है, तो देखिए इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपको बी, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। अब देखते हैं विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो विटामिन सी का तो एस्कॉर्बिक अम्ल, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जा सकता है, तो किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जा सकता है, तो हेमाटाइट द्वारा लोहा प्राप्त किया जा सकता है, चूँकि हेमाटाइट लोहे का ही अयस्क है और सबसे बेस्ट है। एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटय होता है, तो एक बैटरी में होता है आपको सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, यदि किसी ऐनक के लेंसों की शक्ति दो डायोप्टर हो तो इसकी फोकस दूरी होगी, तो इसकी फोकस दूरी कितनी होगी ध्यान रखेंगे पचास सेंटीमीटर, ऑप्शन हो जाएगा सी। सौ वाट का बिजली का बल्ब यदि दस घंटे जले तो बिजली खर्च कितना होगा, तो बिजली जो खर्च होगा एक इकाई होगा। यानी जितना भी आता है उतना का देखिए गुणा करके सबको एक हज़ार का भागा दे देना है, यही सिंपल बात है। आप एक हज़ार का भागा दीजिएगा तो कट जाएगा, तो एक इकाई होगा। और पाँच कहेगा कि पाँच रुपये खर्च होता है तो इसमें पाँच का गुणा कर दीजिएगा, ध्यान रखेंगे। दस दिन कहेगा तो दस, इसमें दस का और गुणा कर दीजिएगा, एक हज़ार का भागा दे दीजिएगा, सभी इसी तरह से आ जाते हैं। भारी पानी वह होता है, तो भारी पानी क्या होता है, तो जिसमें हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप ले लेता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा छोटा कर लेते हैं क्योंकि इसमें ऑप्शन ज़्यादा दिए हुए हैं। ठंडे के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी को प्रातःकाल छुए तो लोहे का गुटका ठंडा लगता है, क्यों लगता है, तो इसमें लकड़ी की तुलना में लोहा ऊष्मा का अच्छा चालक है, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक होती है वह, तो जानते ही हैं अठहत्तर परसेंट क्या, नाइट्रोजन। ऑप्शन देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है, तो ध्यान रखिएगा इसमें हो जाएगा आपको नाइट्रोजन। अब नेक्स्ट देखते हैं, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, तो ये तो सभी जानते हैं कि बृहस्पति है, और इसका उपग्रह कौन है, गैनीमीड। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है, तो सेल्सियस स्केल पर कितना होता है, सैंतीस डिग्री सेल्सियस। परमाणु नाभिक के अवयव हैं, तो परमाणु जो नाभिक के अवयव हैं ध्यान रखेंगे, यह नाभिक में क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन क्या है, तो जो सक्रिय रसायन है ध्यान देंगे एलिथ्रिन होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें, ध्यान रखेंगे, जिसमें प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है, आपको आइसोटोप यानी कि समस्थानिक कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं, 20 वर्ष की आयु में मानव शरीर में हड्डियों की संख्या होगी लगभग, तो जो हड्डियों की संख्या हो जाएगी आपको ध्यान रखिएगा उसमें 206 होता है, तो इसमें 206 तो ऑप्शन नहीं दिया तो ऑप्शन हो जाएगा डी। स्त्रियों की तुलना में पुरुष वर्णांधता से अधिक पीड़ित हो सकते हैं, क्यों हो सकते हैं? तो उनमें केवल एक्स क्रोमोसोम होती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, बिजली की खपत किसके मापन पर आधारित होती है? तो यह खपत जो होती है ध्यान रखेंगे वाट पर आधारित होती है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं इसमें अगला इकतालीसवां सेट जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इकतालीस देखिए, देखते हैं इसमें पहला एचआईवी द्वारा होने वाला रोग है, तो एचआईवी द्वारा सभी जानते हैं एड्स होता है। एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, बार बार इस तरह से पढ़ने से याद हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है? तो सबसे बड़ा भंडार सौर ऊर्जा है, ऑप्शन हो जाएगा ए। जब सारा पेट्रोलियम और कोयला समाप्त हो जाएगा तो सौर ऊर्जा से ही काम चलाया जाएगा। रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है, तो जो रेडियोधर्मी पदार्थ करता है तो बीटा किरण भी, अल्फा किरण भी, गामा किरण भी, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। जल की अस्थायी कठोरता का कारण है, तो जल की जो अस्थायी कठोरता का कारण है कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में सबसे भारी धातु है, तो जो सबसे भारी धातु होता है ऑप्शन में यूरेनियम होता है और इस तरह से ओस्मियम होता है। हास्य गैस क्या है? तो हास्य गैस आपको ध्यान रखेंगे नाइट्रस ऑक्साइड होता है हास्य गैस, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, प्रतिवर्ष पाँच लाख भारतीय एक रोग से मरते हैं, इसकी पहचान करें तो इससे टीबी यानी कि टीबी से मरते हैं, ध्यान रखिएगा टीबी को क्षय रोग भी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, जब हम बकरी या भेड़ का मांस खाते हैं तब हम ध्यान रखेंगे द्वितीयक उपभोक्ता होंगे, ऑप्शन हो जाएगा बी। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, तो डॉल्फिन जो वर्गीकृत किए जाते हैं किसमें? स्तनी में, ऑप्शन हो जाएगा ए। अपमार्जक क्या है? तो अपमार्जक जो है शोधन अभिकर्ता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, आर्कियोप्टेरिक्स है, तो आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? तो जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे, पौधे का सबसे, और उसमें देखते हैं क्या दिया हुआ आगे, महत्वपूर्ण अंग है तो इसमें महत्वपूर्ण अंग हो जाएगा पुष्प, यानी पुष्प से ही जनरेशन चलते रहेगा पौधे का, बीज बनेंगे, फल बनेंगे, फिर बीज बनेंगे, फल बनेंगे, वृक्ष बनेंगे। किस वनस्पति खाद्य में अधिकतम प्रोटीन होता है? तो इसमें होता है सोयाबीन में सबसे अधिक प्रोटीन पाया जाता है। सबसे लंबा जीवित वृक्ष है तो सबसे लंबा जो जीवित वृक्ष है सिकोवा है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीवन का उद्गम दो लाख वर्ष पूर्व हुआ था। इस युग में प्रोटोजोआ, शैवाल और जीवाणु थे। तो कब हुआ था? तो इसमें तो ऑप्शन दे ही दिया, ध्यान रखिएगा। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, इन दो लाख वर्ष पूर्व, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, सर्वदाता वर्ग के रक्तदाता का रक्त ग्रुप होता है तो कितना होता है? तो ओ होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। एस्पिरिन है तो एस्पिरिन क्या है? तो एंटीपायरेटिक है, यानी कि दर्द निवारक है। एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघटय होता है तो इसमें विद्युत अपघटय हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, डायनेमो, तो वैद्युत ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में बदलता है डायनेमो, ध्यान दीजिएगा, सॉरी डायनेमो जो है इसमें यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है और वैद्युत ऊर्जा जो मोटर होता है वैद्युत ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में बदलता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, यांत्रिक ऊर्जा भी कह सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, आकाश नीला लगता है क्यों? तो आकाश जो नीला लगता है ध्यान रखिएगा, लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्ण होती है, इसीलिए लगता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखते हैं, एक माइक्रोन बराबर होता है, तो एक माइक्रोन बराबर एक बटा में एक हज़ार मिलीमीटर के बराबर होता है। अतिचालकता का लक्षण है तो अतिचालकता का उच्च पारगम्यता, ऑप्शन हो जाएगा ए। सूर्य की किरणों कितने रंग में होते हैं? तो, तो सभी जानते हैं सात रंग। वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण है, इसमें हो जाएगा आपको पृष्ठीय तनाव के कारण वो क्या होता है, गोलाकार होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, कमरे में रखा रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलकर, तो खोलने से क्या होगा, अंततः आप अंततः कमरे को थोड़ा गर्म कर सकते हैं, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, किस खनिज से रेडियम प्राप्त किया गया था? तो सभी जानते हैं किस खनिज से प्राप्त किया गया था, तो पिच ब्लेंडे से किया गया था। इसका होता है यू थ्री ओ एट होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, तो परमाणु बम का जो सिद्धांत है नाभिकीय विखंडन पर, ऑप्शन हो जाएगा बी।
प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र होता है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र होता है C A S O four two H two O होता है, two into H two O होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नींबू खट्टा किस कारण से होता है? तो नींबू जो खट्टा होता है साइट्रिक अम्ल के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, वायु एक है, तो वायु क्या है? तो वायु ध्यान रखेंगे मिश्रण है, ऑप्शन हो जाएगा सी। अब नेक्स्ट पेपर देखते हैं, इसमें सेट जो कि इम्पोर्टेंट है। अब देखिए सेट नंबर आ गया टेस्ट पेपर बयालीस, तो इसे देखते हैं। विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा कथन असत्य है? तो कौन सा कथन असत्य है? तो जल में अधिक विलेयता होता है, यह कथन असत्य है। तो कौन सत्य है? विरंजक चूर्ण हल्के पीले रंग का चूर्ण है, ऑक्सीकरण है, तनु अम्ल की प्रतिक्रिया से क्लोरीन निष्कासित करता है, तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा ए और बाकी सही है। नेक्स्ट देखते हैं, पारद धातु है, तो पारद जो धातु है ध्यान रखेंगे पारद युग मिश्र धातु है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियां मर जाती है, क्यों मर जाती है? तो यह मर जाती है वे श्वास नहीं ले पाती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं? तो एक दूसरे को नर्तन द्वारा पहचानते हैं, ऑप्शन हो जाएगा सी। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? दो बार विकसित होते हैं बीस, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। मनुष्य, ध्यान रखेंगे कि मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है? तो मनुष्य की खोपड़ी में जो अस्थियां होती है तो कितनी होती है? आठ होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। आधुनिक मनुष्य का हाल का पूर्वज क्या है? तो आधुनिक मनुष्य का जो है क्रोमैग्नन मनुष्य है, ऑप्शन हो जाएगा बी। माँ पौधे की भांति पौधा मिलता है, तो किसमें मिलता है? तो आपको बीजों से और तना काट से, तो दोनों हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। अस्सी परसेंट से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ क्या होता है? तो सभी जानते हैं जल ही होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। इंसुलिन प्राप्त होता है, तो इंसुलिन जो प्राप्त होता है ध्यान रखिएगा डहेलिया की जड़ों से, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, हरगोविंद खुराना को ध्यान रखेंगे, हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया था? तो आविष्कार के लिए जीन संश्लेषण के लिए ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ अड़सठ में इन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। संसार का सबसे बड़ा पुष्प है, तो संसार का जो सबसे बड़ा पुष्प है ध्यान रखेंगे रेफ्लोसिया है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, तना काट आमतौर पर किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? तो प्रवर्धन में आपको गन्ना, यानी गन्ना को बोने के लिए गन्ने को काट के बोया जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। मटर पौधा है, तो मटर जो पौधा है शाक है। विकास का मुख्य कारक क्या है? तो विकास का जो मुख्य कारक है उत्परिवर्तन के कारण विकास होता है।
मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी, तो मनुष्य के शरीर में जो पैर की हड्डी खोखली होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है, तो भौतिक परिवर्तन होता है किसमें, तो ध्यान देंगे पानी में चीनी का घुलना क्या है, भौतिक परिवर्तन है। दूध से दही बनना, मोमबत्ती का जलना, हवा में चांदी के बर्तनों का काला होना, यह सब रासायनिक परिवर्तन है। तब कोई प्रतिक्रिया नहीं होती जब भाप गुजरती है ऊपर से, तो कहाँ से गुजरती है, तो एल्युमिनियम के ऊपर से कोई प्रतिक्रिया नहीं होगी। एल्युमिनियम का बर्तन रहता है तो कोई प्रतिक्रिया होता है, नहीं होता है। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है, तो स्टेनलेस स्टील लोहे और क्रोमियम का ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, निकोलस कोपरनिकस प्रसिद्ध हैं, तो निकोलस जो कोपरनिकस हैं यह बताते, यह बताने के लिए कि ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, न कि पृथ्वी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, शीघ्रो, शीघ्रोत्पादी रिएक्टर है, बिजली पैदा करने वाला एक नाभिकीय रिएक्टर जो बिजली उत्पन्न करता है, तो जो बिजली उत्पन्न करता है ध्यान रखेंगे इसके द्वारा इस्तेमाल की गई सामग्रियों को जलाने तथा उन्हें पुनः उपयोग करने के लिए, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, परमाणु ऊर्जा में भारतीय कार्यक्रम के जनक हैं, तो भारतीय कार्यक्रम के जनक हैं एच जे भाभा, ऑप्शन हो जाएगा बी। अंतरिक्ष विमान पर अनुसंधान और विकास का श्रेय जाता है, तो किसे श्रेय जाता है, तो विक्रम साराभाई को, ऑप्शन हो जाएगा बी। वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन प्रसिद्ध हैं, तो अल्बर्ट आइंस्टीन जो प्रसिद्ध हैं प्रकाश में विद्युत प्रभाव के लिए, तो ऑप्शन हो जाएगा बी, ध्यान रखेंगे। देखते हैं, देखिए इसमें तो पाश्चुराइजेशन एक प्रक्रिया है जिसमें, तो ध्यान रखेंगे क्या होता है, तो दूध को बहुत देर तक गर्म किया जाता है और एक निश्चित समय में अचानक ठंडा कर लिया जाता है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, एम्फीबिया बताता है, तो एम्फीबिया क्या बताता है, तो देखते हैं नेक्स्ट ऑप्शन क्या दिया हुआ है कि जल और स्थल दोनों पर रह सकने वाले पशुओं को, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। अब नेक्स्ट देखते हैं सेट, सेट नंबर आ गया तैंतालीस जो कि इम्पोर्टेंट है। मलेरिया के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो कौन सा कथन इसमें सत्य नहीं है, तो यह परजीवी कीट द्वारा पैदा की जाने वाली बीमारी है, यह सत्य नहीं है। तो यह मच्छरों द्वारा फैलाई जाती है, सही है। यह दलदली क्षेत्रों में अधिकतर होता है क्योंकि वहाँ मच्छर रहने से मच्छर रहते हैं तो मनुष्य को काटते हैं। इसके इलाज में क्लोरोक्वीन का उपयोग होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए, और बाकी सही है। क्लोरोक्वीन जो दवा है विश्व में सबसे अधिक भारत ही उत्पादन करता है। बीस नवंबर उन्नीस सौ संतानवे को छोड़े गए अमेरिकी स्पेस शटल का नाम था, तो उसका नाम था आपको कोलंबिया, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, गामा किरणें हैं, तो गामा किरणें क्या है, तो उच्च ऊर्जा वाले विद्युत चुंबकीय तरंग, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, नाभिकीय ऊर्जा परिवर्तन है तो नाभिकीय जो ऊर्जा परिवर्तन है यूरेनियम का अल्फा कणों से, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जिन धातुओं को पीट कर पत्थर का रूप दिया जा सकता है वह कहलाती है, तो वह कहलाती है आपको तन्य धातु, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नांकित में किसका और अधिक विभाजन नहीं किया जा सकता है, तो नहीं विभाजन किया जा सकता है, ध्यान रखेंगे अणु का ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सूर्य की परिक्रमा में सबसे कम समय लेता है या लेती है, तो ध्यान रखेंगे पृथ्वी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, एक उत्प्रेरक है, तो एक जो उत्प्रेरक है रासायनिक प्रतिक्रिया की दर को घटा या बढ़ा सकता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। पित्त का उत्सर्जन होता है, तो पित्त का उत्सर्जन यकृत द्वारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। प्रकाश रासायनिक प्रतिक्रिया है, तो प्रकाश जो रासायनिक प्रतिक्रिया है क्या होता है, तो यह प्रकाश द्वारा प्रारंभ होती है, यह प्रकाश द्वारा प्रारंभ होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। कॉपर सल्फेट का घोल जल में, तो जो जल में क्या होता है ध्यान रखेंगे, जल में नीले लिटमस को लाल बना देता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, एसिटिक अम्ल एक कमजोर अम्ल है, क्योंकि, तो क्यों कमजोर अम्ल है, तो इसका आयोनियन निम्न होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। एक त्रिआधारीय अम्ल का अणुभार 176 है, तो इसका समतुल्य भाग होगा, तो जो इसका समतुल्य भाग होगा अंठावन दशमलव छः छः होगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तांबे की मिश्र धातु है, तो तांबे की जो मिश्र धातु पीतल है, ऑप्शन हो जाएगा बी। चित्र खींचने में जिस धातु के हैलाइड का प्रयोग होता है वह कौन सी है, तो वह आपको ध्यान रखिएगा, आपको इसमें हो जाएगा चांदी है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, हृदय रोगियों को अधिक मात्रा में नहीं लेना चाहिए, तो, तो सभी जानते हैं वसा नहीं लेना चाहिए। जर्मन सिल्वर में सम्मिलित होता है, तो जर्मन सिल्वर में तो होता है आपको कॉपर, जिंक और निकिल होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। जर्मन तो जर्मन जा तानी, तो जा ता नी, तो ता जस्ता तांबा निकिल हो जाएगा, सूत्र है, इसे ध्यान रख सकते हैं, ट्रिक टाइप का। सीसा संचायकों में प्रयुक्त अम्ल होता है, तो सीसा संचायक में होता है H two S O four, option हो जाएगा सी। निम्नांकित में से किसमें कोबाल्ट होता है, तो किसमें कोबाल्ट होता है, तो विटामिन बी बारह में कोबाल्ट होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। पृथ्वी के भूपटल में सर्वाधिक होता है, तो पृथ्वी के भूपटल में ऑक्सीजन जो है सर्वाधिक होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जीव विज्ञान का पिता कहलाता है, तो जीव विज्ञान के पिता किसे कहे जाते हैं, अरस्तु को, ऑप्शन हो जाएगा बी। सबसे विशाल जीवित स्तनपायी है, तो सबसे जो विशाल है नीली व्हेल है, ऑप्शन हो जाएगा सी।
बर्फ पर चलते समय किसी को सरकने से बचने हेतु छोटे कदम से चलना पड़ता है, क्योंकि क्षुद्रतर कदम निश्चित करता है। किस बात को निश्चित करता है? तो बृहत प्रतिक्रिया बल को। ऑप्शन हो जाएगा सी। यदि पृथ्वी परिक्रमण बंद कर देती है तो इसकी सतह पर आभासी मान क्या होगा? इसकी सतह पर जो आभासी मान होगा सभी स्थानों पर एक सा रहेगा। ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, द्रव्यमान एवं एक ब्लॉक चिकना ऊर्ध्वाधर वृत्ताकार मार्ग से होकर नीचे की ओर फिसलता है तो गति के दौरान ब्लॉक रहेगा। तो गति के दौरान किस पर ब्लॉक रहेगा? तो ऊर्ध्वाधर संतुलन पर, क्षैतिज संतुलन पर और ये संतुलन पर, तो इसमें किसी पर नहीं रहेगा, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें डी। नेक्स्ट देखिए, किसी पिंड के सभी कण मूल बिंदु से आर दूरी पर स्थित हैं, तो मूल बिंदु से पिंड के द्रव्यमान के केंद्र की दूरी क्या होगी? तो जो केंद्र की दूरी होगी आपको आर होगी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रोजन अणु में कौन सा आबंध उपस्थित है? तो हाइड्रोजन जो अणु है उसमें कौन सा आबंध उपस्थित होता है? तो सहसंयोजक आबंध होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाया जाता है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है जिप्सम से बनाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। गोबर गैस में मुख्यतः होता है, तो गोबर गैस में मीथेन होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, हास्य गैस का रासायनिक सूत्र है, तो हास्य गैस का रासायनिक सूत्र होता है आपको एन टू ओ होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं इसमें सेट नंबर चौवालीस, तो सैलिनोमीटर यंत्र का प्रयोग होता है तो किसमें होता है? तो किसी घोल में लवण की मात्रा निर्धारित करने के लिए होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, चुंबकीय क्षेत्र अंतरक्रिया नहीं करता है, तो क्या नहीं करता है? तो स्थिर आवेशों के साथ, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान तक विद्युत शक्ति का वितरण उच्च प्रत्यावर्ती धारा वोल्टता पर किया जाता है, क्योंकि तो क्यों किया जाता है? तो विद्युत का अपव्यय कम होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। एक पंखे के नीचे बैठा हुआ आदमी ठंडा अनुभव करता है, यदि ताप मापक को पंखा के नीचे रखा जाए तो पाठ्यांक क्या होगा? तो जो पाठ्यांक होगा ध्यान रखेंगे यह केवल सामान्य तापक्रम दर्शाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। मानव आंख की रेटिना पर निर्मित प्रतिबिंब होता है, तो जो निर्मित प्रतिबिंब होता है ध्यान रखेंगे वास्तविक एवं उल्टा होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। जब श्री एक्स श्री वाई के साथ हाथ मिलाते हैं तो किस प्रकार का बल वे प्रयोग करते हैं? तो किस प्रकार करते हैं? तो दुर्बल बल प्रयोग करते हैं। जल में सामान्य लवण के घोल में होते हैं, तो जो सामान्य लवण के घोल में क्या होते हैं? तो इसमें देखिए ऑप्शन इधर दिया होगा, तो सोडियम के धनात्मक आयन एवं क्लोरीन के ऋणात्मक आयन बनते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसे। एच सी एल और H C three C O H से अधिक शक्तिशाली अम्ल है, क्यों? तो क्योंकि क्यों शक्तिशाली है? तो यह हाइड्रोजन आयन उत्पन्न करने हेतु संपूर्ण आयनित हो जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, जस्ता निम्न मिश्र धातु में उपस्थित नहीं है, तो जस्ता किसमें उपस्थित नहीं है? तो कांसा में, ऑप्शन हो जाएगा बी। शुष्क बर्फ कहलाता है, तो शुष्क बर्फ क्या कहलाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, आर्द्र हवा में लोहा के मोर्चा में शामिल है, तो लोहा के मोर्चा में जो शामिल है तो लोहा द्वारा इलेक्ट्रॉनों की हानि होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। एक धातु जिसे लौह के साथ मिलाकर स्टेनलेस स्टील बनाया जाता है वह है, तो वह क्या है? तो क्रोमियम है, ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्नलिखित में कौन अलौह धातु है? तो कौन अलौह धातु है? तो एल्युमिनियम जो है अलौह धातु है, ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक अभिक्रिया नहीं है? तो कौन रासायनिक अभिक्रिया नहीं है? तो जल में लवण का घुलना रासायनिक अभिक्रिया नहीं है। तो काष्ठ का जलना, दूध का दही परिवर्तन और लोहे में मोर्चा लगना रासायनिक है, जबकि जल का लवण घुलना रासायनिक नहीं है। विकासशील उन्नत फसलों में संस्करण उपयोगी है, तो संस्करण उपयोगी क्या है? तो जीनों का अनुकूल सम्मिश्रण उत्पादन करने में, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में फसलों में किसमें सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण से क्रिया होती है? जो सबसे से क्रिया होती है, तो आप ध्यान दीजिएगा, इसमें ऑप्शन दिया होगा, तो ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपको बी, गन्ना में, ऑप्शन हो जाएगा गन्ना में। मानव शरीर में दीर्घतम अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है? तो इसमें हो जाएगा अबटू थायराइड ग्रंथि, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, रेडियम प्राप्त होता है, तो रेडियम जो प्राप्त होता है पिच ब्लेंडे से होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। निम्न में कौन सर्वाधिक अस्थायी तत्व है? तो कौन सर्वाधिक सर्वाधिक अस्थायी तत्व है? तो सीसा, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, जल में घुलते समय सी ओ टू गैस उत्पन्न करती है, तो सी ओ टू गैस जो उत्पन्न करती है दुर्बल अम्ल को, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, सिरका का व्यापारिक नाम है, तो सिरका का जो व्यापारिक नाम है एस्टिक अम्ल है, ऑप्शन हो जाएगा सी। क्रायोजेनिक्स एक विज्ञान है जो संबंधित है, तो जो किससे संबंधित है? तो निम्न तापमान से, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश का तरंग सिद्धांत प्रतिस्थापित किया गया था, तो किसके द्वारा? तो ह्यूगेंस के द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था, ऑप्शन हो जाएगा बी।
जब किसी पिंड पर कोई स्थिर बल का प्रयोग किया जाता है जो यह एक समान से चलेगा तो किस पर, तो त्वरण से, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश की गति न्यूनतम होगी जब यह गुजरती है, तो जब गुजरती है आपको कांच से होकर, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, जब जीरो डिग्री से दस डिग्री सेल्सियस तक जल को गर्म किया जाता है तब जल का आयतन क्या होगा, तो जल का आयतन ध्यान रखेंगे पहले कमता है और बाद में बढ़ता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए पैंतालीस नंबर सेट देखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें पहला प्रश्न देखते हैं, किसी दी, दीपक की बत्ती से तेल ऊपर चढ़ता है तो किसके कारण, तो केशिकत्व क्रिया के कारण, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। मोटर कार में पश्च दृश्य के लिए कौन सा दर्पण का व्यवहार होता है, तो उसमें व्यवहार होता है, आप ध्यान रखेंगे उत्तल दर्पण का, ऑप्शन हो जाएगा डी। तड़ित चालक निर्मित होते हैं, तो जो तड़ित चालक निर्मित होते हैं तांबा से, ऑप्शन हो जाएगा बी। पदार्थ का लघुत्तम अंश है, तो पदार्थ का जो लघुत्तम अंश है क्वार्क होता है, सभी जानते हैं। निम्न में सर्वाधिक पारिस्थितिकीय ईंधन है, तो सबसे जो पारिस्थितिकीय ईंधन है हाइड्रोजन, क्योंकि यह ज़्यादा प्रदूषण इससे नहीं होता है। ईईजी का प्रयोग व्याधि के निदान में होता है, तो यह होता है आपको मस्तिष्क के इलाज में ईईजी का प्रयोग किया जाता है। रेडियो सक्रियता का आविष्कार करने वाले वैज्ञानिक हैं, तो रेडियो सक्रियता का आविष्कार करने वाले हेनरी बेकरेल, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, वैद्युतीय स्त्री में अभ्रक का प्रयोग होता है क्योंकि यह, ध्यान रखेंगे कि क्योंकि यह क्या होता है, ताप तथा विद्युत दोनों का कुचालक होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। किसी धातु के पृष्ठ के प्रति सेकेंड उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन्सों की इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपतित प्रकाश के गुण पर निर्भर करती है, तो किस पर निर्भर करती है, तो तीव्रता पर, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश के ध्रुवण से प्रकाश के किस गुण की पुष्टि होती है, तो होती है, आपको ध्यान दीजिएगा, प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा सूर्य, कौन सा ग्रह सूर्य का अट्ठासी दिनों में एक चक्कर पूरा करता है, तो यह आपको हो जाएगा बुध। नेक्स्ट देखते हैं, मार्स गैस के नाम से जानी जाती है, तो मार्स गैस के मीथेन जाना जाता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखते हैं, बेलाडोना नामक औषधि पट्रोपा बेलाडोना नामक पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है, तो यह भाग से प्राप्त होती है पत्तियां से, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, जीन क्या है? तो जीन अनुवांशिक गुणों का वाहक है। एक एक जीन से दूसरे जीन परिवर्तित होता है तो जीवों का विकास होता है। क्रोमोसोम शब्द सर्वप्रथम किसने दिया था? तो क्रोमोसोम जो शब्द है वाल्डेयर ने सबसे पहले दिया था। लैंगरहैंस की दीपिकाएं कहाँ पाई जाती है? तो यह पाई जाती है आपको अग्नाशय में, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। रिकेट्स का रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो रिकेट्स जो होता है आपको विटामिन डी की कमी से होता है। बेरी बेरी रोग किसकी कमी से होता है? तो बेरी बेरी जो होता है थायमिन की कमी से होता है, विटामिन हो जाएगा बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, किसी वस्तु में जड़त्व का गुण किसके कारण से होता है? तो किसी जड़त्व का गुण किसके कारण से होता है? तो द्रव्यमान के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से आयल ऑफ पिंटर ग्रीन किसे कहते हैं? तो आयल ऑफ पिंटर ग्रीन कहते हैं आपको, ध्यान दीजिएगा मिथाइल सैलिसिलेट को, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, क्लोरोफिल में निम्नलिखित में क्या पाया जाता है? तो क्लोरोफिल में आपको ध्यान दीजिएगा मैग्नीशियम धातु पाया जाता है। प्रोटीन संश्लेषण किसके द्वारा किया जाता है? तो यह किया जाता है राइबोसोम द्वारा, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, तने का कार्य है, तने का क्या कार्य है? तो संवहन करना, संग्रहण करना, शाखाएं तथा पत्तियां उत्पन्न करना, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोलने से कमरे के ताप पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो कमरे के ताप पर प्रभाव, ताप बढ़ जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। किस विटामिन का रासायनिक नाम, रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है? तो सभी जानते हैं कि विटामिन ई का टोकोफेरॉल है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण में अधिक मात्रा में काम आने वाला रंग कौन सा है? तो इसमें लाल रंग प्रकाश संश्लेषण में सबसे अधिक प्रकाश संश्लेषण होता है। जापान के निवासी किस नामक शैवाल का उपयोग सलाद के रूप में करते हैं? तो सलाद खाते हैं, ध्यान रखेंगे अल्बा के रूप में, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, वह किरण जो न्यूट्रॉन के टूटने से बनती है तथा जिसका वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है कौन सा है? तो बीटा किरण, ऑप्शन हो जाएगा बी। आर्किमिडीज नामक प्रसिद्ध वैज्ञानिक ने कौन सा नियम प्रतिपादित किया था? तो यह प्रतिपादित किए थे आपको जल उत्प्लावन का नियम, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। जंपिंग जीन का सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादन किया था? तो यह प्रतिपादन करने वाले थे वैज्ञानिक बर्बरा मैक्लिन टाक ये थे, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, आप इसे एक नज़र पूरा देख लेते हैं तो निश्चित रूप से आप बहुत ही मजबूत स्थिति में होंगे। मानव रक्त होता है तो मानव रक्त कैसा होता है? क्षारीय होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी, क्योंकि इसका पीएच मान इतना होता है। जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है तो यह होता है वायरस, ऑप्शन सी हो जाएगा। केंद्रक की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो केंद्रक की जो खोज है रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा सी। डायस्टेज एंजाइम किसका पाचन करता है? तो डायस्टेज एंजाइम जो स्टार्च का पाचन करता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य घटक है, तो पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य घटक क्या है? तो सिलिका, चूना, एल्यूमिना, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, त्रिआयाम यानी थ्री डी लेजर में बीम की सहायता से छायाचित्र बनाने की विधि को क्या कहते हैं? तो इस विधि को आपको कहते हैं होलोग्राफी, तो सभी जानते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, दूध का पीएच मान कितना होता है? तो दूध का पीएच मान होता है 6.4 से 6.6 तक होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन कहाँ से प्राप्त होती है? तो ऑक्सीजन जो होती है जल से ही आती है। पेलाग्रा नामक रोग किसकी कमी से होता है? तो पेलाग्रा नामक जो रोग होता है नियासिन की कमी से होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। किस विटामिन की कमी से, और यह विटामिन बी थ्री होता है, ध्यान रखेंगे विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम नियासिन होता है। किस विटामिन की कमी से जनन क्षमता क्षीण हो जाती है? तो जनन क्षमता आपको विटामिन ई की कमी से होता है, टोकोफेरॉल वैज्ञानिक रासायनिक नाम होता है। ट्रिप्सिन क्या है? तो ट्रिप्सिन ध्यान दीजिएगा ये एंजाइम है, ऑप्शन हो जाएगा सी। प्यास का केंद्र कहाँ होता है? तो प्यास का जो केंद्र होता है हाइपोथैलेमस में होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, मरामस नामक रोग शरीर में कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो मांसपेशी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, क्वाशियोरकर किसकी कमी से होता है? तो क्वाशियोरकर होता है प्रोटीन की कमी से, ऑप्शन हो जाएगा डी। पोलियो किसके द्वारा होता है? तो पोलियो जो होता है विषाणु के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से अस्थायी कण है, तो अस्थायी कण कौन सा है? तो अल्फा कण जो है अस्थायी कण है। समस्थानिक परमाणुओं में, तो समस्थानिक परमाणुओं में प्रोटॉनों की संख्या समान होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, किस रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है? तो सबसे अधिक होगी आपको लाल रंग के, ऑप्शन हो जाएगा सी। इंसुलिन एक हार्मोन है जो स्रावित होता है, तो यह स्रावित होता है आपको सभी जानते हैं कि लैंगरहैंस ग्रंथि से ही होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, ट्यूबलाइट में समानता गैस भरी जाती है तो ट्यूबलाइट में जो होती है पारे के साथ पारे की वाष्प प्लस आर्गन होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो यह प्रयोग किया जाता है आपको सोडियम बेंजोएट का, ऑप्शन हो जाएगा डी। आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? तो आंसुओं में जो घुलने वाला पदार्थ है ध्यान दीजिएगा लाइसोजाइम एंजाइम होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। एंजाइम होते हैं तो एंजाइम क्या होते हैं? तो प्रोटीन होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। अगर साठ सेट को आप लगा लेते हैं तो निश्चित रूप से आप काफ़ी मजबूती। नेक्स्ट देखते हैं, तो लोहे में जंग लगती है, तो लोहे में जो जंग लगती है आपको पानी और ऑक्सीजन से लगती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। सूर्य के निरंतर ऊष्मा व प्रकाश मिलने का कारण क्या है? तो उसमें का आपको कारण हो जाएगा, सभी जानते हैं कि जो हाइड्रोजन होता है हीलियम में परिवर्तन होता है, जिससे संलयन अपक्रिया होती रहती है और सूर्य निरंतर ऊष्मा अभी पाँच बिलियन वर्ष तक देते रहेगा। अभी सूर्य जवान स्थिति में है। निम्नलिखित में झूठा सोना कहलाता है, तो झूठा जो सोना है आपको पायराइट कहलाता है, ऑप्शन हो जाएगा ये। ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग में शरीर का कौन सा तंत्र प्रभावित होता है? तो यह प्रभावित होता है आपको कंकाल तंत्र, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम उत्तरदायी है? तो एंजाइम उत्तरदायी है आपको एमाइलेज, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। हरित क्रांति की सफलता के लिए आवश्यक नहीं है, तो हरित क्रांति की सफलता के लिए ध्यान दीजिएगा, तो इसमें आपको मशीनीकरण आवश्यकता नहीं है। तो क्या है? तो पर्याप्त सिंचाई की सुविधा हो, उच्च उपज बीज यानी हाइब्रिड की उपलब्धता हो और रासायनिक उर्वरक और कीटनाशकों की उपलब्धता हो, तो सभी सही है, यह सही नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, औषधि जो दर्द दूर करती है तो कौन सी औषधि है? तो एनाल्जेसिक कहलाती है। मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो सभी जानते हैं स्टेपिस कान के पास होती है। सयनता का एसआई मात्रक किसके समतुल्य होता है? तो जो सयनता का एसआई मात्रक होता है ध्यान दीजिएगा, यह वाइज के दसवें गुने के समतुल्य होता है। नेक्स्ट देखते हैं, सोयाबीन में निम्नलिखित में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो सोयाबीन में जो प्रोटीन पाया जाता है ग्लिसिनिन पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सोयाबीन में तो प्रोटीन सबसे अधिक पाया जाता है, लेकिन कौन सा प्रोटीन होता है? तो ग्लिसिनिन, ध्यान रखिएगा ग्लिसिनिन। अब नेक्स्ट देखते हैं, कुकिंग गैस निम्नलिखित का मिश्रण होता है, तो, तो सभी जानते हैं ब्यूटेन और प्रोपेन का होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, अब सेट नंबर देखते हैं आपको सैंतालीस, जो कि अब करीबे करीब में हम लोग पहुंचे हैं।
किस रोग से पीड़ित रोगी को कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा लेने से मना किया जाता है? तो सभी जानते हैं, जिसको डायबिटीज यानी मधुमेह रहेगा उसको कम शर्करा लेने के लिए कहा जाता है। नींद की बीमारी किस प्रोटोजोआ के कारण होती है? तो यह प्रोटोजोआ ट्रिपैनोसोमा है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, रेफ्रिजरेटर में ताप का नियंत्रण कौन करता है? तो ताप का नियंत्रण होता है फ्रियॉन करता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, बीटी कल्चर संबंधित है, बीटी कल्चर तो अंगूर की खेती से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, टू फोर डी संबंधित है, तो टू फोर डी जो है खरपतवार नाशी से संबंधित है। किस तत्व की कमी से फीका रोग होता है? तो फीका जो रोग होता है आपको फास्फोरस की कमी से होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पटाखों के फूटने के बाद चमकता हुआ लाल रंग पटाखे में मौजूद किस धातु के कारण होता है? तो यह धातु होता है स्ट्रोंशियम के कारण होता है और बेरियम के कारण हरा रंग होता है। गुलाब से इत्र निकालने की विधि को किसने खोजा था? तो यह तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, असमत बेगम, ऑप्शन हो जाएगा बी। मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो इसमें प्रचुरता होती है विटामिन ए की। नेक्स्ट देखते हैं, धातु के तार में विद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? तो विद्युत धारा का जो प्रवाह होता है इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। लोहे की चादर को गैल्वेनाइजेशन करने के लिए उसके घोल में डुबाया जाता है, तो उसके घोल में क्या डुबाया जाता है? जस्ता, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, पौधे की वृद्धि रिकॉर्ड करने के लिए परासंवेदी यंत्र यानी क्रेस्कोग्राफ का निर्माण किस भारतीय वैज्ञानिक ने किया था? तो ये किए थे आपको जगदीश चंद्र बसु, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मानव के किस कशेरुकी पर खोपड़ी का संपूर्ण भार स्थित होता है? तो होता है एटलस पर, ऑप्शन हो जाएगा ए। मानव में डायफ्राम का उपयोग निम्नलिखित में से किस क्रिया के लिए किया जाता है? तो डायफ्राम का किया जाता है श्वसन, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। वायु में ध्वनि का वेग होता है, तो वायु में जो ध्वनि का वेग होगा तापमान के घटने से घटता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्नलिखित में कौन सी गैस उच्चतम ऊष्मीय मान रखती है? तो यह रखती है आपको भाप अंगार गैस, ऑप्शन हो जाएगा बी। एक्यूपंचर क्या है? एक्यूपंचर तो सुइयों के माध्यम से उपचार, जो कि यह चीन में किया जाता है, एक विधि है। नेक्स्ट देखते हैं, एक्यूपंचर इसे कहा जाता है। मनुष्य के शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती है? तो मनुष्य के शरीर में 206 हड्डियां होती है और बाल्यावस्था में 300 हड्डियां होती है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन ऊर्जा प्रदान नहीं करता है? तो कौन ऊर्जा प्रदान नहीं करता? तो विटामिन जो है यह शरीर का रक्षक कहा जाता है और प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट सभी ऊर्जा उत्पादक हैं। स्लैग नाम किसे दिया जाता है? तो स्लैग नाम जो है आप ध्यान रखेंगे गलित सिलिकेट को दिया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। पायरोमीटर से मापा जाता है तो पायरोमीटर से उच्च ताप मापा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, कच्ची चीनी का रंगहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है वह है एनिमल चारकोल। देखते हैं ऑप्शन क्या दिया हुआ है, तो इसमें देखिए आपको हो जाएगा ऑप्शन एनिमल चारकोल, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। किससे टेप रिकॉर्डर की टेप लेपित रहती है? तो यह टेप लेपित रहती है आपको फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, जब इनो का लवण जल में डाला जाता है तो बुलबुले बनते हैं, इसका कारण क्या है? इसका कारण है आपको C O two carbon dioxide. Krebs चक्र कहाँ संपन्न होता है? तो सभी जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। प्रकाश संश्लेषण एवं श्वसन दोनों के लिए आवश्यक है, तो दोनों के लिए क्या आवश्यक है? साइटोक्रीम, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। परितंत्र यानी इकोसिस्टम में ऊर्जा का स्रोत है, तो ऊर्जा का स्रोत तो सभी जानते हैं सूर्य ही होता है, सौर ऊर्जा। लाल मिट्टी का लाल रंग क्योंकि इसमें पाया जाता है, तो लाल मिट्टी का लाल रंग किसके कारण से होता है? तो लोहा के कारण से होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। निम्नलिखित में किस विटामिन को टोकोफेरोल के नाम से जाना जाता है? तो टोकोफेरोल के नाम से जाना जाता है, ध्यान दीजिएगा, विटामिन आपको टोकोफेरोल के नाम से किसे जाना जाता है? तो विटामिन ई को जाना जाता है। और कैल्सीफेरोल हो गया आपको विटामिन सी, और विटामिन बी हो गया थायमीन, और विटामिन के हो गया फिलोक्विनोन, तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा इसका सी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में बेकिंग सोडा कौन सा है? तो कौन सा बेकिंग सोडा है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट, बेकिंग तो बाइकार्बोनेट, ऑप्शन हो जाएगा बी। हीलियम की खोज किसने की थी? तो हीलियम की जो खोज है लोकियर ने की थी। निम्नलिखित में सेरेड लेड कौन है? तो सेरेड लेड जो होता है आपको P B three O four होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, पिच ब्लेंड अयस्क है, तो पिच ब्लेंड किसका है? तो रेडियम का है, ध्यान रखिएगा, U three O eight pitch blende का होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं आपको जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नेक्स्ट सेट तो 48 देखिए, देखते हैं 48 का पहला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सी जीवन को नष्ट कर देता है लेकिन भवनों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है? तो कौन सा है? तो यह न्यूट्रॉन बम है, ऑप्शन हो जाएगा ए।
एक प्रोटॉन को दूसरे प्रोटॉन के पास ले जाने पर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? तो यह अपरिवर्तित रहती है। ध्यान रहेंगे, ऑप्शन हो जाएगा ये अपरिवर्तित रहती है। सीवी रमन को किस विशिष्ट अध्ययन के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो यह प्रदान किया गया था, ध्यान रखिएगा आपको, प्रकाश प्रकीर्णन के लिए। ऑप्शन हो जाएगा सी, कब? 1930 में। नेक्स्ट देखते हैं, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो सिंदूर का जो रासायनिक नाम है मर्क्यूरस सल्फाइड होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। विटामिन के का कार्य है क्या है? तो विटामिन के का कार्य है रक्त को थक्का जमाता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा वायरस द्वारा नहीं होता है रोग? तो कौन सा वायरस द्वारा? तो एथलीट फुट, इसमें कवक होता है, तो मेनिंजाइटिस, हाइड्रोफोबिया, हर्पीज जो होता है वायरस से होता है। विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। तिल्ली को कहते हैं, तो तिल्ली को क्या कहते हैं? तो ध्यान रखिएगा रक्त बैंक भी कहते हैं और आरबीसी का शमशान घाट भी कहते हैं, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, कवक और शैवाल के परस्पर संबंध से एक नया पादप वर्ग बनता है, तो सभी जानते हैं लाइकेन होता है। कौन सा ग्रह सर्वाधिक गैसों से घिरा है? कौन सा ग्रह है? तो इसमें यूरेनस हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, श्वेत प्रकाश को प्रिज्म से होकर गुजारने पर प्रिज्म के आधार की ओर कौन सा रंग प्राप्त होता है? तो कौन सा रंग प्राप्त होता है? तो यह बैगनी होता है। देखिए आधार की तरफ कह रहा है, जैसे यह प्रिज्म हो गया, इससे गुजारेंगे तो इस तरह से जो आधार की तरफ होगा यहाँ से जाएगा तो यह हो जाएगा आपको बैगनी। नेक्स्ट देखते हैं, हीमोफीलिया एक अनुवांशिक रोग है जो उत्पन्न होता है, तो यह उत्पन्न होता है, आपको ध्यान दीजिएगा, रक्त का स्कंदन न होने से, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, विद्युत तीव्रता का मात्रक क्या होता है? तो विद्युत तीव्रता का न्यूटन प्रति कूलाम होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। प्रोटीन को निम्न में कौन सा एंजाइम पचाता है? तो प्रोटीन को पचाता है ट्रिप्सिन एंजाइम, ऑप्शन हो जाएगा बी। किस विधि से पृथ्वी की आयु का परिकलन करते हैं? तो किस विधि से करते हैं? तो यूरेनियम डेटिंग विधि से। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की जो खोज है जे जे थॉम्सन ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, हरे फलों को कृत्रिम तरीकों से पकाने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो कौन सी? तो इथिलीन होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। रेटिनॉल निम्न में किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो सभी जानते हैं यह रेटिनॉल आपको हो जाएगा विटामिन ए और इसका रासायनिक नाम एक्सेरोफाइटाल भी है। विटामिन सी का एस्कॉर्बिक, विटामिन बी का थायमिन, विटामिन ई का टोकोफेरॉल। नेक्स्ट देखते हैं, धान में खैरा रोग किसकी कमी से होता है? तो धान में जो खैरा रोग होता है जस्ता यानी जिंक की कमी से होता है। निम्नलिखित में सबसे अधिक वृद्धि दर किस पादप की होती है? तो सबसे अधिक होता है बांस, जो कि पादप है। नेक्स्ट देखते हैं, ताप बढ़ने पर अर्धचालकों की चालकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो यह प्रभाव पड़ता है बढ़ जाती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण सबसे पहले किसने किया था? तो जीन का संश्लेषण जान लीजिए हरगोविंद खुराना ने किए थे और उन्नीस सौ अड़सठ में इसी कार्य के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है? तो गुलाबी क्रांति का जो संबंध है झींगा उत्पादन से है और प्याज उत्पादन से भी है। ध्यान रखिएगा, प्याज उत्पादन और झींगा उत्पादन दोनों से होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, मेरी कल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? तो मेरी कल्चर में उत्पादन किया जाता है समुद्री जीवों का, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन सा ग्रह सबसे अधिक गैसों से घिरा है? सबसे अधिक गैसों से घिरा है यूरेनस, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। टार्च में सेलों को किस समूह में रखा जाता है? तो टार्च को जो सेलों को समूह रखा जाता है, ध्यान रखेगा श्रेणी क्रम समूह में रखा जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? तो टिक्का रोग जो है मूंगफली से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा डी। सिनेबार किसका खनिज है? तो सिनेबार जो है आपको पारा का है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, डायनेमो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो डायनेमो जो होता है आपको विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। प्रोटीन को निम्न में कौन सा एंजाइम पचाता है? तो प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है ट्रिप्सिन, ऑप्शन हो जाएगा बी। बादलों पर किस रसायन का छिड़काव कर कृत्रिम वर्षा कराई जाती है? तो यह कराई जाती है आपको सिल्वर आयोडाइड का। सिल्वर आयोडाइड का उपयोग करके आप जब चाहिएगा तब वर्षा करा सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं उनचास, तो उनचास देखते हैं इसमें आप, तो निम्न में कौन से कठोर हैं? तो कौन से कठोर हैं ध्यान दीजिएगा, तो हीरा जो है सबसे कठोर है। पत्तियों में बना खाद्य पौधों के विभिन्न अंगों में किसके द्वारा पहुंचता है? तो यह पहुंचता है आपको फ्लोएम द्वारा, और जो आपको फ्लोएम होता है और जाइलम के द्वारा जल चारों तरफ पहुंचता है। फ्लोएम के द्वारा खाद्य जो रहता है खनिज लवण सभी पहुंचता है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण किस प्रकार के प्रकाश में अधिक होता है? तो सभी जानते हैं लाल में। प्रोटीन के विघटन द्वारा निर्माण होता है, तो निर्माण होता है आपको अमीनो अम्ल का, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, सोयाबीन में प्रोटीन की मात्रा कितनी प्रतिशत होती है? तो यह होती है आपको चालीस परसेंट। शुष्क वातावरण में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं? तो यह कहते हैं आपको जीरो फाइट, ऑप्शन हो जाएगा डी। और मरुद्भिद में जो मरुस्थल में उगता है उसे भी जीरो फाइटे बोलते हैं। सोल्डर किसका मिश्र धातु है? तो सोल्डर जो है आपको टीन और सीसा का है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में बाहर निकलता है तो बाहर क्या निकलता है? तो ऑक्सीजन ही निकलता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? तो आंसू में जो घुलने वाला पदार्थ है लाइसोजाइम, ऑप्शन हो जाएगा बी। रेफ्रिजरेटर में ताप को नियंत्रण कौन करता है? तो यह करता है आपको फ्रियोन, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, रासायनिक प्रयोग में उपयोग होने वाला लिटमस कागज किससे बनाया जाता है? तो यह बनाया जाता है आपको लाइकेन से, ऑप्शन हो जाएगा बी। ऑपरेशन थिएटर में किसी रोगी को बेहोश करने के लिए निश्चेतक के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो निश्चेतक के रूप में आपको अलग-अलग तरीकों से इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं कि इसमें ऑप्शन क्या दिया हुआ है। तो इसमें नाइट्रस ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। प्रोटीन संश्लेषण में कितने अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है? अमीनो अम्ल की बीस आवश्यकता होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। गेहूं का खाया जाने वाला भाग है, तो गेहूं का खाया जाने वाला भाग आपको भ्रूणकोश है, ऑप्शन हो जाएगा बी। पीलिया रोग किसकी अधिकता के कारण होता है? तो जो पीलिया रोग होता है ध्यान दीजिएगा बेलरूबिन के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। जब अधिक हो जाता है तो पीलिया रोग हो जाता है। पृथ्वी के ग्रह की भूस्थिर कक्षा की ऊंचाई कितनी होती है? तो इसकी जो ऊंचाई होती है छत्तीस हज़ार किलोमीटर होती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। गर्भ में शिशु के लिंग की पहचान किस विधि से की जाती है? तो यह विधि आपको ध्यान रखेंगे एमनियोसेंटेसिस विधि है, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर को सबसे ऊपर ऊपर रखने का क्या कारण है? तो ऊपर रखने का कारण है आपको जिससे वह संवहन धाराएं स्थापित कर अंदर के पूरे भाग को ठंडा कर सके, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, प्राकृतिक रबर एक बहुलक है, तो प्राकृतिक रबर जो बहुलक है ध्यान रखिएगा आइसोप्रीन का, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, माँ के दूध से शिशु को सबसे महत्वपूर्ण पदार्थ क्या मिलता है? तो यह मिलता है आपको एंटीबॉडीज, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। किस रोग के उपचार के लिए सर्पगंधा से प्राप्त होने वाला रेजरपाइन का इस्तेमाल किया जाता है? तो यह किया जाता है उच्च रक्तचाप के लिए, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, शरीर में निम्न में किसके निर्माण हेतु विटामिन बी बारह तथा फॉलिक अम्ल आवश्यक होते हैं? तो यह आवश्यक होते हैं लाल रक्त कणिकाओं के बनने के लिए, ऑप्शन हो जाएगा बी। कृष्ण छिद्र सिद्धांत का किसने प्रतिपादन किया था? तो यह प्रतिपादन करने वाले थे एस चंद्रशेखर, ऑप्शन हो जाएगा सी। और इन्हें तिरासी में नोबेल पुरस्कार मिला था। केंद्रीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपको कटक, उड़ीसा में, ध्यान रखिएगा। बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट आने से कैसे मौसम का संकेत मिलता है? यह संकेत जो होगा तूफानी होगा, ऑप्शन होगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण हेतु निम्नलिखित में कौन सा रसायन प्रयुक्त किया जाता है? तो यह प्रयुक्त किया जाता है आपको बेंजोइक अम्ल, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, मृदा सुधारक है तो मृदा सुधारक क्या है? तो जिप्सम, ऑप्शन हो जाएगा ए। त्वचा का रंग किसके कारण होता है? त्वचा का रंग जो होता है मेलानिन के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्न में कौन शाकनाशी नहीं है? तो कौन शाकनाशी नहीं है? तो डीडीसी शाकनाशी नहीं है। पीलिया रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? तो पीलिया रोग जो प्रभावित करता है यकृत से, ऑप्शन हो जाएगा डी। लाइकेन जिन दो वर्ग के पौधों से मिलकर बनता है वे कौन से हैं? तो वे आपको कवक और शैवाल हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश का रंग निर्धारण होता है, तो प्रकाश का रंग जो निर्धारण होता है तरंग दैर्ध्य से, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, आप सेट लगाइए, सेट लगाना परीक्षा के लिए बहुत ही अनिवार्य होता है। आप लगाते हैं तो निश्चित रूप से मजबूत स्थिति में आपकी समझ विकसित होगी। चमगादड़ों द्वारा परागण क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है आपको चिरेप्टोफिली, ऑप्शन हो जाएगा बी। टमाटर का खाने योग्य भाग होता है, तो यह खाने योग्य भाग होता है संपूर्ण फल, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में सबसे अधिक प्रत्यास्थ है, तो सबसे अधिक प्रत्यास्थ क्या है? तो ध्यान रखेंगे इस्पात जो है सबसे अधिक प्रत्यास्थ है। निम्न में कौन रक्त अल्पता का कारण नहीं है? तो रक्त अल्पता का कारण नहीं है, आपको ध्यान रखिएगा नियासिन जो नहीं है, तो लोहा, फोलिक अम्ल और साइ-, साइओमीन है। नेक्स्ट देखते हैं, मनुष्य के शरीर में कुल वजन में खनिजों का अंश कितना प्रतिशत होता है? तो इसमें चार प्रतिशत होता है। पीलिया रोग शरीर के किस भाग में गड़बड़ी से होता है? तो यह गड़बड़ी होता है लीवर, जब गड़बड़ी होगा तो पीलिया रोग हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, आकाशगंगा वर्गीकृत की गई है, तो आकाशगंगा जो वर्गीकृत की गई है सर्पाकार गैलेक्सी के रूप में, ऑप्शन हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट देखिए, सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो जो सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है नाभिकीय संलयन द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, शल्य क्रिया में आर्थोप्लास्टी क्या है? तो शल्य क्रिया में जो आर्थोप्लास्टी है कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा हार्मोन लड़ो या उड़ो हार्मोन कहलाता है? कौन सा कहलाता है? तो एड्रेनिल, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। प्रकाशीय सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? तो यह प्रयुक्त होने वाली जो गैस है आपको ध्यान रखेंगे इसमें नियॉन होता है। कौन गैस प्रयुक्त होता है? नियॉन, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा विस्फोटक पदार्थ नहीं है? तो कौन सा विस्फोटक पदार्थ नहीं है? तो नाइ ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो बी बारह में कोबाल्ट होता है। निम्नलिखित में कौन से जीव को नष्ट कर देता है लेकिन भवनों को कोई क्षति नहीं पहुंचाता है? तो आपको न्यूट्रॉन बम है, ऑप्शन हो जाएगा ये, पहले भी प्रश्न आ चुका था।
सीवी रमन को किस विशिष्ट अध्ययन के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो यह प्रदान किया गया था प्रकाश के प्रकीर्णन के लिए, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, एक प्रोटीन को दूसरे प्रोटीन के पास लाने में वैद्युत स्थिति ऊर्जा क्या होगी? तो यह ऊर्जा होगी आपको बढ़ती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, विटामिन के कार्य हैं, तो विटामिन के क्या कार्य हैं? तो ध्यान दीजिएगा रक्त का थक्का जमना, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, पोटेशियम क्लोरेट से ऑक्सीजन बनाने में किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो उत्प्रेरक कौन से? मैग्नीशियम डाइऑक्साइड, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, डूबते सूर्य का ताल, डूबते सूर्य का लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? तो किसके कारण से होता है? तो प्रकीर्णन के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, मोटर कार की, मोटर कार की साइड मिरर के रूप में उपयोग होता है, तो उपयोग होने वाला क्या है? उत्तल दर्पण, ऑप्शन हो जाएगा ए। आसमान में बादल छाए रहने पर हमें गर्मी क्यों लगती है? तो गर्मी लगने का कारण है बादल उष्मा का कुचालक होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। निम्न में कौन सी गैस वायुमंडल में अम्लीय वर्षा की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है? तो यह तो पॉपुलर क्वेश्चन है, सभी जानते हैं, एस ओ टू होता है। नेक्स्ट देखते हैं, क्लोरोफिल की संरचना में कौन सा पोषक तत्व शामिल है? तो कौन सा पोषक तत्व? तो मैग्नीशियम, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। दुग्ध ज्वर किसकी कमी से होता है? तो दुग्ध ज्वर जो होता है कैल्शियम की कमी से होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। करनाल बंट रोग किस फसल से संबंधित है? तो यह फसल है आपको गेहूं, ऑप्शन हो जाएगा बी। धान में खैरा रोग किसकी कमी से होता है? धान में जो खैरा रोग है आपको ध्यान रखेंगे जस्ता की कमी से होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। तरल पदार्थों से होकर न गुजर सकने वाली भूकंपीय लहर कौन सी है? तो भूकंपीय लहर जो आपको ध्यान रखिएगा कौन सी है? तो यस है, यानी कि सेकेंडरी वेव से, प्राइमरी वेव से गुजरती है, वेव तो सफा नहीं गुजरती है। वनस्पति घी के निर्माण में किस गैस का उपयोग होता है? तो वनस्पति घी के निर्माण में हाइड्रोजन का होता है, ध्यान रखिएगा हाइड्रोजन सल्फाइड का। नेक्स्ट देखते हैं, दूध को कुछ देर खुले में रखने पर उसका स्वाद यानी खट्टा किसके कारण से होता है? स्वाद, स्वाद किसके कारण से खट्टा हो जाता है? तो हो जाता है आपको लैक्टिक अम्ल से, ऑप्शन हो जाएगा ए। ठोस अवस्था में विद्युत धारा प्रवाहित करने वाला पदार्थ कौन सा है? तो यह पदार्थ है आपको ग्रेफाइट हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट देखते हैं, देखिए अब साठ नंबर देखेंगे आपको इक्यावन आ गया, साठ इसमें सेट है तो साठों को हम लोगों को तो देखना है। नेक्स्ट देखिए, शीशे के संचयन वाले सेल में किस अम्ल का प्रयोग होता है? तो यह अम्ल का प्रयोग होता है आपको सल्फ्यूरिक एसिड, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, यूकेलिप्टस के वृक्ष अधिक संख्या में कहाँ पाए जाते हैं? तो यह पाए जाते हैं आपको ध्यान रखिएगा नीलगिरी की पहाड़ियों में, ऑप्शन हो जाएगा डी। उत्तेजना के समय निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में उत्सर्जित होता है? तो उत्सर्जित होता है हार्मोन आपको एड्रीनलिन होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, पौधों में प्रोटीन निर्माण के लिए मुख्य आवश्यक तत्व है, तो मुख्य आवश्यक तत्व क्या है? तो ध्यान रखेंगे नाइट्रोजन, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, साइटोकाइनेसिस में किसका विभाजन होता है? तो किसका विभाजन होता है? तो कोशिका द्रव्य का, ऑप्शन हो जाएगा बी। नाइट्रीकरण जीवाणु होते हैं, तो नाइट्रीकरण जो जीवाणु होते हैं ध्यान रखिएगा परजीवी होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण एवं श्वसन दोनों के लिए आवश्यक होता है, तो दोनों के लिए क्या आवश्यक है? साइटोक्रोम, ऑप्शन हो जाएगा डी। डीएनए किसमें पाया जाता है? तो डीएनए जो है आप ध्यान रखेंगे माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। व्हेल मछली किस वर्ग में आती है? तो व्हेल मछली जो है स्तनधारी में आती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। कोशिकाओं के अंदर सूचनाओं का प्रवाह होता है, यह किससे होता है? आरएनए के द्वारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। वायुमंडलीय दाब का मान होता है, तो वायुमंडलीय दाब का मान होता है दस पर घात पाँच पास्कल, ऑप्शन हो जाएगा सी। पनामा रोग किससे संबंधित है? तो पनामा रोग जो है आपको केला से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, डॉक्टरों द्वारा प्रयोग में लाया जाने वाला स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो सभी जानते हैं परावर्तन के सिद्धांत पर। नेक्स्ट देखते हैं, एथलीट फुट नामक बीमारी किसके कारण होती है? तो यह किसके कारण से होती है? तो फंगस संक्रमण से। अम्ल वर्षा में किसकी अधिकता होती है? तो अम्ल वर्षा में आप ध्यान रखिएगा सल्फ्यूरिक अम्ल की जो है अधिकता होती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, चूहा के विष का रासायनिक नाम क्या है? तो चूहा के विष का रासायनिक नाम जिंक फास्फाइड है, ऑप्शन हो जाएगा ए। विटामिन जो किसी भी साग सब्जी द्वारा प्राप्त नहीं किया जा सकता है, तो कौन सा विटामिन है? तो विटामिन डी जो है किसी भी साग सब्जी द्वारा प्राप्त नहीं किया जा सकता है। सोरा से अल्कोहल किस विधि से बनाई जाती है? तो सोरा से जो अल्कोहल है ध्यान रखिएगा किण्वन विधि से बनाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है, तो बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट, ऑप्शन हो जाएगा बी।
ऑटोमोबाइल वाहनों द्वारा निष्कासित मुख्य नुकसानदेह गैस जिससे वायु प्रदूषण होता है तो क्या होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड, ऑप्शन हो जाएगा, ये सभी जानते हैं, इसमें सीसा भी निकलता है। मैलाथियान है तो मैलाथियान क्या है? तो कीटनाशी है एक मैलाथियान। हीलियम की खोज किसने की थी? तो हीलियम की खोज लोकियर ने की थी, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, अब देखिए नेक्स्ट, मानव में, मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो सबसे लंबी जो कोशिका होती है आपको ध्यान रखिएगा तंत्रिका कोशिका होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। पेंसिल का लिखा जाने वाला भाग किससे बना होता है? तो यह बना होता है आपको ग्रेफाइट से। क्वार्क्स के कण समझे जाते हैं जो उत्पन्न करते हैं, तो क्या उत्पन्न करते हैं देखते हैं ऑप्शन, तो यह आपको प्रोटॉन उत्पन्न करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, फलों को कृत्रिम रूप से पकाना किस रसायन का मुख्य गुण है? तो किस रसायन का मुख्य गुण है? तो ध्यान रखेंगे इसमें एथिलीन का, ऑप्शन हो जाएगा सी। आलू में झुलसा रोग का कारक क्या है? आलू में झुलसा रोग का कारण कवक है, ऑप्शन हो जाएगा डी। फसलों का कौन सा क्रम प्रोटीन की बढ़ती मात्रा के अनुरूप है? तो प्रोटीन की बढ़ती मात्रा के अनुरूप है आपको चना, मटर, मूंगफली, सोयाबीन, यानी सबसे अधिक होता है सोयाबीन में, उसके बाद मूंगफली में, उसके बाद मटर में, उसके बाद चना में, सबसे अधिक सोयाबीन में होता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाइड्रा किस वर्ग का प्राणी है? तो हाइड्रा जो है फाइलम सिलेंट्रेटा का प्राणी है, ऑप्शन हो जाएगा सी। बायोगैस किस क्रिया द्वारा उत्पन्न होती है? तो बायोगैस जो होता है किण्वन प्रक्रिया द्वारा उत्पन्न होती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। ओलेरीकल्चर के तहत किसका अध्ययन किया जाता है? तो ओलेरीकल्चर के तहत साग सब्जी का अध्ययन किया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, टाइप मेटल में किसका विघटन होता है? तो टाइप मेटल में आपका एंटीमनी, सीसा, टीन सभी का विघटन होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। मनुष्य में किस कशेरुकी पर खोपड़ी संपूर्ण भार होती है? तो यह होती है आपको एटलस, ये तो दो बार आ गया, ऑप्शन हो जाएगा डी, जो कि इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट देखते हैं सेट नंबर आपको बावन, तो इसमें पहला प्रश्न देखिए, देखते हैं लार का टैलिन किस माध्यम से सक्रिय होता है? तो यह सक्रिय होता है हल्का अम्लीय होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। पृथ्वी से पलायन वेग का मान कितना होता है? तो यह सभी जानते हैं ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। और सूर्य का पलायन वेग कितना होता है? तो जो सूर्य का पलायन वेग है बयालीस किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। बिना मिट्टी के पौधे को पोषक तत्वों से युक्त घोल में उगाने की क्रिया क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है आपको हाइड्रोपोनिक्स, ऑप्शन हो जाएगा बी। यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? तो यूरिया में होता है छियालीस प्रतिशत, ऑप्शन हो जाएगा सी। और सोयाबीन में कितना प्रोटीन होता है? चालीस प्रतिशत। एलिसा नामक परीक्षण किस रोग के निदान के लिए किया जाता है? तो सभी जानते हैं एड्स के लिए।
ईख में रेड रॉट नामक बीमारी का कारण क्या है? इसका बीमारी का कारण क्या है? फंजाई, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, लाल रक्त कण का जीवन काल होता है, तो लाल रक्त कण का जीवन काल 90 से 120 दिन होता है, ऑप्शन हो जाएगा। और श्वेत कण का तो 1 से 4 दिन होता है। ट्रेक्रोमा रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? तो ट्रेक्रोमा जो होता है आंख को प्रभावित करता है, ट्रेक्रोमा या ग्लूकोमा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन विटामिन जल में घुल जाता है? तो कौन सा विटामिन जल में घुल जाता है? तो विटामिन बी और सी जो है जल में घुलनशील है, ए डी ई के वसा में घुलनशील है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, टायलिन किस ग्रंथि से, किस ग्रंथि से उत्पन्न होता है? तो टायलिन एंजाइम यह होता है लार ग्रंथि से, ध्यान रखेंगे। ग्रेनाइट का अपसल्करण किस तरह की प्रक्रिया मानी जाती है? तो यह प्रक्रिया मानी जाती है, ध्यान रखिएगा, यांत्रिक अपक्षयन का। नेक्स्ट देखते हैं, मेरी कल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? तो मेरी कल्चर में उत्पादन किया जाता है, ध्यान रखेंगे, तो समुद्री जीवों का ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं इसमें, तो रॉकेट को उड़ाने में कौन सा ईंधन इस्तेमाल किया जाता है? तो इसमें इस्तेमाल किया जाता है आपको तरल हाइड्रोजन, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। ग्लूकोमा बीमारी मानव शरीर के किस अंग से संबंधित है? तो यह जो बीमारी है आँख से संबंधित है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको इसमें डी। गोल कृमि यानी निमेटोड से होने वाला रोग है, तो निमेटोड से होने वाला रोग फाइलेरिया है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जैनिको प्रौद्योगिकी है, तो जैनिको जो प्रौद्योगिकी है तो अनुवांशिक रोगों की पूर्व सूचना प्राप्त कर तरकीब की, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में किसमें प्रकाश की चाल अधिकतम होती है? तो जो प्रकाश की चाल अधिकतम होती है निर्वात में, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, किस विटामिन की कमी से शारीरिक वृद्धि में रुकावट आती है और व्यक्ति अरक्तता का शिकार हो जाता है? तो किसमें? तो यह होता है आपको विटामिन बी सिक्स में, पैराडॉक्सिन इसका रासायनिक सूत्र होता है, रासायनिक नाम होता है। वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वरुण ग्रह हरा प्रतीत होता है? तो हरा जो प्रतीत होता है, ध्यान रखेंगे, यह होता है आपको मीथेन की उपस्थिति के कारण। ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण के फलस्वरूप कितने अणु एटीपी का निर्माण करते हैं? तो यह करते हैं आपको अड़तीस, ये तो सभी जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, मानव चेहरा कितने हड्डियों से बना होता है? तो जो मानव चेहरा होता है, ध्यान रखेंगे, चौदह हड्डियों से बना होता है। लाल रक्तकण का जीवन अवधि कितना होता है? तो लाल रक्तकण का जीवन अवधि आपको सभी जानते हैं कि 120 दिन होता है। नेक्स्ट देखते हैं, समुद्री घोड़ा किसका उदाहरण है? तो समुद्री जो घोड़ा उदाहरण है मत्स्य वर्ग का, ऑप्शन हो जाएगा ये। खाना न चिपकने वाले बर्तनों में निम्नलिखित में किसकी एक पतली परत होती है? तो किसकी पतली परत होती है? तो टेफ्लॉन की, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, लौह अयस्क की सबसे उत्तम किस्म कौन सी है? तो लौह अयस्क की सबसे उत्तम किस्म मैग्नाटाइट है, ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। पृथ्वी से हम चंद्रमा के कितने प्रतिशत भाग को देख सकते हैं? तो इसमें देख सकने वाला भाग अधिकतम उनसठ परसेंट, नहीं तो नॉर्मल कंडीशन में सत्तावन परसेंट ही देख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, खट्टा दूध में उपस्थित होता है, तो खट्टा दूध में क्या उपस्थित होता है? तो लैक्टिक अम्ल। रॉकेट में प्रयुक्त ईंधन कहलाता है, तो यह कहलाता है आपको नोदक, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, तो सीमेंट का जमना कैसी प्रक्रिया है? तो सीमेंट का जो जमना है ध्यान रखिएगा ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया है। पानी जब जमकर बर्फ बन जाता है तो उसका आयतन क्या होता है? उसका आयतन आपको बढ़ जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, विद्युत बल्ब को भरने में प्रयोग किया जाता है, तो विद्युत बल्ब को भरने में आपको आर्गन का प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से वायरस द्वारा कौन सा रोग फैलता है? तो वायरस द्वारा जो होता है रोग आपको ध्यान रखिएगा पोलियो वायरस के द्वारा फैलता है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, सिल्वर पर काला धब्बा किसके कारण उत्पन्न होता है? तो सिल्वर पर जो काला धब्बा होता है ध्यान रखिएगा सल्फाइड के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या उपयोग होता है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो उपयोग होता है शल्य चिकित्सा में होता है, सांचा बनाने में होता है और मूर्तियां बनाने में होता है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं आपको सेट नंबर आप उसके बाद आ जाएगा तिरपन, तो तिरपन में पहला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी के ध्रुव की ओर वस्तु का भार क्या होगा? तो वस्तु का भार जो इसमें बढ़ जाता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, निमोनिया रोग से प्रभावित होने वाला शरीर का भाग है, तो शरीर का भाग है आपको फेफड़ा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, शुष्क बर्फ है, तो शुष्क बर्फ क्या है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, दूध से क्रीम कौन से बल के कारण अलग होता है? तो यह बल कौन सा होता है? तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। डूबते सूरज का रंग लाल होता है तो उस प्रकीर्णन से होता है। यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला यंत्र कहलाता है, तो परिवर्तित करने वाला यंत्र आपको डायनेमो हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, कांच क्या है? तो जो कांच होता है आपको अतिशीतित द्रव, ऑप्शन हो जाएगा सी। श्वेत फास्फोरस किसमें डुबा कर रखा जाता है? तो सभी जानते हैं जल में, ऑप्शन हो जाएगा ए, क्योंकि बाहर इस तरह से जल जाएगा। कौन सा कांच लेंस के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है? तो कौन सा? तो फ्लिंट कांच, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। आवाज़ की तीव्रता की इकाई है, तो यह सभी जानते हैं डेसिबल है, ऑप्शन हो जाएगा सी। हमारे हृदय का औसत वजन होता है, तो हमारे हृदय का औसत जो वजन होता है 340 ग्राम होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। रेगिस्तान में मृग मरीचिका का क्या कारण होता है? तो मृग मरीचिका का प्रकाश का पूर्ण परावर्तन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, पेंडुलम की घड़ी किस ऋतु में अक्सर तेजी से चलती है? तो ये अक्सर तेजी से चलती है, आपको ध्यान रखिएगा शीत ऋतु में, ऑप्शन हो जाएगा बी। मोटर कार की साइड मिरर किस रूप में उपयोग होता है? तो उपयोग होता है आपको उत्तल दर्पण, ऑप्शन हो जाएगा ए। कार की बैटरी में जिस बैटरी का संचालक के रूप में प्रयोग होता है वह है, तो वह क्या है आपको? तो सल्फ्यूरिक एसिड, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, रंगीन टेलीविज़न में किस रंग का प्रयोग नहीं होता है? तो किस रंग का प्रयोग नहीं होता? तो काला रंग का प्रयोग नहीं होता, तो हरा, लाल, नीला, इसको प्राथमिक वर्ण भी कहते हैं, इससे सभी वर्ण बनाए जा सकते हैं। वनस्पति तेलों में कृत्रिम घी बनाने में कौन सा उत्प्रेरक कार्य करता है? तो उत्प्रेरक हो जाएगा आपको निकेल, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? तो लाल रक्त कण का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, लाल रुधिर कणिकाओं का उत्पादन निम्नलिखित में किसके द्वारा होता है? तो जो उत्पादन होता है अस्थि मज्जा के द्वारा होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, उच्च उन्नतांश पर मानव शरीर में आरबीसी की संख्या क्या होगी? तो आरबीसी की जो संख्या होगी ध्यान रखिएगा बढ़ेगी, ऑप्शन हो जाएगा सी। सफ़ेद रक्त कण यानी डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या है? तो इसका मुख्य कार्य क्या है? तो रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना, इसे शरीर का सैनिक भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि बाहर से कोई आपको वायरस बैक्टीरिया जीवाणु आता है तो सबसे पहले वही लड़ने का काम करता है। जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर प्रणाली में प्रविष्ट होता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? तो यह प्रारंभ करता है आपको डब्ल्यू बी सी। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? तो कौन सा है? तो ए बी। निम्न रक्त वर्ग में सर्वाधिक दाता है, तो सर्वाधिक दाता आपको हो जाएगा वो सभी को दे सकता है और ए बी सभी का ले सकता है रक्त समूह। यदि किसी पुरुष का रक्त वर्ग ए बी हो तथा महिला का रक्त वर्ग बी हो तो उनकी संतानों में निम्नलिखित में कौन सा रक्त वर्ग उपस्थित नहीं हो सकता? तो ये उपस्थित नहीं होगा ओ, बाकी बी ए बी ए उपस्थित होगा। नेक्स्ट देखते हैं, यदि पिता का रक्त वर्ग ए है और माता का रक्त वर्ग ओ हो तो बताइए उनके पुत्र का कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? तो पुत्र का होगा आपको ओ। नेक्स्ट देखते हैं, रुधिर वर्ग बी वाला व्यक्ति निरापाद कौन से रुधिर के वर्ग के व्यक्तियों को रक्तदान कर सकता है? तो यह करेगा आपको बी और ए बी को कर सकता है बी वाला व्यक्ति। नेक्स्ट देखते हैं, सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो सेरेब्रम जो है मस्तिष्क से संबंधित है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है तो यह होता है प्रमस्तिष्क। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? तो किन कोशिकाओं में सबसे कम होती है? तो मस्तिष्क कोशिकाओं में, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तो यह निकलती है आपको ध्यान रखेंगे इकतीस जोड़ी, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र ध्यान रखेंगे आपको कशेरुकी रज्जु में है, ऑप्शन हो जाएगा सी। यदि आप इतना मेहनत करके लगा लेते हैं किसी भी तरह से तो निश्चित रूप से इसमें सारे विषयों से प्रश्न है, नहीं छूटेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का सी ओ टू एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो यह वायु श्वसन हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए। हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में सी ओ टू की मात्रा लगभग कितनी होती है? तो सी ओ टू की जो मात्रा होती है ध्यान रखिएगा इसमें आपको चार परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा? चार परसेंट। चूँकि ऑक्सीजन हम इक्कीस परसेंट लेते हैं लेते हैं लेकिन छोड़ते समय हम सत्रह परसेंट छोड़ते हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड कितना लेते हैं? जीरो पॉइंट जीरो तीन परसेंट लेते हैं, छोड़ते कितना है? चार परसेंट। और अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन लेते हैं और इतना ही छोड़ते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, तो क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? तो क्रेब्स चक्र में आपको पायरुविक अम्ल का होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेफ्रॉन किससे संबंधित है? तो नेफ्रॉन जो है आपको वृक्क से संबंधित है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, अपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? तो अपोहन का होता है आपको वृक्क, ऑप्शन हो जाएगा डी। निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? तो निषेचन की जो क्रिया होती है अंडवाहिनी में होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? तो यह प्रयोग किया जाता है अल्ट्रासाउंड का, ऑप्शन हो जाएगा सी। भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस अंग के द्वारा खाद्य की पूर्ति की जाती है? तो खाद्य की पूर्ति आपको भ्रूण नाल से की जाती है माँ के, ऑप्शन हो जाएगा आपको बी। स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है, तो स्त्रियों की नसबंदी ट्यूबेक्टोमी होता है और पुरुषों की नस नसबंदी होता है वेसेक्टोमी। निम्नलिखित में कौन सी एक ग्रंथि नहीं है? तो कौन सी एक ग्रंथि नहीं है? तो जठर एक क्या है, ध्यान रखेंगे ग्रंथि नहीं है, तो थायराइड, यकृत, अग्नाशय क्या है, ग्रंथि है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जठर क्या है, रस है।
मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो मास्टर ग्रंथि कहा जाता है पीयूष ग्रंथि को। मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है तो सबसे छोटी ग्रंथि पिट्यूटरी होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, गाय और भैंस के थनों से दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? तो यह हार्मोन की सुई जो लगाई जाती है ऑक्सीटोसिन की, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन हार थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाले अंतःस्रावी हार्मोन कौन से हैं? तो यह आपको टी एस एच है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में किसकी कुसक्रियता के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है? तो मिक्सीडीमा होता है आपको अवटु ग्रंथि में यदि कमी आ जाएगा तो। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित हार्मोन में किसमें आयोडीन होता है? तो आयोडीन जो होता है थायरॉक्सिन हार्मोन में ही आयोडीन होता है। निम्नलिखित में कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? तो स्वतंत्र जो कार्य करती है आपको ध्यान रखेंगे परावटु जो ग्रंथि होता है वह कार्य करती है। रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? तो रक्तदाब का जो नियंत्रण होता है अधिवृक्क ग्रंथि करता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? तो यह स्रावित होते हैं आपको एड्रीनल ग्रंथि से, ऑप्शन हो जाएगा ए। इंसुलिन है एक प्रकार का, तो इंसुलिन क्या है? तो हार्मोन है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश वर्ष किसका इकाई है? तो प्रकाश वर्ष जो है दूरी का इकाई है और नौ दशमलव चार छः गुणे दस पर घात आपको पंद्रह मीटर होता है एक प्रकाश वर्ष में। निम्नलिखित में कौन सा एक हार्मोन है? तो कौन सा एक हार्मोन है ध्यान रखिएगा, तो इंसुलिन क्या है? हार्मोन है। नेक्स्ट देखते हैं, कौन सी ग्रंथि इंसुलिन निस्सारण के लिए उत्तरदायी है? कौन सी ग्रंथि? तो अग्नाशय, ऑप्शन हो जाएगा डी। आँख के किस भाग में वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? आँख के, तो रेटिना, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, मानव नेत्र में उपस्थित रेटिना में रंगों में विभेद के लिए उपस्थित होते हैं, तो क्या उपस्थित होते हैं? तो कोन्स होते हैं। आयरिस का क्या कार्य है? तो आयरिस का जो कार्य है आप ध्यान रखिएगा, इसमें पुतली के आकार को नियंत्रित करना आयरिस का कार्य है। नेक्स्ट देखते हैं, त्वचा का रंग किसके कारण होता है? तो त्वचा का रंग होता है आपको मेलानिन के कारण होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो मानव शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है त्वचा है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ मानव शरीर में सबसे अधिक कठोर होता है? तो जो सबसे अधिक कठोर होता है ध्यान रखेंगे उसमें दंत वल्क होता है, दंत वल्क होता है। मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो मायोग्लोबिन में कौन सी धातु? तो लोहा होती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो मानव का जो सामान्य रक्तदाब होता है एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पूरा याद रखना है एम एम एच जी। मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है तो जो सामान्य तापमान होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट देखिए, कैप्सूल का आवरण बना होता है तो सभी जानते हैं यह स्टार्च का बना होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, शहद का प्रमुख घटक है तो जो शहद का प्रमुख घटक है ध्यान दीजिएगा, शहद का प्रमुख घटक फ्रक्टोज है, ऑप्शन हो जाएगा डी। शहद में मुख्यतः होते हैं तो शहद में मुख्यतः क्या होते हैं तो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है तो सर्वाधिक जो ऊर्जा प्रदान करता है ध्यान रखिएगा आपको कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखते हैं, अब उसके बाद सेट नंबर आ जाएगा पचपन, उसमें पहला प्रश्न देखते हैं, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रहण होता है तो मानव शरीर में जो कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रहण होता है कहाँ होता है तो ग्लाइकोजन में होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। एथलीट को निम्न में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है तो ये ऊर्जा मिलती है कार्बोहाइड्रेट से, ऑप्शन हो जाएगा डी। रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है तो यह व्यक्त किया जाता है आपको भाग प्रति मिलियन, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है तो शरीर में ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, प्रोटीन को निम्नलिखित में से क्या माना जाता है तो प्रोटीन को माना जाता है शरीर का निर्माण करने वाला, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, एंजाइम मूल रूप से क्या है तो एंजाइम मूल रूप से क्या है तो यह प्रोटीन ही होते हैं। जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रतिक्रिया को तेज करने वाले उत्तरदायी पदार्थ क्या कहलाते हैं तो यह कहलाते हैं, आपको ध्यान रखेंगे एंजाइम कहलाते हैं, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है तो किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है तो चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता है, तो मांस दूध दाल में पाया जाता है। निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है तो सबसे अधिक प्रोटीन का स्रोत सोयाबीन में पाया जाता है, कितना चालीस प्रतिशत। नेक्स्ट देखते हैं, शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन पाते हैं तो यह पाते हैं दालों से। प्रोटीन का सर्वप्रमुख स्रोत होता है तो सर्वप्रमुख स्रोत होता है सोयाबीन, ऑप्शन हो जाएगा डी। मानव शरीर में वसा जमा होता है तो मानव शरीर में जो वसा जमा होता है वसा ऊतक में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? तो किसमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? तो विटामिन, ऑप्शन हो जाएगा सी। निम्नलिखित में किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है? तो रक्षात्मक पदार्थ विटामिन को ही कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत होता है? तो गाजर जो होता है आपको विटामिन ए का होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है तो मानव शरीर में यकृत में रहता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, रतौंधी का मुख्य कारण किस विटामिन की कमी है? तो रतौंधी में विटामिन ए की कमी हो जाता है। रेटी विटामिन ए का क्या रासायनिक नाम है? रेटिनॉल। विटामिन ए उपलब्ध होता है तो विटामिन ए जो उपलब्ध होता है गाजर से उपलब्ध होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, थायमीन है तो थायमीन क्या है? तो इसमें विटामिन बी वन थायमीन होता है। साइनोकोबाल्मिन है तो साइनोकोबाल्मिन विटामिन बी बारह है, कई बार बता चुके। नेक्स्ट देखिए, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है क्या है? तो आपको विटामिन सी है, ऑप्शन हो जाएगा सी। विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है तो सबसे उत्तम स्रोत आंवला होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो हो जाएगा एस्कॉर्बिक अम्ल, ऑप्शन हो जाएगा बी। एस्कॉर्बिक अम्ल है तो एस्कॉर्बिक अम्ल जो है विटामिन होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, दांतों से खून का गिरना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो ये खून का गिरना विटामिन सी की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट देखते हैं, किस सब्जी, किसी सब्जी से प्राप्त न होने वाला विटामिन कौन सा है? तो विटामिन आपको हो जाएगा, ध्यान रखिएगा डी। प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? तो यह उत्पन्न होता है, आप ध्यान रखेंगे, विटामिन डी होता है सूर्य के प्रकाश में। नेक्स्ट देखते हैं, इसे सनशाइन भी विटामिन कहा जाता है विटामिन डी को। मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो यह प्रचुरता होती है विटामिन डी की। विटामिन डी के सर्जन में कौन सा पाया जाता है? तो इसमें हो जाएगा आपको कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्सीफेरॉल। एस्कॉर्बिक अम्ल सी का होता है और रेटिनॉल होता है विटामिन ए का, फॉलिक अम्ल होता है विटामिन नाइन का होता है, विटामिन नाइन का। नेक्स्ट देखते हैं, रक्त स्कंदन में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? तो रक्त स्कंदन में विटामिन के होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो दांतों में क्या होता है? कैल्शियम होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्नलिखित में किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? तो किसका है? तो फ्लोरीन का, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, धड़कन यानी हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा खनिज आवश्यक है? तो आवश्यक है सोडियम, ऑप्शन हो जाएगा ए। सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो सागरीय जो खरपतवार हैं ध्यान रखिएगा आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत है। निम्नलिखित में कौन सा आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? तो आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत जो होता है शैवाल ही होता है, जो समुद्री होता है। नेक्स्ट देखते हैं, उपस्थि तथा हड्डियों को निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व होता है, तो कौन सा है आवश्यक तत्व? तो ध्यान देंगे इसमें हो जाएगा कैल्शियम। मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? तो इसमें आपको हो जाएगा, ध्यान रखेंगे पचास प्रतिशत, ऑप्शन हो जाएगा डी। अब देखिए नेक्स्ट सेट देखते हैं आपको छप्पन, जो कि इम्पोर्टेंट है। अब देखिए छप्पन सेट का पहला प्रश्न, इसमें मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? तो ये हो जाएगा पालक से, ऑप्शन हो जाएगा बी। लौह आवश्यक है, तो लौह किसके लिए आवश्यक है? तो थोड़ा ऊपर करके देखते हैं इसमें ऑप्शन। तो लौह जो आवश्यक है हीमोग्लोबिन व आरबीसी के निर्माण के लिए, सामान्य स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए और शरीर के ऊतकों तथा ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है? तो सबसे अधिक जो आयरन होता है हरी पत्तेदार सब्जियों में पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, किसमें भरपूर लौह तत्व पाया जाता है? तो किसमें भरपूर लौह तत्व होता है? तो हरी सब्जियां में, ऑप्शन हो जाएगा सी। सीमेंट और अस्थियां दोनों में विद्यमान तत्व कौन सी है? तो यह कैल्शियम ही होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है, तो किसकी कमी से एनीमिया रोग हो जाता है? तो ध्यान रखेंगे लोहा की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो कितना बार बता चुके हैं, टोकोफेरोल होता है, पैराडॉक्सिन होता है बी सिक्स का और रेटिनॉल होता है ए का। मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो रक्त का थक्का जो विटामिन के से बनता है। निम्नलिखित में कौन सी विटामिन की खून की जमने में आवश्यक होती है? कौन सी विटामिन? तो इसमें ध्यान रखेंगे विटामिन जो आपको डी होती है, खून के थक्का जमने में सहायक होती है। नेक्स्ट देखिए, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? तो पालक के पत्तों में होती है आयरन की मात्रा, ऑप्शन हो जाएगा बी। विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो यह आपको महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे लिंग ग्रंथियों के समान क्रिया में, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है? तो मस्तिष्क का अभी तक नहीं किया गया है, भविष्य में हो सकता है तो होगा। कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है, तो कोशिका की आत्महत्या थैली लाइसोसोम को कहला, कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, अस्सी परसेंट से अधिक सेल कोशिका में पाए जाने वाला पदार्थ क्या है? तो यह पदार्थ होता है जल, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो यह अंतर पाया जाता है कोशिका भित्ति, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है? तो गोल्जी काय का प्रमुख कार्य स्रावी होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? तो कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया डीएनए रखता है। प्रोग्राम्ड सेल डेथ का कोशिका एवं आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है आपको एजिंग कहलाता है। फिर से देख लीजिए, प्रोग्राम्ड सेल डेथ का कोशिकीय एवं आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है? तो एजिंग कहलाता है। इंपोर्टेंट प्रश्न है, इसे ध्यान रखेंगे। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की थी? यह खोज की थी आपको नॉल एवं रस्का ने, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, मृदा अपरदन रोका जा सकता है? तो मृदा अपरदन जो है आपको वनों को उगाने से रोका जा सकता है। बाढ़ को रोका जा सकता है, बाढ़ को रोका जा सकता है नदियों पर बांध बनाकर वह वृक्षारोपण करके, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती है, तो मैंग्रोव जो वनस्पति है सुंदर वन में पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। एपीफाइट बहुत अधिक विकसित होते हैं, ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर करते हैं, किस पर निर्भर करते हैं? तो यांत्रिक मदद हेतु, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, भोपाल दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो इसमें रिसाव हुआ था मिथाइल आइसोसाइनेट का, आपको दो या तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था भोपाल गैस कांड। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन सी गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती है? तो वायु को प्रदूषित नहीं करती है आपको C O two, N O two, C O और एस ओ टू सबसे ज़्यादा करती है। सी ओ टू जो है ग्रीन हाउस में सबसे ज़्यादा योगदान देती है। औद्योगिक बहिस्राव द्वारा किए जाने वाले जल प्रदूषण को रोकने के लिए निम्नलिखित में कौन से अपतृण को उपयोगी पाया गया है? तो अपतृण को उपयोगी पाया गया है, ध्यान दीजिएगा, इसमें हो जाएगा ऑप्शन आपको पार्थेनियम और हाथी घास, तो इस तरह से ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाहन प्रदूषण का भाग नहीं है? तो वाहन प्रदूषण का भाग एच टू नहीं है, हाइड्रोजन नहीं है, यानी सी ओ और एन ओ टू और एस ओ टू है। ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? तो किस रूप में? सौर में, सूर्य से कहाँ कोई प्रदूषण होता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम-, निम्नांकित में कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? तो ध्वनि प्रदूषण का अधिकतम कारण है जेट विमान, 120 डेसिबल से भी अधिक ध्वनि उत्पन्न करता है, और 180 मिसाइल, और पंचानवे डेसिबल से अधिक मनुष्य के लिए खतरा वाला ध्वनि होता है। अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो यह किया जाता है, आपको ध्यान रखिएगा, ऑस्टियोलॉजी में। तितलियों का अध्ययन कहलाता है, तो तितलियों का अध्ययन होता है जो लेपिडेट्रियोलॉजी कहलाता है, यानी लेपिडेट्रियोलॉजी, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखते हैं आपको सेट नंबर संतावन, जो कि अब बहुत करीब में ही पहुंच चुके हैं हम लोग।
मछलियों से संबंधित अध्ययन कहलाता है तो यह कहलाता है आपको इक्थियोलॉजी, ऑप्शन हो जाएगा सी। मधुमक्खियों का पालन कहलाता है तो यह तो सभी जानते हैं, मधुमक्खी पालन एपीकल्चर होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े थे? तो यह रोग से जुड़े थे चेचक से, ऑप्शन हो जाएगा सी। निम्नलिखित में से वह वैज्ञानिक कौन से हैं जिन्हें जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की? तो ये विलियम हार्वे करने वाले थे। देखते हैं ऑप्शन क्या दिया हुआ है, तो इसमें हो जाएगा विलियम हार्वे। नेक्स्ट देखते हैं, हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था आपको डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड द्वारा, जो कि यह साउथ अफ्रीका के डॉक्टर थे। नेक्स्ट देखते हैं, डीएनए की संरचना को सबसे पहले किसने रेखांकित किया था? तो यह करने वाले थे वैज्ञानिक आपको वाटसन एवं क्रिक, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादन किया गया था? तो यह किया गया था आपको ध्यान रखेंगे, विकासवाद का सिद्धांत जो है चार्ल्स डार्विन द्वारा ही प्रतिपादित किया गया था। थोड़ा सा समय मिलता है तब आप ऑप्शन गेस कर सकते हैं। किसके द्वारा आनुवंशिकता के विज्ञान को आनुवंशिक यानी जेनेटिक्स कहा गया? तो यह कहा गया आपको वाटसन व क्रिक द्वारा। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है? तो जोसेफ लिस्टर हैं। तो ऑप्शन देखिए जोसेफ, यहाँ हो जाएगा जोसेफ लिस्टर, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने बनाया था? तो नेचुरल सिलेक्शन का जो सिद्धांत है डार्विन ने बनाया था, ऑप्शन हो जाएगा सी। हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो हिस्टोलॉजी जो शब्द का मेयर ने प्रयोग किया था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, मनुष्य की त्वचा सबसे छोटी होती है, तो मनुष्य की जो त्वचा सबसे छोटी होती है तलवे पर होती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। सर्वप्रथम प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक हैं, यह करने वाले वैज्ञानिक आपको हो जाएंगे खुराना, ध्यान रखिएगा एडवर्ड हरगोविंद खुराना हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था, तो डीएनए का संश्लेषण किया था एडवर्ड खुराना ने, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? तो यह डबल हेलिक्स जो मॉडल देने वाले थे आप ध्यान रखेंगे तो वाटसन यो क्रिक हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा सी। मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या होती है, तो द्विगुणित जो क्रोमोसोम की संख्या होती है तेईस जोड़े होती है और कुल होती है छियालीस। मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या होती है, तो मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या छियालीस होती है। नेक्स्ट देखते हैं, बच्चों के लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी क्रोमोसोम होता है, तो उत्तरदायी जो क्रोमोसोम होता है पिता का क्रोमोसोम होता है। निम्न में कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग नहीं है? तो कौन सा अवशेषी अंग नहीं है? तो देखते हैं, जो आपको सामने वाले चपटे दांत है वो अवशेषी अंग नहीं है, वो काम में आते हैं। कड़ा मांसपेशियाँ, निक्टेटिंग पर्दा और वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, यह सभी क्या हैं? अवशेषी अंग है, यानी काम में नहीं आते हैं।
केचुए में कितनी आंखें होती है? तो सभी जानते हैं कोई नेत्र नहीं होता है। बिच्छू का विष कहाँ होता है? तो बिच्छू का विष डंक में होता है। ऑक्टोपस क्या है? तो ऑक्टोपस जो एक है मृदु कवची होता है। देखते हैं ऑप्शन दिया है कि नहीं। तो ऑक्टोपस जो होता है आपको मृदु कवची होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन सा एक मीन है? तो कौन सा एक मीन है? तो फ्लाइंग फिश क्या है? मीन है, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखते हैं, संसार में किसकी जीव की संख्या सर्वाधिक है? तो संसार में जो है आपको मछली की सर्वाधिक संख्या है। जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियाँ मर जाती है, क्योंकि क्यों मर जाती है? तो हो जाएगा आपको वे श्वास नहीं ले पाती, वे श्वास नहीं ले पाती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, क्यों शीतकाल की तुलना में ग्रीष्मकाल में अधिक मछलियाँ मरती है? तो यह मरती है आपको ध्यान रखिएगा ओ टू के अपक्षय के कारण, तो ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, मेढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो मेढक के हृदय में आपको तीन कक्ष होते हैं और स्तनधारियों में चार होते हैं। मनुष्य में कितना होता है? चार होता है। नेक्स्ट देखते हैं, शीत रक्तीय प्राणी है, तो शीत रक्तीय प्राणी मेढक, मछली, छिपकली शीत रक्तीय प्राणी है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। निरिशंस प्राणी कौन सा है? तो निरिशंस प्राणी जो होता है आप ध्यान रखिएगा कछुआ होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी। और कछुआ की आयु सबसे अधिक है जीवों में। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो ये आपको किंग कोबरा है, ऑप्शन हो जाएगा बी। डायनासोर थे, तो डायनासोर जो थे आप ध्यान रखेंगे मेसोजोइक सरीसृप थे, मेसोजोइक सरीसृप, ऑप्शन हो जाएगा डी। कौन सा प्राणी सांपों से लड़ता है? कौन सा सांपों? तो नेवला जो है सांपों से लड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं, न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी कौन सा है? तो यह आपको कीवी होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। आर्क्टियोप्टेरिक्स हैं, तो यह ध्यान रखेंगे जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी और इसके मुंह में क्या होता था? बड़े बड़े दांत होते थे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, देखिए इसमें तो पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? तो पेंगुइन जो चिड़िया है अंटार्कटिका में पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए आप, अब सेट नंबर बहुत करीब में हम लोग आ गए हैं, अब दो सेट बचा है उसे भी देख लेते हैं। देखिए अंठावन हो गया, अंठावन के बाद आपको अब इसमें साठ सेट हैं। सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पक्षी जो सबसे तेज गति से दौड़ सकता है वह कौन पक्षी है? तो वह शुतुरमुर्ग है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। पावो क्रिस्टेटस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो यह वैज्ञानिक नाम है मोर का, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। मेढक का रैना टिग्रीना, बाघ का पैंथेरा टिग्रिस, मनुष्य का होमोसेपियंस, सभी का याद रखेंगे आप। नेक्स्ट देखेंगे, डॉल्फिन किस वर्ग का उदाहरण है? तो डॉल्फिन जो उदाहरण है आपको स्तनधारी का, और गंगेटा डॉल्फिन इसका आपको नाम होता है, गंगेटिका डॉल्फिन होता है इसका वैज्ञानिक नाम। निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है? तो कौन स्तनधारी नहीं है? तो मछली स्तनधारी नहीं है, तो चमगादड़, मनुष्य, व्हेल स्तनधारी है। नेक्स्ट देखते हैं, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं तो डॉल्फिन जो वर्गीकृत किए जाते हैं स्तनी में। भारत का राष्ट्रीय स्तनी है, यह देखिए आईएएस में पूछा गया था। तो भारत का जो राष्ट्रीय स्तनी है बाघ है, इसके पहले क्या था? इसके पहले शेर था, ध्यान रखेंगे। इसके पहले भारत का राष्ट्रीय पशु शेर था, अभी वर्तमान में बाघ है। व्हेल के हृदय में कितने चेम्बर होते हैं? तो व्हेल के हृदय में आपको चार चेम्बर होते हैं। निम्नलिखित में से नियत तापी प्राणी कौन सा है? जो जो नियत तापी प्राणी है ध्यान रखेंगे चमगादड़ है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए इसमें तो पीताम्बरी एक प्रजाति है, तो पीताम्बरी किसकी प्रजाति है? तो सरसों की प्रजाति है। कुफरी किस फसल की किस्म है? तो कुफरी जो है आपको आलू की किस्म है। नेक्स्ट देखते हैं, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो पसलियों के जो जोड़े होते हैं बारह होते हैं, ऑप्शन हो जाएगा ए। शरीर में सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है, तो शरीर में जो सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है जबड़े में, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डियाँ, तो पैर की हड्डियाँ क्या होती है? खोखली होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो टीबिया नामक जो हड्डी है टांग में पाई जाती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो सबसे जो लंबी हड्डी होती है जांघ की, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो वह दांत कितने हैं? तो बीस दांत हैं। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो संपन्न होता है, आप ध्यान रखेंगे, ऑप्शन देखते हैं, छोटी आंत में। छोटी आंत में, छोटी आंत की लंबाई लगभग अट्ठाईस फीट होती है। नेक्स्ट देखिए, अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो ये अवशोषित किए जाते हैं छोटी आंत से, ऑप्शन हो जाएगा सी। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में जो होता है टायलिन एंजाइम पाया जाता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में किसकी खास आवश्यकता होती है? तो जो खास आवश्यकता होती है एंजाइम की, ऑप्शन हो जाएगा सी। मुख से निकली लार किसका पाचन करती है? तो मुख से जो निकली लार है स्टार्च का पाचन करती है, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति मानव पेट में होती है? तो वह होती है, आपको ध्यान रखेंगे, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाता है? तो यह आपको बदल जाता है, ध्यान रखेंगे किसमें, तो यह बदलता है किसमें, ध्यान रखिएगा, तो अमीनो अम्ल में, ऑप्शन हो जाएगा सी। निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो वह अंग आपको हो जाएगा यकृत, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखिए, पित्त निम्न में किसके द्वारा पैदा किया जाता है? तो यह पैदा किया जाता है यकृत द्वारा, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, पित्त जमा होता है तो पित्त जो जमा होता है पित्ताशय में, ऑप्शन हो जाएगा ए। पेसमेकर का संबंध किससे है? तो पेसमेकर का संबंध है हृदय से, ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखते हैं, पेसमेकर का कार्य क्या है? पेसमेकर का कार्य हो जाएगा दिल की धड़कन प्रारंभ करना, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो जो गति प्रेरक है ध्यान रखेंगे यह हृदय से संबंधित है। निम्नलिखित में से किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को रक्त दाब यानी ब्लड प्रेशर कहते हैं? तो किसकी भित्तियों पर? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, तो यह होता है आपको ध्यान रखेंगे तो यह धमनी होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है? तो एक बार धड़कने में आपको सभी जानते हैं कि यह बहत्तर बार धड़कता है, साठ का भागा दीजिएगा तो इसमें हो जाएगा आपको जीरो पॉइंट आठ सेकेंड, तो ऑप्शन हो जाएगा डी। स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन होता है, तो प्रति मिनट जो हृदय स्पंदन होता है इसमें आप ध्यान रख सकते हैं बहत्तर बार होता है। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप यानी सिस्टोलिक व डायस्टोलिक होता है। तो अब देखिए इंपॉर्टेंट बात आ जाता है, क्या ध्यान रखनी हो कि जो सिस्टोलिक होता है 120 होता है एम एम एच जी और 80 एम एम एच जी होता है डायस्टोलिक होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, मानव रक्त प्लाज्मा में प्रायः पानी की प्रतिशत मात्रा कितनी भिन्नता होती है? तो यह भिन्नता होती है आपको नब्बे प्रतिशत, ऑप्शन हो जाएगा सी। रक्त में पाई जाने वाली धातु है, तो यह रक्त में जो पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपको सभी जानते हैं डी, लोहा हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आपको लोहा। रक्त को शुद्धिकरण कहाँ होता है? तो रक्त का शुद्धिकरण आपको किडनी के माध्यम से होता है। नेक्स्ट देखते हैं, मानव शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है आपको ध्यान रखिएगा डायलिसिस कहलाती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट देखते हैं सेट नंबर उनसठ, जो कि एक सेट और बचा हुआ है। रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण से होता है? तो यह कारण से होता है हीमोग्लोबिन के कारण, ऑप्शन हो जाएगा बी। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो शरीर में जो हीमोग्लोबिन का कार्य होता है ध्यान रखिएगा ऑक्सीजन का परिवहन, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो हीमोग्लोबिन जो महत्वपूर्ण घटक है किसका? तो आरबीसी का, ऑप्शन हो जाएगा ए। हीमोग्लोबिन का कार्य है, तो हीमोग्लोबिन का जो कार्य है ऑक्सीजन का ले जाना, ऑप्शन हो जाएगा बी। निम्नलिखित में से किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? तो यह किसकी सहायता से? लोहित कोशिकाएं, तो ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर में भीतर खून निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? तो यह नहीं जमता है आपको हिपेरिन की उपस्थिति के कारण, तो ऑप्शन हो जाएगा बी।
रुधिर से प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडीज निर्मित होते हैं? तो किसके द्वारा होते हैं? तो लिम्फोसाइट के कारण, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी कहाँ उत्पन्न होती है? तो आरबीसी जो उत्पन्न होती है, ध्यान रखेंगे, अस्थि मज्जा में होती है, ऑप्शन हो जाएगा डी। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो ये किए थे आपको सभी जानते हैं, आपको लैमार्क एवं ट्रेविरेनस ने किए थे, ऑप्शन हो जाएगा डी। जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं, तो जाने जाते हैं आपको अरस्तु को, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो चिकित्सा शास्त्र का जनक आपको हिप्पोक्रेट्स को कहा जाता है। बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के, किस भाषा के शब्द में हुई है? तो यह भाषा के शब्द में हुई है, ध्यान रखेंगे ग्रीक, ग्रीक भाषा में बॉटनी की उत्पत्ति हुई है। नेक्स्ट देखिए, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो यह किया जाता है आपको पारिस्थितिकी इकोलॉजी के अंतर्गत। डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? तो डेंड्रोलॉजी का संबंध जानते हैं झाड़ियों के अध्ययन से है, ऑप्शन हो जाएगा सी। पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पुष्पों का अध्ययन सभी जानते हैं एंथोलॉजी। जीव और वातावरण के अंतर अभिक्रिया से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा कहलाती है, तो यह कहलाती है पारिस्थितिकी, ऑप्शन हो जाएगा बी। स्पर्मोलॉजी में अध्ययन किया जाता है किसका? बीजों का। एग्रोस्टोलॉजी में अध्ययन होता है तो घासों का अध्ययन होता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? तो उसका है आपको जल से आता है। नेक्स्ट देखिए, नींबू में कैंकर रोग होता है, तो नींबू में कैंकर रोग जीवाणु से होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। फूलगोभी का खाने योग्य भाग है, तो इसका भाग होता है पुष्पक्रम। नेक्स्ट देखते हैं, अब समाप्त ही होने वाला है, घबराने की ज़्यादा बात नहीं है। पशुओं में होने वाला अफरा रोग का कारण क्या है? तो अफरा रोग का कारण है दूषित आहार, ऑप्शन हो जाएगा डी। शहरी बकरी के नाम से कौन जानी जाती है? तो यह जानी जाती है बर्बरी बकरी को शहरी बकरी के नाम से जाना जाता है। गेहूं में खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तो यह होता है आपको भ्रूणपोष। लीची का खाने योग्य भाग एरिल। नेक्स्ट देखिए, केल्विन स्केल पर कमरे का सामान्य तापमान कितना होता है? तो 300 केल्विन होता है। एक न्यूटन किसके बराबर होता है? तो एक न्यूटन जो होता है आपको दस पर घात पाँच डाइन के बराबर होता है। नेक्स्ट देखते हैं, अमीनो अम्ल मिलते हैं तो अमीनो अम्ल किसमें बनते हैं? तो प्रोटीन में, ऑप्शन हो जाएगा डी। पारा का अयस्क है तो पारा किसका अयस्क है? सिनेबार का, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखिए, एक एवोगाड्रो संख्या का मान होता है, एक एवोगाड्रो संख्या का मान होता है छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस पर घात माइनस, ध्यान रखिए एक एवोगाड्रो संख्या का मान कितना होता है, तो इसका होता है छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस पर घात तेईस, और इसे मोल भी कहते हैं, मोल बराबर भी इतना ही होता है। नेक्स्ट देखते हैं, पर्यावरण में अजैव अवयवों का उदाहरण है, तो पर्यावरण में अजैव अवयवों का वायु है, ध्यान रखेंगे, जानवर और वनस्पति जैविक हैं। जीन बने होते हैं, तो जो जीन बने होते हैं ध्यान रखिएगा डीएनए के बने होते हैं। सहजीवता का उदाहरण है, तो इसको लाइकेन होता है, कवक और शैवाल से बनता है यह लाइकेन। आँखों से दिखने वाला क्षुद्र ग्रह का नाम क्या है, तो आँखों से दिखने वाला क्षुद्र ग्रह को सीरस बोलते हैं, ऑप्शन हो जाएगा आपको डी। अब नेक्स्ट एक सेट है, अब देखते हैं इसे। लग रहा था कि नहीं होगा एक दिन में, लेकिन इसको किसी तरह से पूरा अच्छा से कर दिया गया। तो निम्न में कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? विद्युत ऋणात्मक तत्व फ्लोरीन होता है, ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट देखते हैं, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? तो वर्गीकरण का आधार है परमाणु द्रव्यमान, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य होता है, तो प्रत्येक आवर्त का अंतिम जो सदस्य होता है निष्क्रिय गैस ही होता है। आधुनिक आवर्त सारणी के सत्रहवें वर्ग को क्या कहा जाता है? तो सत्रहवें वर्ग को कहा जाता है हैलोजन्स, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, आर्गन की खोज किसने की थी? तो आर्गन की खोज एकदम रैमजे ने की थी। चाकू से काटी जा सकने वाली धातु कौन सी है? तो चाटू, चाकू से कौन सी धातु? तो लिथियम, सोडियम और पोटेशियम काटी जा सकती है, तो ऑप्शन हो जाएगा इसका डी। गामा किरण की खोज किसने की थी? तो गामा किरण की जो खोज की थी पॉल विलार्ड ने की थी। भारत का बर्ड्समैन किसे कहा जाता है? तो भारत का जो बर्ड्समैन है ध्यान दीजिएगा, यह कहा जाता है आपको डॉक्टर सलीम अली को कहा जाता है। स्वप्नों का अध्ययन कहलाता है, तो स्वप्नों का अध्ययन ओनिरोलॉजी कहलाता है, सभी जानते हैं। नेत्र रोग का चिकित्सक कहलाता है, तो जो नेत्र रोग का चिकित्सक होता है ध्यान दीजिएगा ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट कहलाता है, ऑप्शन हो जाएगा B. National brain research centre स्थित है, तो यह स्थित है आपको गुड़गांव में, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, क्वांटम सिद्धांत किसने दिया था? तो क्वांटम सिद्धांत जो है आपको मैक्स प्लांक ने दिए थे। प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? तो हम तो बता दिए थे उन्नीस सौ बावन में बनाया गया था। यह जो हाइड्रोजन बम होता है नाभिकीय संलयन द्वारा होता है, यह बहुत ही खतरनाक होता है परमाणु बम से कई गुना। निम्नलिखित में किसकी भेदन क्षमता अधिक होती है? तो भेदन क्षमता अधिक होती है गामा किरण की, ऑप्शन हो जाएगा सी। वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने में किस उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है, आपको ध्यान रखिएगा कौन सा उत्प्रेरक होता है, ऑप्शन देखते हैं, तो इसमें होता है निकिल उत्प्रेरक। नेक्स्ट देखते हैं, व्हील स्टोन ब्रिज का व्यवहार किसे मापने में किया जाता है? तो यह मापने में किया जाता है, ध्यान रखेंगे प्रतिरोध को, ऑप्शन हो जाएगा सी। डॉक्टर डीएनए की खोज किसने की थी? तो डीएनए की खोज की थी आपको वाटसन एवं क्रिक ने, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, डीडीटी की खोज किसने की थी? तो डीडीटी की खोज किसने की थी? डॉक्टर पॉल मुलर ने, ऑप्शन हो जाएगा सी। मलेरिया के कीटाणु की खोज किसने की थी? तो मलेरिया के कीटाणु की खोज की थी रोनाल्ड रॉस ने, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, भारी जल का रासायनिक सूत्र है, तो भारी जल का जो रासायनिक सूत्र होता है डी टू ओ होता है, ऑप्शन हो जाएगा आपको सी। विटामिन शब्द किससे संबंधित है? तो विटामिन जो शब्द है फंक ने इसकी प्रतिपादन किया था उन्नीस सौ, आपको ध्यान रखिएगा बारह में। कब किए थे? उन्नीस सौ आपको बारह में। नेक्स्ट देखते हैं, आयल ऑफ विट्रियोल किसे कहते हैं? तो आयल ऑफ विट्रियोल जो है H two S O four को कहते हैं, ऑप्शन हो जाएगा डी। पीतल, तांबा, जर्मन सिल्वर में कौन सब सब में पाया जाता है? तो यह सभी जानते हैं तांबा ही पाया जाता है सभी में। नेक्स्ट देखिए, एक परमाणु द्रव्यमान को व्यक्त किया जाता है, तो यह व्यक्त किया जाता है आपको ए एम यू में, ऑप्शन हो जाएगा सी। रक्त को जमने में कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? तो कौन सा प्रोटीन उपयोग में आता है? तो फाइब्रिनोजेन, तो ऑप्शन हो जाएगा आपको ए। नेक्स्ट देखिए, लाल रक्त कण का आकार होता है, तो लाल रक्त कण का आकार जो होता है गोलाकार होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है, तो हीमोग्लोबिन में जो उपस्थित होता है आयरन होता है। नेपच्यून की खोज किसने की थी? तो नेपच्यून की जो खोज करने वाले वैज्ञानिक थे गैले थे, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है, तो वायु में जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है जीरो पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत होती है। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है, तो कास्टिक सोडा का एन ए ओ एच होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखते हैं, परम दाब है, तो परम दाब क्या होता है? तो गेज दाब प्लस एक बार होता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट देखिए, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो उत्तल दर्पण द्वारा जो बना प्रतिबिंब होता है ध्यान रखेंगे काल्पनिक और सीधा होता है, ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, पनडुब्बी आधारित है, तो जो पनडुब्बी आधारित है आपको आर्किमिडीज के सिद्धांत पर, ऑप्शन हो जाएगा बी। नेक्स्ट देखते हैं, प्रकाश तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो प्रकाश तंतु जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है, ऑप्शन हो जाएगा ए। अब नेक्स्ट देखते हैं, धूप के चश्मे की पावर होती है, तो धूप के चश्मे की जो पावर होती है जीरो डायोप्टर होती है, ऑप्शन हो जाएगा ए। पौधे में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? तो यह होती है आपको ध्यान रखेंगे वाष्पोत्सर्जन की क्रिया यह पूरा पत्ती में होता है। क्या होता है? पत्ती में होता है। तो इस तरह से देखिए, जो लास्ट सेट था उसको भी समाप्त कर दिया गया। तो इस तरह से इसमें बासठ सेट और चालीस लगभग प्रश्न, यानी कि आपको पच्चीस सौ प्रश्न आपको एक ही वीडियो में उपलब्ध करा दिए गए। यदि चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप कमेंट करके निश्चित रूप से बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में आप समझ नहीं सकते हैं कि कितना मेहनत लगा है और कितना ऊर्जा लगा है। और हम, हमसे ही लग रहा था कि नहीं होगा, लेकिन हमने कहा कि नहीं, जब हम उसमें कह दिए हैं तो पूरा होगा। और दोस्तों का कमेंट भी था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।